हरे खृष्णा क्लास्टन कैसे हैं आप सभी आई होप आप सब बढ़िया होंगे और अपने एक्जाम की प्रिप्रेशन आप काफी अच्छे से कर रहे होंगे आप अच्छे को ट्रांसपर करके दिखा रहे हैं जो एक्टार्स प्रांसपर करके दिखा रहे हैं कर रहे हैं जो एक्टार्स कर रहे हैं जो एक्टार्स कर रहे हैं कर रहे हैं अब ठीक है तो अरे खिष्णा क्लास्टन कैसे है अब तभी आपका फिरसे स्वागत है आपके अपने फेवर्ट चैनल ज्यानी कीडा में तो यहां पर अभी दो दो अर्चने आ चुकी है पहले क्या चली गई फिर बीच में वाइफा कनेक्टिविटी लॉस हो गई अपने अभी टेक्नल बंदा फिर आके ठीक करें गया है तो इतनी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं दो अलड़ी कहता है मुएंटा मेरा टूट गया काफी ज़दा लेकिन फिर भी अभी मैं एनरजिटी किसले हूँ आप सब जो है जो है यहां पर अभी भी अभी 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 हो ठेक है और बहुत बच्चर ने बोला कि निस्ता टाइंचन की बात नहीं है आप स्टार्ट करो मा जागे तो बस यह सारी चीज़ें जो है मोटिवेट किये हुए हैं और कुछ भी हो जाए कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यो बहुत इंपोर्टन आप लोग के लिए जो कि आपके बारे डिमांड पर वो क्या कि जितने भी आपको था बीस आपके आने वाले उसमें शौर्ट रिक्स तैयार कर लिए मैंने और एक दम एक सेकेंड के अंदर कोशन करूंगा यह सेशन भी होगा मैंने सारी क्लास लगा द लेकर ताकि सेस्ट्वल हो जाए तो प्लीज हम सब मिलके प्रेय कर सकते बगवान से तो उसके बाद क्लास को स्टार्ट करते हैं सारे बच्चे शेयर करेंगे और सेशन को एक बाद लाइक करेंगे मुझे बताएं और वीडियो सब क्लियर है कि निये उसके आप अच्छे जो है कमेंट सेक्षेन लाइफ सेक्षन लाइफ चैट पर जरूर लिखेंगे पड़ावट थे एनरजी भरो फिर्म क्लास को स्टार्ट करते पास्ट जल्दी बहुत मजाने वाला बहुत मजाने वाला बहुत मजा आएगा कॉपी पर लेकर बैठ हो यार हो मैं को आज लगता है करो टैयारे लगता सब तैयार है अगर तुम लोग थयार though 나도 है फिरसे मैं वह को यह सचंद करना इट उड़ो-डि श्टार्ट करते हैं यह निस्टार में कहा कि Ph送 Onun यह पल वापस निकलके नहीं आने वाला पस आते रहोगे स्ट्रीम सेलेक्शन भी करना आपको तुन मार्स लाने बहुत जरूरी है ठीक है चलो स्टार्ट करते हैं फटा वटते जली नमर चैप्टर वन है जल्दिल स्टार्ट करते हैं तो पहला कोशन यह आप सभी के स्क्रीन के उपड़ तो बहुत सारे बच्चे करना शुरू करेंगे गिवन डेट एट सीएफ ऑफ 306 और 657 नाइन दे रखा है ठीक है उसका LCM निकालना है तो अगर आपको जो HCF होगा A और B का screech मंटई प्लाव है यह और B का जो LCM होगा ठेक है वह किसके पराबर होता है वह A मंटीप्लाव B के बरावर होता है आप सभी को यह अच्छी से पता है, हमें HCF 9 दे रखा है, तो जहां पर HCF 9 लिखेंगे मंटी प्लाइब, LCM हमें निकालना है, और A कॉम B के, यह आपका A है और यह आपका B है, सारे बच्चे साथ-साथ करते चले हैं, के वोले हम मूवी भी चल रही, खुद करना, एक्जाम में लिखना पड़ेगा आप सभी को, तो आज़ा कितना बार पर 306 मंटी प्लाइब, 657 निकल के आज़ागा, ठीक है, चली, तो LCM की बात करेंगे, LCM of A, B जो है, वो आएगा आपका 306 मंटी प्लाइब, 657 डिवाइड बाइन निकल के आएगा, और कट करेंगे, 29, 27 और 29, 36, कितना बाइब, 34, मंटी प्लाइब, 657, अब इसकी मंटी प्लाइब प्टावट से कर देंगे, तो इसका आप सबने निकल के आएगा, कितना बाइगा, 22, 33, 38, यह आपका निकल के आएगा, आइगा, सभी बच्चों का जो है, I hope सभी बच्चों का यह आइगा, कर रहे हो, तो हम NCRT के examples भी साथ साथ आपके चल रहे है, ठीक है, चलो, pass, next, चलते है, next question हमरे पस क्या कह रहे है, check weather, यह काफी important question है, आपका 2-3 माक्स में बहुत अच्छे से question आ जाता है, कि रहा चेक कि यह, कि 6 की power end जो है, वो क्या कभी 0 से end करेगा, या नहीं करेगा, मै 10 हो गया, 20 हो गया, 30 हो गया, इसको ध्यान देखना, कितना आ गया, 2, 2, 4, 4, 5, 20 निकल के आ गया, या कितना आ गया, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, ठीक है, और into 5 निकल के आ गया, तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखे, अगर कोई number 0 से end करना चाहिए, तो उसमें 5 as a prime factor होना उसके factorization पे, उसके prime factorization पे 5 as a prime होना चाहिए, अगर 5 as a prime नहीं है, तो फिर काम नहीं हो पाएगा, तो हम चेक करेंगे, 6 की power अगर n हमारे पास दे रहा है, तो उसको लिख सकते है, 2 multiply by 3 की power n, अरे यह क्या हो गया, यहाँ तो क्या कहते है, prime factorization of 6 की power n does not contain prime 5, इसमें prime 5 नही है, तो अगर prime 5 नहीं है, तो यह कभी भी it never end with the digit 0, तो कभी भी 0 से end नहीं करेगा, यह वाली बात आपको यहाँ पर दरशानी होती है, मेरे क्यालते है, आप सभी प्याने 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 आच्छों को यह बास समझ में आ चुकिए, बहुत अच्छे से, ठीक है, बास समझाएं सभी को, क्या सभी को समझ में आया, तो हम लिखे हैं क्या, मैं आपको वरोली बतायता हूँ, if the number 6 की पावर N for any N were to end with the digit 0, then it would be divisible by 5, पार से डिवाड होना चाहिए, that is the prime factorization of 6 की पावर N must contain prime 5, ठीक है, तो हम देख सकते है, इसके prime factorization में, there is no prime 5, hence it never end with digit 0, य हम जो है, यहाँ पर लिखने वाल है, अब next question बास है, 3 क्या आपने पास कह रहे है, दो question है, explain why 7 multiply 11 multiply 13 plus 13 and this are composite number, 2 है, as a teacher, मुश्किल वाला मैं करूँ आसान वाला आप लोग करोगे, तो यहाँ पर सबसे मुश्किल क्या है, देखो, यह तो बहुत आसान है, 7, 6, 5, 4, 3, 2 digit number, तो as a teacher, मुश्किल question मैं बता हुआ, तो यह वाला जो है, 2 digit वाला, यह मैं खुत कराने वाला, ठीक है, तो यह आपका composite number है कि नहीं हो, चेक करना है, तो पहले समझ में आना चाहिए, composite number बोलते है, कई बार हमें चीज़ें पता होंगे, तो यह तो काम होगा, तो composite number का मत लग क्या होता है, having more than two factor, बोलो, having, थोड़ा fast पर चलूँ हम ठीक है, क्योंकि यह ओले दो हंटा मिस कर चुके, having more than, having more than two factor, तो दो factor से ज्यादा होने चाहिए, उसको हम लोग composite number बोलते है, तो आईए काम करते है, इसको उठाते है, और हम लोग चेक करते है, composite है की नहीं, इ 7 multiply by 11, ठीक है, multiply by 13, और फिक है, प्लस में 13 दे रहा है, देखो, यहाँ पर भी 13 है, यहाँ पर 13 है, जो आपका common है, जो आपका same same है, उसको आप लोग ने common कर लेना है, तो 13 हम लोग यहाँ पर भाहर ले लेंगे, कितना आ गया, 7 multiply by 11, यहाँ 13 चला गया, यहाँ पर किवल 1 पचेगा इस तरीके से, ठीक है, तो 13 multiply by 77 प्लस में 1, जो की हो जाएगा, 13 multiply by 78 हो जाएगा, उसको लिख सकते है, 13 multiply by 78, और आपको पता 1 हर किसी का factor होता है, तो हम साफ साफ देख सकते हैं, देखो, दो तरीका है, या तो आप लोग 78 को और ब्रेक कर दो, तो 2 से जाता निकल क्या हैगा, पर ना 1 लगा के छोड़ सकते हो, तो हम लिखेंगे, ठीक है, it has, it has more than, it has more than, it has more than two factors, तो इसके पास more than two factors है, hence it is a composite, बोलो, hence it is composite, यह आपका composite number हो जाएगा, बहुत ही असान है, तो जो next वाला हमारे पास question है, यहाँ पर concept अमन करो के बताओ, जो हमारे पर next वा 5 को common ले लेना है, तो कैसे करोगे, 7 हैना, तो यहाँ पर हम 5 को common करेंगे, तो 7 multiply by 6, multiply by 4, multiply by 3, multiply by 2, multiply by 1, प्लस में 1, इस तरीक से निकल के आगा ठीक है, और यह आपका 108 होता है, तो 5 multiply by 1008, प्लस पे 1, जो कि आपका आएगा, 5 multiply by 1009 आएगा, तो हम देख सकते है, more than, हमारे 2 factor है, अब यह multiply कैसे कहें, यह exact ऐसा है कि नी, वह आप देख लेता, मैंने टुके से देखा है, जल्दी लिए करेंगे, attention मतलो, मेरे ख्याल से आप सभी को बाद समझ में आ चुके, अगर बाद समझ में आगे, तो सारे बच्चे लिखेंगे, हरे कृष्णा, सारे बच्चे सबको समझानी है, हाँ, सबको समझानी है, बहुत बढ़े है, बहुत बढ़े है, चलिए, अब आगे बढ़ते, next हमारे पास क्या है, कोशन में 4 यह आप सभी के स्कीनी अबर क्या कह रहे है, there is a circular path around a sport field, एक sport field है, उसके around circular path है, Sonia takes 18 minute to drive one round of the field, while Ravi takes 12 minute for the same, suppose they both start at the same point, at the same time and go in the same direction, how much, how much, after how much minute, they will meet again at the starting point, तो बहुत confusion होती है, कहाँ पर LCF निकाले, कहाँ पर HCF निकाले, कुछ समझ में नहीं आता, आज तरह समझ में आदा हैगा, इसको ध्यान समझो क्या कह रहे है, मालों और पास क्या है, एक circular path है, इस तरीक है, मालों यहाँ पर क्या है, एक Sonia है और दूसा कौन है, रवी है, तो Sonia और रवी, दोनों यहाँ से start करते हैं, कहता चलो भाई, आज हम गोल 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 खेलते हैं, क्या खेलते हैं, भालना शुरू करता है, सोनिय को 18 मिनिट लगते हैं, वहीं पर जो रवी है, रवी को कितने मिनिट लगते हैं, रवी को लगते 12 मिनिट लगते है ठीक है इसका अगर हमारे पास ट्रिक क्या होता है अगर हमारे पास अगर हमारे पास जो आंसर आने वाला है वह गिवन डाटा से बड़ा आने वाला है तो LCM निकालते हैं और जो आंसर आने वाला है गिवन डाटा से छोटा निकल के आता है तो HCF निकालते ह माल लो जब रवी जो है बारा मिनिट में खतम कर लेता है तब तक सोनिय यहां पर आगी रवी आगे जा चुका होगा इसका मतलब क्या आंसर गिवन नमर से जाहिए सी बात है थारा और बारा मिनिट से बड़ा आनसर आने वाला है तो LCM निकालना है 18 और 12 का अब LCM कैसे निका साथ करें तो 2 2 जाफ 4 और 4 3 है 12 कि है फिर फोर 2 निकल के आ गया तो 2 की पावर 2 मंटिप्लाइब 3 निकल की आ गया अब LCM का मतलब क्या होता है जितने प्राइम नमर्से उनकी हाइस हाइस पावर प्राइम मिनट के बाद तो फिर से स्टार्टिंग पॉइंट वे मिल जाएंगे बाद असान कोर्शन ता बस यह ध्यान रखना है कोई भी डाटा दे राखा है बहुत कन्फ्यूजन नहीं होने चाहिए अगर इससे आंसर बड़ा आने वाला है तो LCF निकना लेगे छोटा आने वाला है तो HCF निकना लेगे मेरे करल से आप सभी को समझें आगा ठीक है चलो प्रूफ्ट एंठ प्रूफ्ट रूट इसे लिए तो इसकी स्टेटमेंट बहुत बच्चे गवरा जाते हैं तो फटावट से देखो कैसे लिखना होता है आपको आना चाहिए अब जिन बच्चों को आता है उची बात है वह रिवाइस कर सकता है जिनको लिखना नहीं आता वह सीख लें बहुत असान होता है बहुत असान तरीक से बता हुआ यही लिखके आना आपके एजाम में नहीं आप लग जागी और ऐसे कोशन आने के सीन माप में चांस बहुत जाब है बहुत ज़ादा होते हैं कैसे करोगे तो उल्टा माल लेना है अगर किया रूट थ्री को irrational प्रूफ करना है तो इसमें हम लोग contradiction method का इस्तमाल करेंगे उसमें क्या होता है जो नहीं होता उसको माल लेते हैं तो हम क्या करेंगे आपर हम बोलेंगे let us assume that let us assume that के आजिम कर लिए उल्टा कर लो भाई root 3 is a is a rational number भाई ठिम पस जाते root 3 के rational number हम लोगों ने माल यह let us assume that root 3 is a rational number ठिक है अच्छा भाई rational number है तू बिल्कुल हम है अच्छा तो P upon Q के form बिल्ख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं इसका मतलब root 3 को हम लोग P upon Q के form पे बिल्ख सकते है अगर rational है तो ठिक है where P and Q are co-prime where P and Q are co-prime यह important यह सारा खेल अब किन-किन बच्चों को मतलब नहीं पता नहीं पता तो को प्राइम का मतलब क्या होता है को प्राइम का मतलब होता है having having hcf equal to 1 जिसका hcf 1 हो जिसका hcf 1 हो यह फिर कह सकते है नो कौन फेक्टर अधर नहीं इंग्लिश तो इतनी कम जोन है तो इंग्लिश भी तनी कम जोन क्या बोलते हैं ठीक है इट ड़स नोट है पानभी के सोस्ता हो ठीक है ठीक है तो वन एज़ा कॉन फेक्टर वन एज़ा कॉन फेक्टर होना चाहिए वन के अलावा कोई और नहीं होना चाहिए यह मतलब के वल वन ही इसका कॉन फेक्टर होगा फिर एट सिफ वह वह वन होगा क्या होगा इसका किवल निकल के आ अब स्क्वेरिंग बोह सेट करते हैं क्या करेंगे है आपको 3 से डिवाइड होगा है यह आपका 3 से डिवाइड होगा हाँ या ना बिल्कुल होगा तो हम बहुत सकते हैं कि p saquare is divisible by 3 तो एक theorem कहता है अगर कोई आपका prime number p square से divide है तो वो p से भी होता है तो ठीक है p is also divisible by तो p जुह वो 3 से भी divide हो जाता है अच्छा अगर p 3 से divide होता है मैंने कितनी बार में होता है मैंने का 6 जुह हो टू से divide हो जाता है कितनी बार में होता है तो 2 multipliated 3 यह पर बोल रहा हूं पी जो है वह तीन चे डिवाइड होता है कितनी बार में नहीं पता पी इस इक्वल तो थी निकल के आ गया वेर सी सम इंटीजर से इस कोई इंटीजर है सम इंटीजर यह आपने लिखना है और कुछ नहीं करना पूरे चट्ट यह तिंगल वाला थोड़ पर लेना यहां पर आएगा 3q का स्क्वेर यहां पर आगया उल्टा करेंगे 3q का स्क्वेर जो है आपका वह 9 ck स्क्वेर के बराबर आ गया तो 3 3 9 होता है तो q स्क्वेर जो है आपका वह 3 ck स्क्वेर के बराबर निकल के आ जाएगा तो यहां पर 3 है इसका मतलब जो हमने यहां पर कहानी लगाए थी पर q square जो 3 से डिवाइड होगा ठीक है हम क्या लिखेंगे q square is बोलो divisible by by 3 3 से डिवाइड हो जाएगा अगर q square 3 से डिवाइड हो जाएगा ठीक है अब ध्यान सुना क्या बोला मैंने यह कहता है पी भी 3 से डिवाइड हो जाता है द्यान सुननां यहां पर कहानी खत्म होने वाली है है और q भी 3 से डिवाइड हो जट्लक है यहां पर फ्री कौन इसका मतलुसमा इन दोनों में 3 आ गया ठीक है इस में पी एंड फ्रेक्टर ए इप लीस्ट विए एज हर एक कॉम फैक्टर को इसमें कम से कम से कम 3 तो हमारे पास कौन फेक्टर हो गई होगा लेकिन हमने तो इससे को प्राइम माना था का था था पर यहां तो थी भी निकल के आ गया ठीक है तो लिखेंगे बट यह इस बात तो गलत साबित कर रहा है कि पी और क्यों क्या है हमारे पास को प्राइम है बात समया रही है को प्राइम तो फिर हम लिखेंगे this all has been arisen due to our wrong assumption क्या हमेंगे तो आवर रहाइमचन तो हमारी 네ód, है गलत थी तो आवर एछंचन इस रोंग, root 3 इस ए करिए आ यरेशन लम्मर बस, खर्तम हाँ बात खतम यह यह होगा च्शिक है लात समझा गई तो यह पूरा हिसाब किताब अगर चाहर रूट थ्री हो रूट फाइफ हो रूट सेवन हो चाहर कुछ भी रूट के अंदर क्यों नहीं हो यह तरीका है बस यहां पर थ्री है तुम्हां फाइफ फाइफ चलेगा तो आये कहानी होने वाली है चलिए यह सिंगल वाला धोड़ा असान घ्रभी होता है उसको समाझने का प्रयास करते हैं अब मालो next question कोर्चा है अने कroött और एक्गजांपल कवर के है यह आपकत Això है तो जबाप कप ci ना अ पूछह जाना तो ये मान के चलना इच गिवण तो चाहे लिखा हो चाहे ना लिखा हो पर आपने यह मान के चेलने बोलो बा सब्सक्रहण में आई या नहीं जो है मैंने क्या में बोला जाय कोशन में गिवन हो अगर यह हमारेपास कोशन काना की लिव इतना क्लेर हो गया सब को इतना क्लेर है है ना चलो ठीक है करते है तो क्या करेंगे वही मैं अगर यह रेशनल है तो 5-3 को मैं अब राइट है तो 5-3 हो जाएगा रूट-3 क्या हो गया रूट-3 हो गया रूट-3 हो गया फाइफ माइनस में अब यहां द्यांत रहे हैं अब राइट हेंड साइड को द्यान से देखना और है यह इया तो यह रशनल नमबर नबर निकल इस बात को गलत साबित कर रहाँ कि आए तो इस बात को गलत साबित कर रहा है बहुत जदना हववा मत बनाना मैं तुम्हें कि स्टोरी सुमझाता हूँ बहुत ध्यान सुने मेरे स्ट्री को स्ट्राइट करता हूँ एक बार क्या हुआ ना हमा जब मैं 12 में था तो हुआ क्या स्कूल पे बोल दिये टीचर नो डरा दिये कि पेपर बहुत ज़्यदा बहुत जादा होती है तो बच्चों ने क्या करा जो पढ़ी नहीं दिमाग में भर दिया होंगे कि दिमाग में नहीं नहीं है तो सारे कोशन करने भी लगे पड़ें बहुत यह वो वो कोई डिया रख लिया अब जब पेपर आया बोड का वहां पर आया बिल्कुल सिंपल डैरिवेशन बिल्कुल सिंपल सिंपल डैरिवेशन निकल के आ गई थी अब भाई बच्चों डैरिवेशन तैयारी के अगर थी तो कवीवर ऐसा भी होता इतना डरो मत इतना हववा मत बनाओ आप मनें सारे पेपर को अब्जॉब करा पेपर बहुत असान बने हैं बहुत असान पेपर बने हैं आपके अग्जाम में आप देख सकते हो यह नहीं करते हैं लेकिन फिलाल जो इंपॉर्ण है आपके एंसे यह सरी यह तो हम कर लेंगे अब कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको यह प्रॉपर लिखना नहीं आता बताना कौन तुम में से है कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं इसको यह प्रॉपर स्टेवर लिखनी नहीं आती थोड़ा थोड़ा आता हैं वह भी स्कोशिंग प्रैक्टिस नहीं करते करते हैं और वह एक दिन पहले आता ही नहीं और छोड़ के आते हैं तो इसलिए जो हो रहा है उसको एक ही बार में पहले स्टार्ट से करो कुछ लोग में देखो रहां स्रीधा आ गई यह वह वह बहुत बच्चों लिखनी नहीं आती यार फिर भी कहते हैं सरह हो रख है ऐसा मत करो तो आराम राम से शांत हो जाओ ठंडे हो जो अराम से बट करो इस से लिप्टाव पहले यहां अब दियान कुछ बाहर से नहीं आगा और से बने रहो कि हांसर हमें आपके बहुर भरुसा है आप कराईये घ्र निक करना जरूरी हम पहलें कर लेंगे बाकी वागरा बाब में देखे जागा तें यह मत करना पार कि अ नेक्स्ट एक्ससाइज वन पॉंट श्री में कहें ज्यान सुनना प्रूफ एट 3 प्लस में 2 रूट 5 इस इराशनल तो सेम ऐसे ही करना है मैं सारा नहीं करवारा मदल सारा स्टेट्में लिखता में प्रडावर से करते हैं तो यह करना लेट उस अजिम एट 3 प्लस में 2 रूट रूट 5 को मैं a के बराबर लिख सकता हूं एक है a is a rational नमर और कोशन में भले ही यह नहीं गीवन है कि आपका रूट 5 जो है वो irrational है लेकिन यह मानके चलोगे इस गिवन डेट रूट 5 इस ध्यान लखना आपने सारी बातों को तो रूट 5 को अखेला चोड़ दो यहां पर तो आगया टू रूट 5 जो आगया वा आगया ए माइनस में 3 यह प्लस का 3 मा मैनस का 3 हो जाएगा तो रूट 5 कितना हो गया आपका ए माइनस में 3 अपॉन में 2 निकल के आगया तो सेम वही चीज़ करना आपने हम देख सकते हैं एस ए माइनस 3 अपॉन 2 के है इस रेशनल है यह आपका एक रेशनल है और यहां पर एक्वल टू का साइन है अगर यह रेशनल इसका में क्या हुआ रूट 5 इस क्या आ गया रूट 5 भी आपका रेशनल निकल के आ गया बट it contradicts the fact that root 5 is irrational वो सारी कहानी बाबा लिख दोगे हमारा काम इसमें बन जाएगा बास समझ में आई या नहीं है ठीक है सबको समझ में आ गया चलो ठीक है नेक्स चलता है हमारे पास क्या है सेम है तो इसको इरेशनल प्रूफ करना है और खतम लास्ट कोशन है इसको इरेशनल सब्सक्राइब नहीं है तो अगेन वही करना हमने कितना आएगा 6 प्लस में रूट 2 जो है वह आपका ए के परावर होगा मालो रेशनल नमर है और रूट 2 कितना आ गया वह आगया आपका 6 निकल के आ गया अब एज ए माइनस 6 के इस अर रेशनल यह आपका एक रेशनल है त तो यहां से क्या पचला है यहां से ट्रूट के ना आसे अंसे क्या वाइन रूट 2 जोई उर रेशनल हो गया बट का टो यह पूरा स्टेटमेंट यह पूरी चीज वह आपकी केलाईगी यह सम्में स्यम है बस हमने दो कोश्ण की प्रैक्टिप वड़े से करने सारे के सारे आपका अराम से हो जाएगा ठेक है यह मैं को डर लख रहा कि मैं एस से चला रखा कि मैं तब इत खराब ना हो जाए ठेक है तो यहां पर मुमारा को लख लख बढ़ाई है आप सभी के आशिरवास से हमने चैप्टर वन जो था रियल नमर कर लिए एंसियाटी में इससे ज़्यादा नहीं है करने की अपने उतनाई करना अब हम बात करें पॉल्णमस की यहां पर सिर्फ क्या बात चल रही है यहां पर बात चल रही है अप कुछ बचाए के सर आपकी कोशन बहुत चोड़ असान होते हैं अरे मेरे कोशन सब्सक्राइब तो सारे प्यारे बेर बच्चे जो लड़के हैं वह पुश-अप मारेंगे जो लड़के वह तारा अरा बोलेंगी फिर हम लोग नेक्स में चलते हैं ठीक है आ हाँ चल्दी पास्ट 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 फास्ट कि खतम हो गया तो हमने लगग लगग जो है आदे घंटे के अं लड़कों तो पुशब मार नहीं है तुम लड़कों लड़के भी तार अरे लड़के पुशब मारें तो पॉलिनोमेस की बात करते हैं यह बहुत ही असान सा दिखने वाला कोशन जो है अकसर तीन मास्स में आपके एक्जाम में आ जाता है इसे यह आपका एक्जामपल है सारे एक्जामपल है आपका लिए गए है पैंशन की बात नहीं है तो कैसे करना यह समझते हैं तो जीरो निकालने के लिए अब भी करते हैं पटापट से तो जीरो निकालने के लिए हम क्या करेंगे जो भी आपके नम्मर दे रहा है खासके यह आपका थी के बरावर निकल के आ गया और एक्स जो है वह प्लस माइनस रूट में थी हो जाएगा बहुत ही असान है ठीक है तो जीरो क्या हो गए जीरो आप निकल क्या देगा ठीक है तो आप क्या करेंगे सम अफ दो रिलेशन होता है पहला कौन सा होता बोलो पहला रिलेशन होता है सम अफ जीरो तो सम अफ जीरो जो है वह क्या होता है वह होता है वह होता है माइनस का बी अपॉन पर ए होता है अगर मैं यहाँ पर कंपेर तो माइनस का 3 निकल के आ गया तो यह आपका a, b, c निकल के आ जाएगा अब sum of 0, 0 क्या हमारे पास आया root 3 आया और plus में minus का root 3 और b upon a, b तो है नहीं, b आपका 0 है तो 0 upon a कितना है a आपका 1 दे रखा तो यह plus minus कट गया तो 0 बरावर 0 आप देख सकते हो LHS जो है वह RHS के बरावर निकल क्या गया बहुत ही असान था मस तरीके से हो गया ठीक है दूसरा बात करते है product of zeros मैत को न enjoy करो मैं यह करो enjoy करो आराम से relax हो जाओ relax हो जाओ मैंने का ना बस तू मेरे साथ से चलते रहो काम हो जाएगा relax हो जो बस यह समझो जो दीपकसर करा रहे हैं उसे हमें करते जाना है और पूरा वरुसा है पूरी नगिया पार होगी फोड़ेंगे तो वह अला हिताब किताब होना अच्छे डरो मत सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे पता तुम्हार दिमागे बहुत ही चल रही होगी इस समय ना क्या करें कुछ समझ नहीं आ रहा तो मैं प्रॉपर तरीका बता रहा हूं जुक है पहले करना चाहिए लो पर्ये लिट चाहिए लो एक्समें पर्णिक सब्सक्ट्ट यह बहुत सिंक्स में अखसर आते हैं हर सिल और और आपको भी अच्छे से आना चाहिए कहले जीरोस सम अफ जीरोस दे रहा माइनस का 3 यह कंफ्यूज मत होना कुछ-कुछ बच्चे इसको डारेक्ट जीरोस समझ लेते हैं कुछ-कुछ सम अफ जीरोस और प्रड़क्ट ध्यान जीरीड करना क्या दे रहा है हमें बोला सम माइनस का 3 है और 0 का जो प्रोड़क्ट है वो आपका 2 दे रहा है तो equation कैसे होती है जो quadratic polynomial होता हो कैसे लिखते है वो लिखते हैं इस तरह किसे x square माइनस में sum of zeros नेकर है sum of zeros और into पर x और प्लस में आता product of zeros क्या आता है product of zeros अब कुछ बच्चे यहां पर ना जीरो लगा देते हैं तो यहां पर 0 मत लगाना अगर आपने यहां पर 0 लगा दिया यहां पर 0 लगाते ही यहां पर 0 लगाते ही क्या बन गया यह आपका quadratic equation बन जागा पॉलिनोमल नहीं रहेगा, तो पॉलिनोमल में 0 नहीं होता, इतना छोड़ देना, इस तरीके से, तो अगर पॉलिनोमल पूछा तो आप यहाँ पर k भी लिख सकते हो, यहाँ पर k भी लिख सकते हो, आपके मरज यह है, समाना द्यान से, चलो, कितना आ गया, तो x square minus में, यह माइनस का 3 into x हो गया, और product 2 दरखा इस तरहीं है, तो आज हमाने पास k लगा सकते, को निकल के आपने, k निकल के आ गया, तो x square प्लस में 3x, प्लस में 2, यह आपका पॉलिनोमल निकल के आ जाएगा, तो k लगा सकते हो, ना लगा सकते हो, बात एक है, तो I think आप सभी को बा tension की बात हो नहीं है, पूरा करेंगे, ठेक है, और सबको answer देना अच्छे से, Sir, अगर given नहीं है, तो तुम ऐसे given की जगा लिख सकते हो, कि भी, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल लिख सकते है, ठेक है, चलो next चलते है, अब आजो exercise के अंदर, exercise में क्या बोलागे, find the zeros, zeros निकालने है, और relation को verify करने, zeros निकालने है, और relation को verify करने, तो ये तीन जो coach ने, बहुत important है, मैं तीनों नहीं करा हूंगा, कोई दो करा देते हूं, एक मैं आपको ये करा दे रहूं, ठाक है, ये वालाग पे आपका homework निकाल रहाüyہ किसस समझे नहीं, जारा कि दो नम्मर को मंटिप्लाय करने बर 42 आ जाए और दो नम्मर को जोडने घठाने पर मैनस का 3 आ जाए यह पॉसिवल ही नहीं है क्यों पॉसिवल निया कभी को रहा हम जल्दी में होते हैं और फिर यह देखने पाता कि क्या यह स्टैंडर फॉर्म में है या नहीं है पहले यह पीवाइक यह यह नहीं है तो इसको इस लिए निकालो और रिलेशन को वेरिफाय करो बच्चा आया कहरा सर सब तो हो गया पूरा पेपर पाड़ आओ मैं पूरा पेपर आग लगा दिया मैंने पर समझ नहीं आया कि मंडिप्ला करने पर बैलिस और जोड़ने पर तीन कैसे आएगा मेरा दिमाग खराब मैं करक क्या भाई तो यह ऐसे नहीं करना यह अल्ट्रा लेजेंड वाले होते हैं इस तस्रीक में माइनस का एटीन और यहां पर माइनस का सेवन तो माइनस का नाइन मंडी फ्लाइब है टू और माइनस अब भाई साब साथ कुछ बच्चे यहां पर ऐसे भी होते हैं जिनको होते हैं कि यहां पर नो और दो आएगा यह पर दो नो दो आएगा लेकिन यह नहीं पताख में साइन कौन को से लगाने हैं अगर मानलो उपर भी माइनस है और नीचे भी माइनस है तो बड़ा वाला आपका नेगेटिव होता है और छोटा वाला आपका पॉस्टिव होता है यह नोट कर ले ना जहां सुनदा अगर दोनों जगा नेगेटिव होता है तो बड़ा वाला आपका नेगेटिव छोटा वा होता है और छोटा वाला आपका नेगेटिव होगा अगर आपके पास क्या है उपर यह प्लस है नीचे प्लस है तो बड़ा वाला भी पॉजिटिव और छोटा वाला भी पॉजिटिव होता है और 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 अगर उपर पॉजिटिव है और नीचे नेगेटिव है तो आपका जो भी होते हैं प्लीज नोट कर लेना अगर वह दोनों नेगेटिव उपर नीचे यह साब विसाब करता हुट है चलो तो हमने क्या बोला दोनों नेगेटिव हैं तो बड़ा ला मानस में छोड़ा ला प्लस में ब्रेक करो तो आगया अमार पास कितना है तो अगया तो यहां से आगया अगया अपने पास यह पहले आएगा और फिर कितना आगा दूसरा खेंब करना है तो यहां से माइन ए्कंट कितना है अब ह嗎 संद हलेत यह बहुत अपच्चे होते है तो यह को यह भी नहीं आप उन में से नहाँ हो और इंटेलिंट हो और यह पाने थे आगर कोई दिक्कत की बात नहीं है आज सीखे गए हो ना कोई दिक्कत नहीं आघा तो सीखे लिए है ना तो कवा कि प्यू लुंह You sum of zeros, वो क्या होता है, minus का B upon ये होता है, जोड़ दो, 3 upon 2, plus minus minus upon 3, minus B upon है, B कितना है, minus का 7, और A कितना है, 6 है, यहाना चाहिए, इसको यहां solve कर रही है, तो 3, 3 जा 9 हो गया, 2 बंजा 2 निकल के, को देखकर तो नहीं आगे ना मैंने कुछ ग्रवड़तों नहीं कर दी को देखकर तो नहीं ना चेक कर लोगा एक बहुत अच्छा माइनस में प्लस होगा ठीक है ओके टू अपॉन अब देख सकते हो सब्सक्राइब कर सकते हो तो आपको नहीं करना ठीक है यहां पर आपको यह भी दूसरा है product of zeros ठीक है product वह था c upon a तो zeros क्याके 3 upon 2 multiply minus 1 upon 3 और c upon a कितना है c आपका minus का 3 है और a6 है minus 3 upon 6 ठीक है तो देखो जहां से 3 तरीक है तो मैंनस का 1 upon 2 आ गया minus 1 upon 2 और यहां पर भी आ गया minus 1 upon 2 यह आपका product of zeros भी verify हो ठीक है तो इस तरीके से यह कोशन आपके exam में आता है यह कोशन आपके exam में आता है ठीक है तीन मार्ट का और तुम सो यह तो पहले तैयारी हमेसा चोटे लेवल से करना चाहिए कदम कदम बढ़ाया जाए फिर लांच बनाना मौल छोटी छोटी चीजे करनी है बड़ा बनाना ठीक है तो मेरे ख्याल से आप सभी को समझ में आ चुका है यह चीज़े ठीक है अब बागी जो है आपसे उमीद है बागी खुद लिप्टा लोगे मैं 0 निकालता हूँ वस यहाँ पर यहाँ पर क्या करना है यू प्लस में 2 निकल के आगे ना अगर जोड़ा हो न डाइक निकल के आजा पांग सर्थ तो खतम हो गया एक बार 4 यू के बरावन जीरो और एक से भी आपका यू जो है माइनस का 2 निकल के आजा है तो यह हो गया अब सम और प्रोड़क्ट निकाल के आराम से कर लेना और यह तो आसान है आप आराम से देख सकते हो नेक्स्ट कोशन जू है इसमें क्या important है? नेक्स्ट के रहा है find a quadratic polynomial एक सम दे रहा है एक प्रोड़क्ट अगर आपका यह सम है अगर आपका यह सम दे रहा है और हमी यह प्रोड़क्ट दे रहा है तो जल्दी से अपारे बच्चे वो मुझे उखता हो equation क्या बनेगी, प्रो टू एक्स प्लस में 1 और 1 अपॉन 3 जो है वो यहां पर भाहर लिख भेना ठीक है इस तरी किसे उड़ा मत देना ठीक है क्या बोला मैंने सिंपल देखो न 3 x square आ गया 3 root 2 आ गया और 1 निकल के आ गया ठीक है और जो 1 upon 3 था वो मैंने भाहर लिख जा तो यह आपका polynomial बन गया इस तरी किसे ठीक है equation नहीं है हमें अपर क्या बोला गया पॉली नोवल बनाना है 0 मत डाल देना आगे आगे 0 मत डाल देना ठीक है तो आगे x square माइनस में 1 upon 4 into x और प्लस में product कितना रखा है 1 upon 4 तो आगे x square और प्लस में x upon 4 प्लस में 1 upon 4 निकल के आ गया नीचे 1 लगाओगे तो आगे 4 x square प्लस में x प्लस में 1 और 1 upon 4 जो है उसको भाहर लिख देंगे इस तरीके से यह आपका अगर आपको sum of zeros और product of zeros अगर आपको दे रखा होगा तो आपका काम जो है बड़े अराम से बन जाएगा मेरे ख्याल से आप सभी को बात सम्यागी है कुछ कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनको root देखके ना उनके फेबरे बाहर आने चुरू हो जाते हैं तो बेटा जि होता है मुझे से किट्नी भार आने चुरू हो जाते है वही चीजे तो है वही चीजे क्या दिक्कत आ रही है और यह question 3 max में आपके एकजाम में आया हूआ हुआ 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 है मैं बहुत बार आया हुआ है तो आपको अच्छे से आना चाहिए चलो और simple सा जो है यह हो गया इस तरीके से रहा है और बोल रहा हो तो कितने zeros होंगे तो जितनी बार वो X को cut करता है उतने ही zeros होता है इसमें कितने zeros होंगे इसमें आपके तीन zeros होंगे कितने तीन होंगे और मालो केवल चू के भाग जाए केवल बंदा चू के भाग जाए तो इसमें केवल आपका एक zeros करेगा जितनी बार काटेगा उतने zeros होते हैं तो मेरे क्याल से आप तभी को बार जो है अच्छे से समझ में आ चुकी है सबको समझ में आगे ठीक है और एक चीज और क्या पूछता है यहां पर कि किसी भी कि पॉलिन होले कितने zeros होंगे तो अगर जितने डिगरी होते हैं तो यहां पर कितनी है तो होंगे तो किने जियुक्त करता है कि उच्छा कि कितनी होगी बास नलए नहीं सबको हां आ गया अपको 2.3 डिलीट है चलो next हाँ 2.3 जो है वो डिलीट आप का अच्छी बात हो कौन-कौन ये चाहता है कि सर एक काम गवरो पहले बड़े-बड़े chapters ले लो कौन मन चाहता कि पहले बड़े-बड़े chapters ले लो कि सर पहले काम गवर ट्रिक्नमेटर ले लो chapter 12 ले अच्छी बड़े लो तागे एनर्जी तक है तक वो कर ले फिर बाद में लिप्टाते रहें कौन-कौन चाहता बताओ ठीक है हाँ कि चलो कोई नहीं एक काम कंटिनू करते हैं कॉन नहीं करते हैं चैप्टर 3 करते हैं पहले तो बड़ा है सब चाहते हैं सब चाहते हैं सब चाहते क्या बाद चाहते हैं कंटिनू चलेगा चलेगा चलो अब फिर से लिवात हैं पेर ओफ लिने कोशन तो इससे ज्यादा नहीं है। इससे जादा NCRT में कुछ करने की नहीं नहीं ठेक potion कॉई फाधनीया NCRT में ठेक्रेक हैं तो अपना काम इतना यह करना NCRT का आगे जब बड़े कोशन करेंगे लड़की ने बोला सर भेजभाव मत करो लड़के और लड़के और लड़के दोनों मिलके पुशप मारेंगे कमसे ददददद पुशप मार लो अच्छा वेटा अभी इसे दिना भिक चीए तुमें चलो पुशप पहला कोश्चन क्या कहता है मारे पास द्याण सुनेंगे पहला क्या कहता है एपे ते घर में पतनी थी नहीं पापा ने सुचा से लोग और गाउं से बोलेंगे बता उसके बाद तीन के लिए खी और सब्टे शुनेिके उसने काट दिये लिए तो गाउं के लोग ना इसे कोशिक्षटी है कभी तुमने नोटिस कियो बड़े बुजुर को आते हैं बुड़े बुड़े से और ऐसे कि दिमाग पकड़ ले थे क्या हो पीटा पढ़ते हो कौन सी क्लास में हो चलो तेंचा कोशन का अंसर दो तो ऐसा करते हैं अब पता हैं तुम्हारे साथ ऐसा हुआ नहीं हुआ बढ़ा बट मेरे साथ तो ऐसा बहुत हुआ है अंगल थे आया दिन आ जाते दिमाग खाने के लिए बैटा बैठो बटाओ ऐसे समझो कि इसकी चाची की मौसी की फूपा की लिर्की ने ऐसा की है तो बताओ इसकी इसकी मम्मी कौन भी तो बहुत दिमाग खाते कुछ अंकर ऐ इसने अफ्ताव ने बोला कि seven years ago, I was seven times as old as you were there. साथ साल पहले मैं तुमारी age के साथ गुना था. अच्छा जी, फिर बोला कि तीन साल बाद, तीन साल बाद जो है, मैं तेरी age के तीन गुना हो जाओंगा. तो बताओ इसको एलजेब्रिकरी अमरे रिपल नहीं आ रहा, इसको एक्विशन बनाके छोड़ देते हैं, इसका केवल हां, बहुत मुत आता है, कैसे करेंगे, तो ऐसे कोशन बहुत असान होते हैं, तो एक कान कर लो, माल थे, लेट, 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 पकाओ अफ्ताव present ऐज, age will be, इसको नहीं बनने इस्तरेके से माल थे, बास समझाएं निया zdrowi, प्रसमें प्रसम्या मालना च्विशन बैसायर, लेट, लेट, आफ्ताव को बास समया है, साथ साल पहले अफताब भी x-7 और उसकी बेटी जिए वो भी y-7 रही होगी भाई सिंपन से अभी कोई बंदा 1 साल का है तो 7 साल पहले माइनस करना पड़ेगा और बार में बोलेंगे तो प्लस करना पड़ेगा ठीक है तो तो इसने क्या भूला साथ साल पहले I was 7 times 7 गुना तो 7 गुना था उपनी बेटी की एचके तो एक्स माइनस में 7 कितना आ गया 7y सत्तू सत्तू उनचाज तेके हां चलो है तो एक्स माइनस में 7y तेके माइनस का 7 प्लस में 49 यह अपका 0 के बराबर हो जाएगा हो गया एक्स माइनस में 7y और प्लस में 42 इकुल जीरो ये बन गी हमारे equation नमर वन ये बन गया हमारा equation बन बहुत सिंपल था ये हमारे पास equation नमर वन बन चुका है बहुत बड़े कर रहे हो सारे बच्चे जो है अच्छे ते करते चालना next क्या बोला case 2 की बात करते हैं next 3 साल बात कितने साल को जाएक एक्स प्लस 3 साल का हो जाए कि सब्सक्रेवस को सब्सक्रेवाइब डियुक्रतिएि कुछ बच्चे चते लुटी summarize की सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करने लिए अधि ने क्या परक्ति जानफंसो यह आपके पहले 3.1 के important question तो दो ही question आप करने यह थो खास का question नियुए तो नहीं करना उसको तो नेक्स हाफ the parameter of a rectangular garden तो लेंथ जो है वो विद के मुकाबले 4 मिटर ज्यादा है find the dimension of the garden यह बहुत दी विचितर कोशन है अच्छा कोशन है ध्यान से सुनना क्या करना है इसमें ध्यान सुनना confused होते हैं तुम लोग बहुत ज्यादा बहुत असान होते हैं इसमें length जो है वो breath से 4 ज्यादा है यादे तुम ब्रेट को X मान लिए चाल दोनों मान लिए छोड़ो तुम में याद हो लो मान लो breath क्या हो गया breath जो है मैन ने वो X मान लिया और length जो है उसको Y मान लिया क्या बोला length breath से 4 जाता है length breath से चार जाता है कुछ मुश्किल है इसमेении कुछ मुश्किल इसमें कुछ मुश्किल नहीं है अब इसने क्या बोला हाफ दा पैरामेटर अब पैरामेटर क्या होता है वह होता है यह पैरामेटर का हाफ जो है वह आपको 36 दे रखा है हाफ दा पैरामेटर तो आपका यह पैरामेटर हो गया उसका हाफ करेंग डिवैड़ तो आगया यह आपको 36 प्या रहा है इससे खतम हो गया तो x प्लस y जो है हमारा वो 36 निकल के आगया अब यह एक क्वोशन 2 हो जाएगी तो अभी जो वैल्यों वाई की x प्लस 4 वो यहाँ पर पूट कर देंगे तो जहाँ पर y x प्लस 4 तो वहाँ पर आदेगा इस तरीके से x x प्लस 4 यह हमारे पार थर्टीजब हो जाएगा ठीक है तो 2x एक पॉलू जाएगा थर्टी टू और एक्स जो है आपका वो 16 निकल के आदेगा एक्स हमारे पास कितना आ गया 16 आगया अगर एक 16 ना आ या है तो आपका यह वो ट्वैंटी निकल के आ जाएगा इसका मतलब लेंद्ध है आपका वाई कितना 20 है और ब्रेथ आपका वो 60 निकल के आ ठीक है आपको यह निकल के आगया मेरे खाल से बहुत अच्छी तरीके से आपको कोशन समझ में आ चुका है ठीक है हां तुम कर सकते हैं कर सकते हैं लेकिन अभी सारा ध्यान जो है आपको इसमें देना ह हां ठीक है बहुत बढ़े है बहुत बढ़े बहुत बढ़े बहुत बढ़े बहुत बढ़े चलो आगे चलते हैं next चलते है, next हमारे पास क्या कहें रहे है गीवन दा linear equation 2x plus 3y minus 8, हमारे पास एक कोई equation दे रखे, क्या equation है वो, हो देरे का 2x plus में 3y minus में ये equation दे रखे, अब कहता है, write another linear equation in two variable such that the geometrical representation of the pair so formed is intersecting हो, parallel हो और coincident हो, के रहे हमारे पास एक equation लिखी हुई है, हमें एक और equation लिखनी है, तो हमें इसकी condition पता होना चाहिए, जान सुदना, intersecting क्या होता है, a1 upon a2 जो है, बराबर ना हो, b1 upon b2 के, तो हम कुछ भी answer लिख सकते हैं, तो हमें लिख दिया, ये दूसरी question हम चेकर होगे, इसको satisfy कर दियागा, तो अपने इसको लिखना है, दूसरा, parallel बनाना है, तो parallel क्या होता है, a1 upon a2 बराबर हो, b1 upon b2 के, पर बराबर ना हो, c1 upon c2 के, इसको बोलते हैं, parallel lines बोलते हैं, तो मैं एक condition set करने ही पड़ेगी, पहले question क्या है, 2x plus में 3y, minus में 8 equal to 0, ठेक है, इस तरीके से, तो मैंने क्या कर दिया, और plus में 6y कर दिया, और minus 17 equal to 0 कर दिया, देखो, ये 1 upon 2 आदेगा, ठेक है, ये भी 1 upon 2 आदेगा, और ये 8 upon 17 हो जाएगा, तो ये satisfy रहा है इस चीज़ को, दो तो बरावर आएंगे, तीसरा नहीं आएगा, तो खुछ से लिख सकते हो, अंडेसंट तरीके से, ये आपका equation हो गया, अब तीसरा क्या आपने पास, ये होता है, a1 upon a2, बरावर हो, p1 upon b2 के, और बरावर हो, c1 upon c2 के, ये तीनों बरावर होने चाहिए, तो डबल कर दो तो पहली equation क्या है, 2x plus में 3y minus 8 equal 0, डबल कर दो, तो 6 not, 6, 4x तो 4x plus में 6y minus 16 equal 0, तो ये आपका दूसरा equation निकल कर देगा, तो खुछ से भी equation लिखनी आ सकती है, बाहत समय आई, हाँ, कुनाल बिटर ले लेंगे, अरे ये chapter 3 असान है, क्या, चैप्टर 3 या, अच्छा चैप्टर, मुश्किल चैप्टर है, लेंदी चैप्टर इतना आसान थोड़ना है, तड़का वाला कोशन चाहिए, अरे दक्ष, तड़का वाला कोशन कलते शुदू होगा, आज रिवाइस करो, तड़के, समझ में आ गया, चलिए, आगे find the value of m, यह सारे कोशन टिक भी कर सकते हो, अपने बुक में, पर खेर इतना need नहीं है, हमें काम करेंगे, हम जो है, मैं आपको PDF प्रोवाइड कर दूँ हूँ, टिक किया हुए सारे कोशन का, वो आप आराम से कर लेना, ठीक है, उसमें example, सारे में कोशन टिक कर रहे हुए, ज हमारे पार बहुत सारे option है, बहुत सारे दो option है, तो इन दो को, इन दो को solve करके, हम लोग क्या करेंगे, x और y को निकाल लता है, यह फटामट से, तो क्या कोशन है, 2x प्लस में 3y हमारा 11 के बराबर है, ठीक है, और 2x तीन घंटे के बाब ब्रेक मिलेगा, ठीक है, बीनी, तो माइनस, प्लस, और यह प्लस हो जाएगा, ठीक है, यह खतम, 3 और 7y निकल के आगया, एक कोड़ 35 हो जाएगा, तो y जो है, अमर पर 5 निकल के आगया, सारे बच्चे ट्राए गरो पड़ाबट से, ठीक है, यह फाइफ निकल के आगया, अगर y 5 है, तो 2x प्लस में 3 इं 11 के बराबर आ गया, तो 2x कितना आ गया, 11 माइनस में 15, और 2x जो है, आपका माइनस का पोर निकल के आ गया, और x जो है, माइनस का 2 निकल के आगया, कल जो है, सुभे पी वाईक्ची क्लास है, कल सुभे आप लोग पिवाईक्ची घान दृदना ऊंश couple प्लस को जाहन द्य तो बरावर में माइनस का 2M हो जाएगा और यहां से आपका M जो है वो 2 अपॉन माइनस का 2 जो की माइनस का 1 निकल के आ जाएगा तो M निकाला था ऐसा कोशन इसी कर थोड़ा लेवल बढ़ा सकते हैं लेकिन हमारे पास के जिसके मादनों यहां पर लिख दिया है 2 अपॉन 3X 3.4 वही थोड़ा बना दिया ऐसा कोशन भी आपके एक्जाम में आ रहा है बोर्ड एक्जाम में तीन माइस से कोशन आता है हमेशा तो यह आप इस तरीके से इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं ठीक है क्लास कितने वज़े खतम होगी मुझे नहीं पता नेक्स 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 करते हैं हम कर लेंगे कर लेंगे 12 और 13 कर लेंगे फिर बागी चैप्टर करेंगे ठीक है तुम्हारी बात ठीक है यह चैप्टर कर Angles R, क्या माल ले, मैंने X and Y मनने है, और माल ले X जो है, वो Y से बड़ा है, माल ले, एक तो बड़ा हो वइ, इन्हें क्या बोला, larger जो Angle है, वो smaller से 18 ज़ादा है, exceeds का मतलता 18 ज़ादा है, इसका मतलब क्या हो हमारे पास, जो बड़ा angle जो है वो छोटे वाले मुकाबले 18 जादा है equation number first निकल के आगई अच्छा एक बाब बताओ सारे बच्चे कि supplementary angles का मतलब क्या होता है supplementary angles का मतलब होता है ऐसे angle जिनको जोडने पर 180 degree निकल के आता है उसको supplementary बोलते हैं तो इसका मतलब क्या होगा एक्स प्लस में वाई जो है वह आपका 180 degree होगा यह आपका equation number 2 होजा क्यों supplementary है और अगर यह कॉंप्लिमेंटरी बोलता यहां पर लोग 90 लिख देते हैं इस तरीके से जहां पर एक से महाँ पर आप लोग वाई प्लस में 18 कर देंगे यहां पर आग आगया तो अगிकल के आ तो आगया और सभंता में तो निकल के आ गया तो यहां वाइक कितना आ गया वहाई आपका 81 निकल के आगया अग olmuş 81 है तो यहां पूट करके X निकाल सकते हैं तो एक सितना आ गया Y कितना है 81 और प्लस में 80 नगरम करेंगे तो आपका X 99 निकल के आदेगा तो 99 हमारे पास बड़ा एंगल है और चोटा लेंगल जो एंटीवन है वर्ड प्रॉब्लम आना ही आना है आपके उसमें तो बहुत अच्छे से वर्ड प्रॉब्लम करने की नीड जरूर होनी चाहिए तो मैं तुम्हें तुम्हें ट्रस्ट दिला रहा हूं कि यहां वहां वागनी नीड नहीं है देखो किसी ने भ थोड़ा नाम्मुम्किन सा लगता है लोगों को भी लगाए पड़ा मैं करके दिखाएंगे हम एंसे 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 एक्जेंप्ला पीवे क्यू आड़े शर्मा सेंपल पर सारा का सारा इतके अंदर होने वाला है तो यहां वहां भागने नहीं है तेक है जो समझदार है वह लगाता रहो ठीक है अराम से चीज़े करो को रिक्त निकल के नहीं आएंगे ठीक है हां कि अधिक है मुझे पर तुम कर्णिस बहुत ज़्यादा हो रहे हो पर मत इतना मत घब रहा हो इतना मत घुब रहा हो तो जगलत हो गया क्या अधिकत आरे क्या रहे है कि अर्याय तुम लों को किО dwald कि अधिक हो तो कि निद्ण trip क्या अधर्ट कराऊ ह 근데 इसलिए मैं वह किरा मुझे पता हौना माुझ यहां से पढ़नाई कि यहां से पढ़ने मैं यह नहीं करें किसी मुझसे पढ़ो कहीं से पढ़ो पर उसके पूरा भरुसा रखो और मैं इतना दावे के साथ कहा सकता हूं किसी भी टीचर ने यह इस इस पार नहीं जो कि मैं दे रहा हूं ठीक है इतनी चीजे ती दे कराकर दें बहुत मुशकिल होता है फिर भी प्रयास कर रहा हूं क्यूं तुम लोग के लिए अब यूज के लिए मैं किवल सीदह आता आज एंसी करा देता काम चल जाता मेरा भी मेरे विए बच्चे दो इक तेक्सी चार्ज इन इसवे तो फिक्स चार्ज है एक तो आपका फिक्स चार्ज और एक चार्ज पर किलोमेटर कितना डिस्सटने ट्याबल करते है उसके हिसाब से चार्ज करा होगी. तो माल लेते हैं, Let's fix the charge . Let's fix the charge sinners principe बहलें रूपी जो मैंने क्या माल लिया ? for a distance of 10 km the charge paid 105 रुपए तो उसने अगर 10 km चला तो 5, 205 रुपए देने पड़ रहे है अब ध्यान सुनना हम अगर हम 10 km चलता हूं तो fixed charge देने पड़ेंगे यह तो fixed है अब 1 km का y charge है तो 10 km का 10 y होगा और कितने रुपए देके आया हूं मैं 105 रुपए देके आया हूं यह आपक charge वाले कोजिशन बहुत simple होते हैं ठीक है बहुत simple होते हैं बहुत simple होते हैं ठीक है ओके next क्या बोला है कि end for a journey of 15 km और 15 km के लिए एक सो पच्पन रुपए देने तो 15 km fix charge हो गया एक क्लोमेटर का y है तो 15 का 15 y हो जाएगा आपके कितना रुपए देके होगे एक सो पच्पन देके होगे तो यह आपका इस तरीके से निकाए अब यहाँ पर x आ चुका है तो यहाँ पर लगाओ 10 निकल के आ देगा y 10 निकल के आ गया अगर y 10 है तो x कितना होगा यहाँ से आपको निकाल सकते हैं x plus 10 y y कितना आपका 10 निकल के आ गया और यह हमें 105 दे रहें का बराबर हुटे के तो आगे x plus में 100 ओर 15 ho जाएगा यहां से 1945 मानिस में 100 वो हमरे पदै के आदेगा तो f wax fixed甚़ 5 रूपय तिकाते पांच br ट्रैवल और 25 किलोमेटर इतना चलता तो कितना रूपय देना पड़ेगा आप हमें पता है फिक्स चार्ज कितना टिकाने का चार्ज कितना पांच रूपय है तो प्लस में धाई सो जो कि आपका दो सो पचपन निकल किया देगा तो 255 रूपी जो है उसको देने पड़ेंगे आगर वो 25 किलोमेटर चलता है तो जो बच्चे स्टेशन में नहीं जूटते रहे हैं चैल को सब्सक्राइब जरू कर लेंगे स्टेशन को लाइक नहीं है तो वो भी करते चलेंगे ठीक है हाँ कल एक्जेंपलर नहीं होगा कल सुबह पी वाइक्यू होंगे ठीक है तो NCRT क यहां पर दो वेक्ते की बात की गई है और साज आपने जैकोब के बेटे की बात की गई है तो दो जने एक को प्रेज्टे एक्स मान लिए उसके बेटे का वाय मान लेकर तो ले मोलेगे लेट प्रेजन एज औफ जैकोब तुम लोग फटवट देखारो मैंने कुछ पॉल्मोन ऐसा कर रहा गलती तुम देखना कुछ को रफ करते हो फड़ा बढ़ते रफ कर रही है जल्देले लफ कर लिया तो वो काम मत करना इसको प्रॉपर कॉपी में फास्ट ट्राइटनिंग के साथ साथ फियर वाला काम करना ताकि जब एक्जाम में बैठ होना तो फियर बच्चे ठीक है यह गलती मुझे पता है आप लोग कर रहे होगे ठीक है यह गलती आप कर रहे हो तो यह गलती मत करना सारे बच्चे जान सुरीगे आगे चलते हैं चाहिए फाइफ इयर हैंस हां तो लेट प्रेजेंट एज ऑफ जैकोब जो मैंने एक्सियस माल गी है और संका प्रेजेंट ठीक है संका जो मैंने वाइए इस मैंने माल गए ठीक है ऐसे नहीं करना एक्स प्लस पाइक और यह कितना होगा वाइप फ्लस में फाइफ क्या है इसाफ किता है तो तीन बुणा कर दो तो एक्स प्लस में फाइफ एक्वल टू थी वाई प्लस में पास यह पंदरा हो जाएगा ठीक है तो जाएगा एक्स प्लस में फाइफ एक्वल टू सेम चीस की लिख रहो मैं बार बार एक्स माइनस का थी वाई प्लस में 5 माइनस 15 इक्वल जाएगा यहां पर आगे एक्स माइनस का 3y और माइनस में 10 एक्वाड हो 0 यह आपका equation निकल के आगे है ठेक है आदक कले आदक यह आपका निकल के आगे है बहुत बड़े है बहुत अच्छा कर रहे हो second क्या बोला आगे हमारे पास कि जैकॉब 5 साल अगो पात साल अगों पहले की बार चल रही है तो 5-8 अगों के बार चल लिए तो x-5 जो है कितना था 7 times तो 7 times of y-5 तो आगे हमारे पास x-5 एक्वाड आगे 7y माइनस से 35 निकल के आगे तो x-7y माइनस का 5 प्लस में 35 एक्वाड जीरो हो जाएगा यहां पर आएगा x-7y और प्लस में 30 एक्वाड जीरो यह आपका निकल के आगे एक्वेशन निकल के आगे तो यह आपका second equation निकल के आगे आप दोनों equation मारे पास दे रखें आप दोनों को हम solve कर लेंगे और हमारा answer बड़े अराम से निकल के आ जाएगा ठेके चलो चेक करते हैं कितना निकल के आगे तो x-3y और minus का 10 एक्वाड जीरो यह पहला equation था दूसर के हमारे पास x-7y प्लस में 30 एक्वाड जीरो दे रखें लाइन कीशने पड़ा पड़ से माइनस प्लस और माइनस खतम हो गया कितना आगे वह लो फॉर वाई माइनस से 40 एक्वाड जीरो हो गया तो फॉर वाई बड़ाने चालिक हो जाएगा तो वाई कितना आगे 10 निकल के आगे वाई हम लोग का 10 निकल के आ देगा अगर वाई 10 आया है तो किसी भी कुशने फुट करके हम लोग क्या निकाल सकते हैं एक्स को निकाल सकते है तो एक्स माइनस ने पू पुट करते fert ने से अगर से तो यह एज वाला कोशन जो है सही ओपन ठीक है नेक्स चलते नेक्स पहुंच सा कोशन एक्जाम्पल कह रहा है दो मैंने कहाना एक्जाम्पल ले रखें तारे के सारे ठीक है हां सारे के अग्जाम्पल हम पर लिए गए क्शां में हो सबस्केदा और इसमयर है लीने या एक्जाम्पल आपे उटा है , अक्सर हम लोग र Swap छोड़ देते हैं, तो नो, the ratio of income of two person is nine, ratio seven, ratio को multiple of XR वही मानना पड़ता है, let income ratio be multiple of X मान लिए, तो income क्या क्या हो गई, income हो गई, income हो गई, 9X, so much 7X, यह income हो गई, तो दोनों बंदों की, income ही 9X है, एक ही, आपका 7X निकल के आगई, फिर बोला उसका expenditure, expenditure मतलब खर्चा, तो यहां मान लिए, let expenditure, ratio be multiple of को ही मान लिए, simple बात है, क्या बन जाएगा, 4Y और 3Y, तो 4Y, 3Y बन लिए, ठीक है, जान सुनना, यह इसकी income है, यह इतना कमाता है, और इतना खर्च करता है, यह इतना कमाता है, और यह इतना खर्च करता है, ठीक है, फिर कह रहा है, कि दोनों की saving जो है, वो 2000 रुपे है, अच्छी बात हो, saving क्या हो सेव करें, ठीक है, बहुत असान बदार रुपतर रहा हो, मैं तुम्हें, 7X-3Y, तो 7X माइनस में 3Y, इसने भी 2000 रुपे ही save करें, बोलो बात समय जाए, तो income, तो इसका माइनस में, जो है, माइनस में, क्या, expenditure, आपका saving के बराबर होता है, तो इसको multiply कर दो 3 से, और इसकी सेवसार चोग 28, 28X ठीक है, और माइनस में 12Y, एकड़े ना चाज़ नहीं, 8000 निकल के आगए, ठीक है, तो इसकी बराबर में माइनस का 2000 निकल के आगए, तो X आपका 2000 निकल के आगए, अगर X 2000 निकल के आगए, तो Y बता सकते हो क्या मुझे, अगर X 2000 निकल के आया है तो क्या मुझे वाई बता सकते हो तो बताज़ते हैं फटापट से चलो वाई बताते हैं तो नाइन इन्टे टू थाउजंड मैंनस पूर वाई कितना आगे आपका दो हजार के बरॉल आगे ना अथारह हजार कि मारिनस पूर वाई इकड़ opposite निकल के आज मितार में लाइन अाधालता हो अधो तो अठरह हजार मानुस में दो हजार एकड़ फर्माई जिकल के आ अगे यह आपका 4000 निकल के आगया यह आपका 4000 और एक्स 2000 निकल के आगया अब यहां पर क्या बोला गया था मैं क्या निकालना है दोनों के इसके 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 कितनी है नाइने एक्स कितना है खिर वाई निकलना ही निडिन थीया 2000 कि आगे 18000 रुपर कमा रहे यह पूरा दूसर बाइस सब्सक्राइब कि इसको हो गए फॉर्टीन सब्सक्राइब कर देना चाहिए एंसी आटी को कम से कम जो है यह इनिकम विनिकम कर देना चाहिए थोड़ा मैं देगा एंसे जो है बीस-पच्चीस साल पुरानी है और बीस-पच्चीस साल पहले ना अठारह जार बहुत बड़ी बात हुआ था पर आजकल इतने बड़े नहीं है तो अभी भी अगर अठारह जार रुपए चौतरह रुप जाते हो जो नए जूटते जारे चलगो सब्सक्राइब जरू कर लें चलो निक्स करते नेक्स्ट बहुत सिंपल था income का ratio x का माल लिया multiple इसका y का multiple माल लिया income में से खर्चा मनेस करोगे तो बचट saving निकल के आती हा तो महांसे 2 question बनी solve करा हमारा x आ गया और या छटम नेक्स्ट ल्र एक यठामपल the sum of a two digit number and the number obtainednd by reversing the digit is 66 if that digit of the number differ by 2, find the number how much such number are there ? कितय МУЗЫКА number Sehr open हरी हरी तो यह आपका जो है यह आपका एक्जाम्पल्स मैंने आपर इक्जाम्पल भी लिए जान रखना ठीक है चल तो दो डिट नमबर यह बहुत इंपॉर्टेंट है भाई या तीन नमबर आ सकता है कोश्चन तो इसे जान सुनेंगे ठीक है मैंने काना लापरवाई नहीं दिजिट नमबर इस एक्सवाई मैंने माल लिए तो इसलिए का बोला पहले में सम उफ टू डिट नमबर एंड नमबर आप्टेंड वर्यवर्सिंग जो नमबर है और जो इसका रिवर्स है वाई एक्स ठीक है सिक्षिषिक्स दे रखें बास समझ्वाई नहीं आई इतना स तो समय आई ठीक है अब अब यह तो क्या है हम दो लीने कुशिन पट रहे है अब आपको बता अगर थार्टी फो लीने बनाना क्या समने थे मांघते है प्लम एक्स लिए टैने प्लस में और य एक्स गुद्षिक्स अधूं अब क्या कैसे के मत बोल ना तूम है समझा दे म x plus x 11 x plus 11y equal to 66 निकल के आ गया 11 common कर लो x plus y कितना आ गया 66 तो x plus y आपका वो 6 निकल के आ गया तेखिए दोनों को जोड़ने पर 6 निकल के आ रहे तेखिए कि वांग हो गया तस्थ सम अफ 2 डिजित नमबर अंगर आप उप्रट है कि क्या गलत हो गया के घलत हो गया कोछ भी साही तो है क्या दिक्कत इसमें साही है घलत नहीं आप तो नग nectar नहीं हो कुछ करह कि नहीं है दूसरे बनता है if the digit number is differed by two लीक़्े तो एक्स माइनस य जो है वह अपका two दे रहाँ, दूसरी, कुश्शन हो गाई सबीकति थे हैं टू दे रखा ये रहुड़ है यह पहली खुश़्ैकि पॉस-धर प्रू सliश्च कर आगया और Turkic प्लेस प्लेस्य अपका 6 के बर्राक उगया और packa 2 के बराबर निकल कर अगया और YouTube funds leaking कर आगया एक्स एक 28 फोर निकलकर आ जाएगा नमबर नमबर वोजाएगा 42 42 नमबर और दूसरे 24 वी सकता है दो नमबर हो सकते हैं 42 भी हो सकता है और 24 भी हो सकता है चुक है सब्सक्राइब करेंगे पीछे करके देख लेना पीछे करके देख लेना आप लो था नेक्स्ट 3.4 में आज़ो भई दान सुरना अब हमार पस के मीना मीना की बात कल तो मीना जो है बैंक गई मीना जो है वह बैंक चले गई अब यह अरांसे तो कि दो हजार रुपर निकालने के लिए कितने रुपर निकालने के लिए मेना ने बड़ी महत करें चाहता हुता लिया पेवली सब कुछ पोता अच्छे से और बैंकले रवाना हो परी शी आक्स तक कैशियर टू गिव हर 50 और 100 रुपर कर नोट तो उसने बोला कि मुझे जो प 15 रुपर मिलते हैं मेरे खाल से मिलता न कि इतना पैसा मेरे खाल से मिलता क्या था है तो 50 और 100 के चाहिए see ask the cashier to give 50 और 100 के नोट ही मुझे देने के उसने बोला मीना को total 25 नोट मिले 25 नोट मिले find how many note of 50 और 100 से received बताओ कितने कितने ज्याँ उसको मिले ठीक है जान सुनना तो माल लेते हैं माल लेते हैं let let she got x 50 रुपीज नोट ठीक है and y 100 रुपीज नोट तो माल लो उसे 50 के x नोट मिले और 100 के उसे y नोट मिले ठीक है ठीक है चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है यहाँ तक उसके पास total 25 नोट है तो x plus y आपका 25 के ब्रावर आ गया दूसरा कुल कितने पैसे 2000 रुपे है अगर 50 रुपे के x नोट है कितना रुपे होगे 50 x और 100 रुपे के y नोट है कितना अमांट होगे 100 y और पैसे कितना हम पास 2000 तो 50 कॉमन कर लो तो x plus में 2 y कितना आगे 2000 के और और निकल के आगे है ठीक है इसे खत्म होगे 5 रुपे 20 तो x plus में 2 y जो है वो 40 के बराबर निकल के आगे है इस इस आवर equation number 2 बोलो बात समझे आई नहीं आई यह आपका equation number 2 निकल के आदेगा ठीक है कैसे करेंगे यहां एक्स प्लस में 2 y जो है वो 40 के बराबर equation number के आदेगा 2 निकल के आदेगा तो minus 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 यह खत्म होगे minus का y आगया minus का 15 के बराबर यहां पर y जो है आपका 15 आगया y 15 निकल के आदेगा अगर y 15 आगया यहां पुट कर देते तो x plus 35 निकल के आगया तो x अधेगा 40 मैंस में 30 तो आपका x कितना आगया x आपका 10 निकल के आगया तो इसका मतलब 50 रूपे के उसके बाद 10 नोट है और 100 रूपे के उसके बाद 15 नोट होगे बास समझ में आई क्या सभी को समझ में आया नहीं है ठीक है यह स्विटा क्रेटिव डियो आएगा बिल्कुल लेगा फंडामेंटल थेोरोम अर्थमेंटिक तो स्लेवस में भी है अधे क्रिश्च निकीता कैसे हो ठीक है चलो अब हम चलते हैं पर नेक्स्ट कोशन क्या करता 3.5 3.4 में कोशन इंपॉर्टन सा नेक्स द्यान सुन हमारे पास पास जो है आपका भाता तरीका में है चलो कैसे करेंगे कह रहा है infinite number of solution है infinite क्या condition होती है इसकी वो होती है a1 upon पे a2 बराबर b1 upon पे b2 और बराबर c1 upon c2 यह हमारे पस क्या होती है condition होती है हाँ है ना बिल्कुल सही बात है अच्छा a1 कितना 2 है और a2 कितना पने पास a minus में b दे रखे बराबर में b1 कितना है 3 है और b2 कितना है a plus में b दे रखे और बराबर कितना है अपने पास minus और minus खतम होगे मैं लिख नहीं था तो 7 upon पे 3a plus में b minus 2 अब यह 3 चीज बराबर हो रखे है यह 3 चीज आपकी बराबर हो रखे है तो अब क्या करेंगे इन दो को लिलते पहले तो आएगा 2 multiply by a plus में b अब बराबर में 3 multiply by a minus में b निकल के आगए तुम लोग भी साथ साब में करते चलोगे ठीक है साथ साब में करना है ठीक है तो 2 into कितना आगे 2 a अब plus में 2 b निकल के आगया बराबर केतना हो जाएगा 3 a minus 3 b तो 3 a minus में 3 b निकल के आगया अब a वाले एक तरफ कर देते है तो यह 2 b है और यह इदर आगया plus का 3 b हो जाएगा और यह 3 a है मुआ देके minus का 2 a हो जाएगा तो 5 b जो है आपका वो a के बराबर होगे तो एक equation यहाँ से इस तरफ के से निकल के आगया है इसको यह पर छोड़ देंगे इसको यह पर छोड़ देंगे अब हम क्या करेंगे इन दुनों को ले लेंगे ठेके तो क्या हैगा 3 a plus में b minus में 2 बराबर में कितना आगया 7 multiply a plus b 7 multiply a plus b निकल के आगये ठेके हैं अंतक तो 9 a plus में 3 b minus 6 आंसर नहीं आ रहे हैं अभी तक क्या बात है भई हुआ नहीं के तुम लोग का तो सबको इस तरफ करते हैं तो 9 a minus में 7 a फिर plus में 3 b minus का 7 b बराबर में 6 महा चला जाएगा तो 2 a minus का 4 b आपका 6 के बराबर है ठेक है और a के 5 b के बराबर है तो a के बदले हम लोग 5 b लिख सकते हैं क्या बिलकुल लिख सकते हैं 4 b आपका 6 के बराबर हो गया तो 10 b minus में 4 b आपका 6 के बराबर हो गया तो 6 b आपका 6 के बराबर हो गया और B जो हमारा यहां से 1 निकल के आगे B कितना आ गया, B हमारा 1 निकल के आजाएगा ठीक है यहाथ तो इस तरह की खोशन में आ सकता है अब A और B हो गया, P और क्यों हो गया कुछ ही हो जया, अपका निकल के आ जाएगा क्लेरे यहाथ क्लेरे सबको चलाbung चलो नेक्स चलते हैं नेक्स चलते हैं नेक्स सेकेंड पार्ट कह रहा है थे का सेम कह रहा है having no solution अगर हमारे पास कोई solution नहीं है तो बताओ के की वैली क्या होना चाहिए आप कुछ कुछ बच्चों को नहीं यह वो नहीं पता होता कि इसका ना आपको पतान अच्छे से होना चाहिए थे नो सलूशन का मतलब क्या होता है और कोई solution नहीं तो एवन अपॉन पर बराबर हो बीवन अपॉन बीटू के पर बराबर ना हो अब जो बराबर नहीं है वो किस काम का हमारे एवन कितना है 3 और एटू कितना है वो गया 2K-1 बराबर है बीवन कितना है बीवन अपका बीटू कितना है की मैनस से बन बराबर है बन सब का किनकल कि आया है या न यौ्ट बहुत बड़ी जितनी निकल के बहुत बढ़े अब होँ चलते है अपने नेक्ट्ट से नेक्ट्ट्ट इन आप सभी की इन्हेट स्क्रोणी दिले pair of an equation of the following problem and find a solution by an algebraic method यह यह वाला question आपके बहुत बार पीवेक्यू में आया हुआ है तो हमें ध्यान से करना है क्या बोलता है yes score 40 marks in a test yes ने 40 marks जो है score किया टेस्ट में ठीक है getting three marks for each right answer and losing one marks for each wrong answer ठीक है had four marks been awarded for each correct answer and two marks been deduct for each incorrect answer then the yes would have scored 50 marks how many questions were there in the test कितने question test में थे हमसे पूचे जान सुनना दो परकार के question यहां पर है यहां पर दो परकार के question है कौन कौन से एक तो सही वो question जो सही attempt करें एक वह जो उसने गलत attempt किये एक question सही वाला है और question के गलत वाला जहान सुनेंगे तो मान लो let yes correct x questions और let yes incorrect y questions जान सुनना तीन मार्क्स मिल रहे हैं राइट आंसर पर तो अगर x right x questions पर राइट करें और एक में तीन मार्क्स मिल रहे हैं तो 3x हो गया और एक मार्क्स कम हो रहा और रॉंग के लिए और रॉंग कितने वाई हो गया कितने मार्क्स मिलें उसको 40 मार्क्स मिलें पहले 40 यह आपकर एक क्विशन फर्स्ट हो जागा बास समय आ रही है ठीक है कितना क्लेर हुआ चो ठीक है नेक्स्ट दूसरे में क्या बोलें फिर कहता है अगर चार मिले साही के लिए तो फॉर एक्स एंड टू मार्क्स डिडट्ट माइनस का टू वाई कितना मिलता उसको 50 इसको कर दो टू एक्स माइनस का वाई को पच्छेस यह आपका एक्क्वेशन सेकेंड उग नहीं है सिम्पल है एक्क्वेशन बनाने से भागो मत ध्यान लखना ठीक है चलो है तो आगे वार पस कितना आएगा तो थी एक्स माइनस वाइग कितना कितना अगया यह खत्म हो गया, यह आपका 15 निकल के आद रहेगा, एक्स आपका 15 हो जाएगा, अगर x 15 है तो य बताते हो मुझे, यहाँ पर पुटते कर बताओ, तो 2 इंटू 15, माइनस य आपका 25 के बरावर निकल के आगया, ठीक है, तो टोटल कोशन पूछे हैं तो टोटल कोशन जो है दोनों को जोड़ देंगे और पंद्रव पाँच पीस बीस कोशन टोटल थे कितने कोशन थे टोटल बीस कोशन टोटल थे बास समझाई अब कुछ तो ऐसे बच्चे भी होते एक दम अलग लेवल का क्या माइनस क्यों किया बीटा माइनस इसलिक में कं हो ना माक कटे हैं इतने साही हुआ तो माइनस करोगे ना नेगेटिव मार्किंग है अब कुछ बच्चे ऐसे आते हैं जूए कहते हैं हम कोंशन तो करते हैं यह बहुत असान है हमारे लिए बड़ी बाट नहीं है लेकिन हमय हाँ चलते हैं का भए बड़े नेक्स भी लास्ट व कोशन है बता है स्वेक्यis ये बहुत बहुत नगली कोशन मुझे बहुत नगली लखता है क्यों अभी समझाए place a and b are 100 km apart और highway एक यह highway मान लो और यह a है और यह b है और इनके जो कितना 100 km जो है इनके बीच में distance पर रहे है one car start from a and another from b at the same time एक car a से start होती है और एक b से same time पर if the car travel in the same direction at different speed वो 5 घंटे मिलती है और if the travel towards each other तो वो एक घंटे मिलता है तो speed बताओ दोनों car की बहुत अच्छा कोशन है ठीक है तो माल लो let speed of car a is x km per hour माल लिया गांसो ना important है आसान करें बताऊ हुआ let speed of car b जो है मैंने का माल लिया is y km per hour मैंने माल लिया एक्स km per hour और y km per hour जो है मैंने इस तरह से माल लिया ठेक है अब केस मना लो case 1 case 1 के जब वो same direction move कर रहे है case 1 के same direction कर रहे है same direction पर लो move कर रहे है तीन चीज़ दिखने बद स्पीड डिस्टेंस और टाइम अच्छे की बाद आप हो speed की बात पर रहे हुआ जान सुनना एक्स स्टार्ट कर रहे है एक्स km per hour की speeds से ओ से देलेक्शन पर इजहरी मूव कर रहे हैं तो ए के पास याना चाहता है पर जैसे जैसे आगे बढ़ रहे है बी और आगे जा रहा है हाई है ना बूलो ए बी के पास याना चाहता है टाइम किता लगा ? वो मिलते हैं 5 गंटे में 5 आवर और दोनों के distance कितना है? distance दिरेगा दोनों के 100 बस ये मैं लिखना है, बस हमें ये चीज लिखना है अब अब क्या करेंगे? हमें पता है distance equal to speed multiple time होता है, distance कितना है? 100 speed कितनी है x-5 और time कितना है time 5 है काटो 20 आ गया x-5 कितना आ गया आपका 20 निकल के कि कुछ ने फर्स हो जागा बहुत simple बहुत ही जादा simple इसमें simple next case 2 की बात करते है case 2 की बात करते है जब वो अपोजिट डिरेक्शन मूव कर रहे है अपोजिट डिरेक्शन पे अगर वो मूव कर रहे है तो क्या इसाब किताब बनेगा यह हम देखने ठेक है तो तीन चीज़ लिखने कौन मन्सी speed distance और time इतर लिखोगे speed, distance, और time यह चीज़ हमें लिखनी है समझते आओ अचे बताओ अगर A इधर जा रहे है और B भी इधर नहीं आ रहा है अपोज डिरेक्शन पे तो speed बहुत जाता है नहीं बढ़ जागी यह इसके पास जाना चाहता है यह भी तो दर यह आ रहा है यह कोशन आपके एक्जाम में आ सकता द्याना करना यह मत करतें न कि सर जी नहीं चैप्टर 3 मत कर रहा हूँ बोरिंग लग रहा है बोरिंग से क्या अब तुम्हारे पास और दिन नहीं बचे अगर आज एंचाटे नहीं करें तो आगे नहीं कर पाऊगे अब इसमें डिलीट है चैप्टर 4 में आ रहा है जब चैप्टर 4 में करेंगे तो बता दों तुम्हों को गब राओ मत चलो करते हैं तो यहां लिखे तो परवर से एक्स माइनस वाई जो है ट्वेंटी जे रहा है तो यह खतम हो गया तो टू एक्स चुह है आपका 120 हो जाएगा और एक्स आपका 60 निकल के आ गया एक्स आपका 60 निकल के आ गया और अगर एक्स साथ है तो 60 माइनस में 20 वाई के बरावर आ गया वाई आपका 40 आ देगा तो वाई कितना है आपका y आपका 40 निकल के आगे है x की speed कितनी है 60 km पर hour है और y की speed कितनी है 40 km पर hour निकल के आदेगा ठेक है नहीं boat वाला question इसमें नहीं आएगा इसमें boat वाला question नहीं आएगा ध्यान दखना boat वाला question नहीं है इसमें next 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 break मिलेगा 3 गंटे बाद अभी कोई break नहीं मिलेगा break कब मिलेगा 3 गंटे बाद ही मिलेगा अभी कोई break नहीं आएगा नहीं है चलो next चलते है last question इस chapter क्या बोल रहे the area of rectangle get reduced by 9 square unit 9 square unit से उसका area कम हो जाता है if the length is reduced by 5 and the breath is increased by 3 अगर breath को 3 बढ़ा दे और length को reduce कर दे 5 और breath को 3 बढ़ा दे तो पहले के मुकाबले area जो है वो 9 कम हो जाता है और next में कर रहे if we increase the length by 3 और breath by 2 तो पहले के मुकाबले जो area है वो 67 क्या हो जाता है increase कर बढ़ जाता है dimension क्या है rectangle की rectangle की क्या होगे ठीक है चलो जान सुनने अरे तीन घंटे बात का मुझा है यह नहीं की बारावजे ब्रेक मिलेगा मुझा सेशन को स्टार्ट हुए एक घंटा चालिश मिंट हुए है हां समझें एक rectangle मरपर दे रखा है मानलो उसकी length x है और breath y है area कितना होगा x into y ठीक है जान सुनना 2 case बना लो मैंना बहुत easy रगता है case बना ले करो case 1 if length is reduced by 5 length क्या हो रहा है length 5 कम हो रहा है length x-5 हो जा रही है और breath breath क्या हो रहा है increase कर रहा है 3 y प्लस में 3 एक सभाए एसा करने से area जो है कम और नौ पहले के मुकाबले area नौ कम हो जा रहा है ठीक है जान सुनना क्या बोला मने तो ऐसे करने से इसका area कितना हो गया l into b length into breath second condition का area इसा करने जो area आया है वो पहले के मुकाबले 9 कम आया है पहले वाले एडिया के मुकाबले नौ कम आए बाहर समया गए नहीं आए कर दो एक्स कर रहा हूं एक्स वाई प्लस में थ्फी एक्स टेक है माइनस फिफ्टीन एक्स वाई माइनस प्लस में थ्फ्टीन तो आगे 3 एक्स बाई प्लस में थ्फी एक्स माइनस का 5Y कितना आ गया 6 This is our equation first चेक है बाह समझ में आ गये अरे दिक्कत आते दिक्कत उसी कदर क्लास से चल रही है दिक्कत दिक्कत में क्रोणा है समझो समझो ध्यान से पड़ो केस्टू की बात करते है क्या बोला If we increase the length by 3 unit तो length जो है पहले के मुकाबले 3 बढ़ा दे गया length X था तो X plus 3 होगे अब breath क्या कर रहे है breath क्या कर रहे है 2 unit breath ही बढ़ा रहे है 2 तो Y plus 2 तो अब जो area कितना आ गया L into B length और breadth है ऐसा करने से area जो है पहले के मुकाबले 67 बढ़ गया पहले के मुकाबले 67 area बढ़ गया तो जो read कर रहा है मैं वही चीज लिख रहा है जो read कर रहा है मैंने वही चीज जो है याँपर मैं लिख रहा हूँ ठेक है तो आगे XY plus में 2X plus में 3Y plus में 6 is equal to XY plus में 67 निकल क्या आगया XY से XY खतम होगया कितना आगे हम 2X plus में 3Y is equal to 67 minus 6 तो आगे हम अरपस 2X plus में 3Y is equal to 61 61 निकल क्या आगया and this is our equation बटके यह आपका second equation हो जाए के लिए आ तक case study करा देंगे वीटा सब करा देंगे दुरों solve करें पहले रहा है 3X माइनस का 5Y यह 6 के बराबर है दूसरा 2X plus का 3Y यह 61 के बराबर है तो मंटी प्लाइबा 3 नोट 3, 2 यहाँ पर मंटी प्लाइबा 2 और यह होगा मंटी प्लाइबा 3 तो 6X माइनस में 10Y is equal to 12 निकल के आगया और 6X plus में 9Y बराबर में कितना आगया अच्छा है तो 182, 3 निकल के आगया चिक है ध्यारा में कोई गरण ना हो जाए माइन खिछते हैं माइनस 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 एक रत्रम हो गया माइनस का 19Y आगया थेन में दोगे एक अथारह मेंसे एक गया सत्रह माइनस करता माइनस कितना आगया 171 पॉन है के शच्राइब को दिक्कत नहें ना चैकर ले ना तो 171 यह वन सेवन वन तो ना पॉन शन वन दिवाड़ में ना यह इन-पॉन ऑन है थे कह नाइन आई गा तो वाई आपका नाइन निकल के आगे है वाई अगर आपका नाइन है तो एक्स निकाल लेगे हैं यह पूट करके एक्स निकाल लो यहां पर नाइन आगे हैं वाई प्लस से फॉट्टी फाइफ निकल के आगे हैं है एक्स आपका 17 अधरी तो 17 आपका लेंथ हो गया अब ब्रेथ आपका नाइन हो जाए ठीक है 17 और 9 आँ हाँ 17 और 9 इस राइट आइट अगया तो लेंड आपका 17 आ गया और ब्रेथ आपका 9 निकल के आ जागा तो यह काफी यह काफी अच्छा कोशन है ध्यान नखना यह अच्छे कोशन में माना जाता है इस चेप्टर से चरो अब हम क्या करेंगे अब हम करते काम करते हैं ट्रिग फटा पड से रृश अक्याम कर रहे हरा है तो पंड पीर हो पड़ा मेरा तुह बश्नम तुम्हार लग रहे है प्रता किया है है बता निक्रेक्र 2020 करते है तो aja कि मिछयी में टेंवह कांथ टीट जैटर साइबगे अथि कार सब्सक्राइब है instruction कि रहेगा कि विए सिक्स्पी करना में कि वह कितने ट्राइंगल से हैं कि अधर गया थोड़े लिए कि चलो कि बात करते हैं ट्रिक्नोमेटरी ठीक है कि बहुत तो अधर गया है कि चलो अभ बात करते हैं लोग सारे बच्चें मिलके पैरी-पैरी बात करते हैं कि एक बार मैं फैर से लिंक शेर्ड कर दूं तो हैं कि हम ट्रिक्नोमेटरी करे करके पिस्टार करते हैं कि हम ट्रिगो कर रहे हैं चलू करें स्टार्ट रिंग्नों ट्रिगो इसी चैप्टर 8 क्या पक्का ब्रेक ले ले लिए पर अभी ब्रेकने ट्रिक्नोमेट्री हो जानदो उसके ब्रेक लेना पर अभी ब्रेक नहीं करते हैं नहीं सुनना चलो चलो पहला गोशन पहला कोशन जानेगे अब यह 8.3 का यह 8.1 है ठीक है गवरा मज जाना कैंसर आपने पागल मना दिया कि किसी स्पीड से भाग रहेगा आप यह 8.1 है चलो जान सुनेगे अरे इस क्या पक्का अरे इस क्या पक्का ठीक है कोशन क्या कह रहा है कह रहा है कह रहा है इफ a and b are acute angle अगर a और b acute angle है ठीक है such that cos a जो है cos b के बराबर है then show that angle a जो है angle b के बराबर है अब तुम्हें पता पूरी बुरी जो trigonometry है तुम्हें पता पूरी बुरी जो trigonometry हो किसमें करती है वह एक राइट एंगल ट्राइंगल डिपेंड करती है तो अगर एंगल ए और भी एक्यूट एंगल है इसका मतलब सी जो एंगल है वह आपका 90 डिगरी का होने बाला है ठीक है यह तक यह एक्यूट एंगल है क्या बोला इसने किरहें कॉस्ट एक कॉस्ट बी के बराबर है ठीक है इसने के पता है कि पापा बोले पपू हरी हरी लूर। यह होता है कॉस्ट पर है अगर एंगल है तो बी यह हो गया है है आगर अगर क्लास नाइंद पे छोटी क्लास में पढ़ाऊ कि आपको एक चीज़ पढ़ा होगा क्या पढ़ाऊगा कि उसके आगे equal side के opposite angle भी बराबर होता है angles opposite to equal sides are also equal to AC के सामने के angle B है तो angle B जो है आपका angle A के बराबर हो जाएगा क्यों लिखोगे यहाँ पर reason देना पड़ेगा angles पिर इतने खुशी हो लिए ऐसा लगा तो कैसा लगा रहा है ऐसा लगा है मैंना एककल साइड का अर ओल सो इकन इकवल तो आप देखना ट्रिग्नोमेट्री के ऐसे तो गोशन करेंगे हां ठीक है इतने शॉट तुम लोग को इतने शॉट रिक्स पता हुगा इतने शॉट रिक्स रहा हो ना कि इसको पॉमला से करें या फिस सर के ट्रिक्स से करें बहुत बड़े बड़े नंबर आने वह त्यूशन मतलो वह शॉट ट्रिक्स करेंगे पार्सवी क्लास में चाप्ट्र इसमें बहुत ट्रिक्स है चलो नेक्स्ट कोड थीटा अगर 7 अपॉन 8 है तो इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू क्या क्या निकल के आएगी क्या वैल्यू निकल के आनले अभी बहुत असान झाल besar अगर कौठ ठीटा 7 upon 8 drowning एक चीज और ध्यान लगना एक चीज न और ध्यान लगना टेक है क्या ध्यान अगना तुम्हें बताता हो तो यह तो यह किसकी इंटला कितनी होगी एक स्क्वेर माइनस में बीका स्वेर अब यह कितना होता है अब यह होगे तुम्हारा त्यवन अपॉन इट का स्क्वेर जो कि 49 अपॉन में अठ्टू चांउग साथ हो गया अब ये मत कर देना कि एक्जाम में मालो अगर मालो एक्जाम में मालो अगर एक्जाम में मालो अगर एक्जाम में ये कोशन आ जाए तुम्हारे देखें और किसी बच्चे को याद आ जाए कि ये कोशन एक्साइज 8.1 का है और बोले ना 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 मैं इस तरीके से नहीं कर सकता भाई यह कोशन 8.1 का है तो पहले मैं कौट दे रखा है यहां से मैं का निकाल लूँआ मैं साइन ठीटा निकाल लूँआ फिर मैं कौस ठीटा निकाल लूँआ उसके बाद दोनों वेलों निकाले के फिर इसमें पुट करूँआ फिर सॉल करूँआ तो यह वाला हिसाब किताब मत करना ठीक है कि तुम्हार दिमांग में आरो किसे यह कोशन जो है एक्साइज 8.1 का है तो मैं उस तरीके से नहीं करना तो आइड़निटी आ गई तो 8.4 का इस्तमाल कर लिया तो तुमने सब कर रहे हैं तुम समझदार हो यह अर्कत है मत करना अब बात कर सेकेंड की सब्सक्राइब पूछा हमार पस कोट स्वेट हीटा तो तो परना चल गे तुम लोगों क्य है 14 अब उन 60 तो कितना सिंपल हो गही है नेक्स्ट इफ 3 कोट ए 4 के बराबर है चेक वैदर यह इसके बराबर है या नहीं हमें इसको अच्छे से चेक करना आए फ़रबर चेक कर लेते जल्दी से तो क्या बोला गया कितना हो बोलो कोट ए हो जाएगा अपने बाग 4 अगर 4 है तो 10A कितना हो जाएगा तो 10A हो जाएगा 3 4 अपन पोर के बराबर है ठीक है सिंपल सी बात है तो यह हमाद 3 4 हो जाएगा तो यह आपका LHS है और यह बगरण आपका RHS है तुम क्या करेंगे taking LHS करेंगे taking LHS LHS को लेंगे ठीक है होता है तो क्या ह мног community जाएगा one minus में 10 स्क्कॉर है। तो three upon four का whole स्क्कॉर है एना और upon पे 1 plus three upon four is हो Bild तो God one minus स्क्ष्टीन प़े nine upon 16 upon one plus पे nine upon 16 कि इसे से खत्म तुर आगे hell गया हम 16 माइनस पे आइन आपॉण 16 और 16 अपॉण 16 प्लस पे nine upon 16 इससे खतम तो आगे 7 upon 25 यह आपका 7 upon 25 जो है वो लहस निकल के आगया 7 upon 25 जो है लहस निकल के आगया ठीक है ठीक है ठीक है डूसरा के रहे इसका चेक करो अब यह वेलो निकाल नहीं पड़ेगी ठीक है अब कॉट अगर 4 upon यह बी अपॉन पी होता है तो हम एच 5 निकाल सकते हैं कॉस क्या होता है बी अपॉन एच तो 4 upon 5 हो गया तो 4 upon 5 का whole square साइन क्या होता है पी अपॉन एस 3 upon 5 का whole square तो आगे 16 अपॉन पे 25 माइनस 9 अपॉन पे 25 जो कि आपका 7 अपॉन पे 25 निकल के आगया कितना गया 7 upon 25 तो हम देख सकते हैं लहस जो है वह आपका रहस के बराबर निकल के आ गया ठीक है अब चले नेक्स चलते हैं कि क्यों नेक्स चलते हैं कि इंट्रेंगल पीक्यूहार राइट अड्ड क्यू और प्लस क्यूहर 25 यह पी क्यूआर पांच दे रखा है तो मैं साइन पी कॉज़ पी की की वैल्यूज बतानी होंगी चाहिए तो trigonometry हमें करना ज़रूरी है मज़ा तो सही का किसी बच्छे ने बोरिंग नहीं लगती चैप्टर सिक्स हो गया है क्यों और निकल के आगे जान सुनना कि पी आर प्लस क्यू आर पचीस दे रखा है तो पी आर प्लस क्यू आर उसको एक्समान लिए मैंने तो हमें पता है हमारे चाचा हुए हमारे चाचा ड़ यह ины fare और और किस तारी को पाइथाहोरस क्या बोला नोने उनने प्लाइव का स्क्वेर करोगे तो प meditate कु स When q यह निकल के आधे हैं प्यार कितना एक स हैं तो एक्श का स्क्वेर क्या निकल के आगे ऑगिए पक्ता स्क्वेर 먹고 तो र चुम्वार कितना है हम पीवाइक्यू करेंगे कब कल करने वाले हैं तो एक स्क्वेर बरावर कितना आ गया 25 तो एका स्क्वेर प्लस में बीका स्क्वेर माइनस में 2 AB अब इससे खतम हो गया तो कितना आ गया छेस्टो शाड़े चैसी 750 यह और प्लस पचास एकास तो एक सागय सिकस्वीथी आप ऑने 50 घंघ्ट हो एक सब्सक्वेर प्लस को लिएझ आगे een च्विक्वाया एक स्विध इतना घ्याने 30 निकल्कर आगे सिधी है अगर अगर अपको 13 से तो बतो कितना आ है एधर टन हो गया 25 में 12 ये 12 हो गया ये 27 पी निकालिए साइन भी पान एच होता है तो p 12 अपौन एस तेरह को पी निकालना है भी अपौन एच पांच बटाद तेरह और टैनल पी निकालना थिक तो 12 पटाद पांच है तो साइन कॉस्ध ठीन हमें चाहिए था जो कि हमने बड़े आराम से निकाल लुड़ से क्लिए अभी को कि आज सभी प्यारए प्यारोच्ट वह समजाय नहीं आ है कल एक्जेम्ट्र लिखा था बट एंसिय अटी करने के बाद कितने हद तक आप कोशन पीवय क्यों कर पा यह दिखाने के लिए तो आज हम एंचाइटे लिप्टाएंगे कल लिप्टाएंगे तो इसको थोड़ा पॉस्पोन कर देंगे सुबह आठ वजी क्लास से उसको कर सकते हैं तो कल पीवाई की पुरा फोकॉस रहेगा और रात को में एक शॉर्ट रिक्सन है को मुझा आएगा पर फृट को हैं あ यह है है चलते हैं नेक्ष बडार के सब्सक्राएं . आथ देंश्चेष दो ओर सब्सक्राइंग अभी दो घंटे एक गंटा और पढ़ं heading चैप्टर नाइन एट करने के बाद ना चैप्टर 10 भी लिप्टा लेंगे और छोड़ चैप्टर लेंगे तो हो जाएगा काफी कोच हो जाएंगे ठीक है चलो जाएंगे और वैसे तुम्हें पता है टाइमिंग पांच बजए की थी है आज लेकिन लाइट और वाइफाई की टैगने वीशू के वैसे हमें पोस्टम करना पड़ा दो घंटम लेट है और दो घंटे लेट है अभी तक हमारे पास काफी चप्टर हो जाने चाहिए थे स्टेट वैर्दर फॉल्वीं आर्ट्रू और फॉल्स जस्टिफा यूर आंसर दवैल्यू ओफ टैन ए इस लेस लेस दन वन टैन एकी जो वैल्यू है वह हमेशा वन से कम होती है ट्रू है या फॉल्स है तारे बच्छे बताएंगे ऐसे काम ने चलेगा सभी को ट्रू फॉ बताना है टेवल याद करो मुझे बताओ कि टैन एकी जो वैल्यू है क्या वह हमेशा वन से छोटी होती है या फॉल्स है यह विल्कुल फॉल्स है क्यों फॉल्स है आपको पता है टैन जो है 60 डिग्री पर रूट 3 होता हो रूट 3 1.7 के बराबर होता है जो कि बढ़ी वैल अब सेक क्या होता है सेक होता है एच अपॉन पे बी होता है सेक का मतलब तो एच बारह और बी पांच हो सकता है सेकिंड वाला जो है आपका ट्रू है सेकिंड सेकिंड वाला सेकिंड वाला ट्रू है कि सेकिंड वाला बिल्कुल हो सकता है सेक ए बारवटा पांच हो सकता है तो मुझे कन्फूज करते हैं अब दैर मुझे आंसे करना पड़ेगा इसका इसका है बिल्कुल ट्रू है वे दो कर ट्रू है कॉस ए इस दा एब्रिवेशन यूज़ फॉर को सिकेंट इस आफ एंगल ए तो कॉस ए जो है को सिकेंट ए के बराबर निकल के आता है बताओ को सिकेंट ए इगी बोले आता है को सिकेंट बोलता है में इक साल से फॉल्स है नेक्स्ट कॉट ए का मतलब क्या होता है कॉट इंटु ए क्या साइन ठीटा फोर अपॉन स्री हो सकता किसी के लिए क्या साइन ठीटा फोर अपॉन स्री हो सकता किसी के लिए ज्यान सुनना क्या साइन ठीटा फोर अपॉन स्री हो सकता है फोर अपॉन से बड़ा अंसर आता है वन पॉइंट तुम्हारा वन पॉइंट सिक सम्थिंग आएगा और साइन कभी भी वन से बड़ा नहीं हो सकता ऐसा सा हाइपोटेनियस, जो हैं, लॉगेष्ट होता है, हाइपोटेनियस सबसे बड़ी साइड होती है, इसलिए तो दो तरीकी सा आप समझ सकते हो कि साइन ठीटा की वैल्यू कभी वहंसे बड़ी नहीं होती, तो भी भी फॉल्स है और कभी भी हाइपोटेनिस परपेंडेगुर्स चोटा नहीं हो सकता हम इसे बड़ा होता है तो यह आपका लास्ट वादा भी आपका फॉल्स निकल के आ गया तो पहली एक्साइज में हमें यही कोशन करने थे ना हो चलते एट पॉइंट पॉइंट टू पर गेर आपके सिंट पर कोशन है Buddhist sign a – b ब área और कोश new यह कोशन भी आपका two marks में बहुत बार पॉछा है और इस बार भी आपके exam में as it is आ सकता ध्यान से आपको करना है इन कोशन वह बहुत सिंपल है क्या करना है इसमें सुनो साइन ए मैनस बी जो है वो आपको वन अपन टू के बराबर दे रखाए तो हम क्या करेंगे अच्छे कि बहुत हो साइन वन अपन टू कब होता है साइन 1 अपॉन 2 होता है साइन 30 पे एक इस पर साइन 30 पे होता है compare करेंगे तो a-b जो है वो 30 के बराबर आगे equation पर फर्स्ट हो जाएगा हाई या ना simple है बिल्कुल उपरा जाओ हमें पता है कि sin a plus b हमारे पास जो है 1 अपॉन 2 दे रखा है तो साइन अगेन a plus b जो है कब होता हमारे पास पॉन्ट बोलो वह हमारे पास होता है साइन 30 डिगरी पर ही होता है इसका मतलब compare करेंगे a plus b भी 30 निकल के आ गया अरे क्या बात है यह आपका second equation हो जाएगा यह खतं हो गया तो 2a आपका 60 आजाएगा वहांसे ए कितना आ गया ए हम लोह का 30 निकल के आ नड़ेगा NOT भूद आ गया और बी जो है आपका 0 निकल के आ जाएगा ठीक है कुछ भी रॉंग नहीं है सब बिल्कुर बढ़े चल रहा है ठीक है कुछ गलत नहीं है कॉरसे कॉसमा सुख यूट है जो यू ऑवरे कॉंवरस जो काश है किस अब अब टीकिए अब थीक है अब तो ठीक है अरे अब तो ठीक है अरे अब तो ठीक है चाहचा कॉस्ट वन अपॉन टू कप होता है 60 पे होता ना ठीक है एक प्लस में आपका 60 के बराबर आ गया और बी कितना आ गया काफी बच्चे अटेंशन में काफी बच्चे अच्छा लगा मेरे को रॉंग बच्चे में काफी सही लगे अटेंटीव है गुट चलो next next एक्साइस एट पॉइंट टू पे फटापट फटापट से आ जाता है कैके की साथ है अब तुम्हें कभी कोष्ण आता है इसकी डिक आलिए अब तुम्हें टेबल याद होना चाहिए अब तुम्हारी पुस्ते खत्म होगे पर टेबल आता है याद हो आने मुझे है चलो बेने मुझे तो यांद है को उसका होता वन पॉन पर रुठव से थर्टीक इतना होता है ौप अशather sino अग्यां अगया है झूप प्लस में तू रूट में थृ अब परूट फ़ी निकल के आगी कि अ वरह पॉंट इने टू तोट बंटी प्लेन पर आ है विए रूट फय तोब फ्ल네 निकल के आगे जो किये आ गया रूट फ्मी तरौट है कि नमने भी एक रहां सब्सक्राइब मेंने इन आ फॉर्वक में करेंगे माय को को पॉसर करेंगे करो ड्रोट जीर सकतीर सब्सक्राइब आप करना पड़ा है시면 इह तो करेंगे तो टिक है अरे गल्थ नहीं है बेटा चलो कितना गए टू रूट सिक्स माइनस में टू रूट में 18 है अपन पे दो कस्कुए चार दूनी आठ दो कस्कुए चार चौबिस ओपर माइनस का टू कोमन कर लो तो रूट 18 में रूट 6 हां तो चौबिस हां चौबिस में आठ गया तो 16 निकल के आ गया ठीक है मैंनस का खत्म आठ आठ आधा का नीचे एक मिट बस तो गया रूट 18 मैंनस में रूट में 6 अपन पे 8 ये तुम्हारा अंसर निकल के आता है ठीक है सिंपल है चलो एक मिटा सिंपल एक मिटा तो 16 निकल के आता है कि अधा आधा है थिस्या पारत बद है कि अधा?" हाँ संतोसर आया थे प्रिप्र उठ समज है इसो मान ने के ठीक है जलते हैं नेक्स निए नेक्स कोशन करना बढ़ेगा साइन 30 कितना होते हैं 1 अपॉन 2 प्लस 1045 वन होते हैं वन लगाओ कॉसे 60 तो अपॉन रूट 3 अपॉन पे सेक 30 कितना होते हैं 2 अपॉन रूट 3 कॉसे 60 कितना होता है वन अपॉन टू और कॉट पॉन अपॉन अपॉन लिए तू रूट 3 आएगा है से तुम फटावट से करना नहीं आता फिर देखना ठीक है अरे पहला गल्ध गल्ध क्यों चिल्ला रहो यार क्या अंसर इसका पहले का सही तो है साही तो बेटा गलत नहीं कहते उसे अरे गलत नहीं कहते या तुम ना वहीं वाले बात हो रूट 18 को 3 रूट 2 लिखा है और कुछ नहीं है भाई रूट 18 की जगह 3 रूट 2 है इतना तुम आना चाहिए क्या या तुम लोग ना गोल कपी के सकल हो ना काम दर नहीं है इसमें खल्त हो गया साब बास बास चलो तो रूट 3 यहार 2 रूट 3 यह रूट 3 रूट 3 देंगे से प्लाजना कुछ भी नहीं है सब कुछ दे दो है और यहां पर कितना है? रूट 3 है 2 to the 4 हो गया सेओाड ना जाजना अब सबस्को कि कि प्लस में कितना हो गया 2 रूट 3 हो गया है इस से खताम हो गया तो ञें ओप पांज पे रूट 3 प्लस पॉर-3 प्लस प्लस करें है यह दो जो मतले में रॉग कहेगा उसे चंगा कहां से आया था वह गहां ऊसे दोडो इस ना उपर स्क्वर लग जाएगा थी रूट 3 मांड़ स्फॉर का होल स्क्वर रॉध जाएगा और नीजेगा इक बार प्लस में है और एक बार माइनस में तो 3 उर्ट 3 का स्क्वेर स्कूर्स का स्क्ष grapes सुख्षक्त सूर्ट सो आप करतें कितना आगया एक स्कूर्स closer सत एका स्क्वेर प्लस में ी at स्कार मैनस टूए भी चाहती बर चौईस ट्वेंटीफोर रूट थ्री अपॉन पे कितना आ गया ट्वेंटी सेवन माइनस में 16 तो आ गया 43 राइट येस तो 43 माइनस कि ट्वेंटीफोर रूट में थ्री अपॉन पे 11 निकल के आ गया 43 मैंस 24 रूट 3 अपॉन विल्गोस आ गया आ गया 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 क्लियरत अभीक हो इसलोनेख्स नेक्स क्स नेक्स next इफ टैने प्लस बी रूट 3 के बराबर है और टैने इस प्ल्ल vontade के बराबर है तोबतो ए और बी क्या होगा तो हमें ए और बी की वैलिव बतानी है ठीक है वह अभी पीछे वैसा ही कुछ है तो 10A प्लस भी है अब रूट 3 है तो 10 रूट 3 कब होता है जब 60 डिग्री पर होता है तो 1060 इंपल कंपेर करेंगे तो A प्लस B कितना आगे आपका वो 60 के पर एक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा सेम कम यहाँ पर कर दो कितना आ गया 10 A मैनस B वो आपका वन अपन रूट 3 हो तो 10 30 डिग्री पर 10 30 निकल के आ गया तो क्या हो जाएगा A मैनस B जो है वो आपका 30 निकल के एक एक्वेशन में सेक्ट हो जाएगा दोनों स्वाल करेंगे यह खतम तो 2 A हमारा 90 हो जाएगा और A जो है आपका 45 हो जाएगा A कितना आ गया A 45 होगा अगर A 45 है तो 45 प्लस में B आपका 60 के बराबर आ गया और B कितना आ गया 60 मैनस में 45 और B जो है हमारे पास वो 15 हो जाएगा तो A आपका 45 हा गया और B आपका 15 हा गया बहुत बढ़िया जितनी टारिफ की आप प्यार गयर हो चुकी तो नहीं हम बिल्कुल सही से कर रहे हो next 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 क्या कह रहा है state whether the following are true or false हमें बताना है कि यह सही है true है और false है यह सारी कहानी बतान ग्यान सुनना क्या sin A plus B sin A plus sin B के बराबर होता है नहीं बिल्कुल जाता है यह आपका false हो जाता है टीक है ऐसा नहीं होता दूसरा the value of sin theta increase as theta increase जैसे जैसे हम theta को बढ़ाएंगे जैसे theta को बढ़ाएंगे 0 30 45 60 जैसे जैसे theta को बढ़ा रहे है क्या sin theta भी बढ़ता है बिल्कुल बढ़ता है sin 00 होता है फिर आता है आपका 1 upon 2 जोकि 0.5 हो गया फिर रूट 3 upon 2 आता है फिर आपका ऐसे बढ़ते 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 बढ़ता है तो आपका यह बिल्कुल true statement है क्या यह 2 है दूसरा the value of cos theta increase as theta increase यह false है cos theta के बढ़ने से theta के बढ़ने से cos theta घटता है cos 01 होता है और cos 90 होता है तो cos घट जाता है theta के बढ़ने से तो आपका यह false है ठेक है next क्या sin theta और cos theta हारे theta के लिए बरावर होते हैं नहीं नहीं केवल sin 45 भी बना पॉन रूट टू होता है और cos 45 भी बना पॉन रूट टू होता है तो 45 degree के लिए ऐसा होता है हमेशा नहीं होता always वाली बात नहीं आगी यह भी आपका false निकल के आएगा cot a is not defined for a equal to 0 अगर angle a is 0 degree पर है तो क्या cot आपका not defined होता है cot क्या होता है होता है cos a upon sin a होता है अब cos 0 1 होता है sin 0 0 होता है 1 upon 0 not defined होता है यह बिल्कुल true है यह बिल्कुल true वाली बात कहीं गई है किसी भी नम्मर को अगर 0 से divide करते हैं तो वह आपका not defined बन जाता है तो यह बिल्कुल आपका true statement है तो यह आपको ऐसे question के आदर डालोगे पता होगा तो आपको कोई दिक्कत निकल की नहीं आगी कुछ इसी प्रकार का में ने ख्याल से assertion reason आपके practice paper में भी आया था आपके sample paper में भी आया था यह सारी चीज़े आपको आने चाहिए ठीक है बहुत बड़ी है बहुत बड़े कर देंगो बहुत अच्छी बात है start किया था हम लोग ने 2.4 k से ठीक है और अभी हम लोग 1.6 k में अर difference देख रहे हो यह 600 बच्चे य 800-600 इनka मन स्थिर नहीं है थह चाहिए कि चल ओैंसे कर लिया वह बासी आ गई नहीं मदा नहीं आ रहा चलो थोड़ा तो यह सारे चीज़ें होती है यहां पर महाँ पर चलते हैं तो हमें एक जगह पूरत अपना है तब काम होगा थोड़ा थोड़ा घ्यान सब से लगे कुछ पाइदा नहीं होगा पूरा complete ग्यान जो है वह आपको यहीं पर एक जगह से लेना आपको आना चाहिए चाहिए चंचल मन है होता थोड़ा पड़न में बैठें अपना शौट देख लिया किसी का मैसेज़ आकर देख लिया तो यह वही होते हैं हां चलते हैं नेक चलते हैं तो कल्यूमिन मन चंचल भूप लोगा बहुत मन चंचल है स्थिरता ही निए चलो प्रूफ देट सेक ए मंटीप्लाइब 1-मैने साइन मंटीप्लाइब सेक ए प्लस टैने 1 के बरावर होगा अब प्रूफ आले कोशन बहुत अच्छे होते हैं दान सुनना तो टेकिंग लहेस टेकिंग लहेस क्या होगा तो सेक ए है सबको साइन कॉस में उदल दो सेक ए उतार वन अपॉन पॉस ए यह आपका वन माइनस साइन ए है और सेक एको वन अपॉन पर कॉस ए लिख सकते हैं और सेन को साइन एक्वान पर कॉस इन तो मेन तरीका क्या होता है मेन तरीका यही होता है कि मैं आपको सभी ouslyivities को मैक्सिम केश में इसा होता है आपको साइन कॉश में क क्रणऊ करणा है के बहुत आज़ी होता है सारा द्धार यही है क्या अवन माईनस मिश्र हम और walks में साइन यौ और मीश कऑन कि अब माइनस भी ए प्लस भी तो ए का स्क्वेर माइनस में बी का स्क्वेर अब कितना आ गया कॉस स्क्वेर निकल के आ गया अब वन माइनस साइन स्क्वेर क्या होता है वह कॉस स्क्वेर ए ही होता है और नीचे भी कितना आ गया कॉस स्क्वेर ए आ गया तो कट के आपको कितना आ ग चलो नेक्स चलते हैं एक्साइज 8.4 में अब हम पटाबट से कोशन करने हैं तो 1 प्लस 10 ठीटा प्लस 10 ठीटा मंडिप्लाइब 1 प्लस कोट ठीटा माइनस कॉस्ट ठीटा की वैल्यू क्या होगी ठीक है की वैल्यू क्या होगी तो अगर आपको ना ट्रिक देखना है चलो अब हमें हैं इंटीजर्स हैं नंबर से तो अपलाई करना तो मालों ठीटा मैंने 45 पूट कर ले इसको दा रजनी गांट रहे हैं तो 1 प्लस 1045 बन होता है पक फॉट फॉट टू होता है तो टू प्लस में रूट टू और टू माइनस में रूट टू तो एक का स्वेर माइन तो अगर आप जो है इस तरह से करना चाहूं तो कर सकते पीड़ क्लास के बाद मिलेगी भाई है तो इस तरह के से आप कर सकते तो तो अगर यह तभी अप्लाई करना है जब कोश्ण तुम्हार ट्रिग्णोमेटरी में हो और आंसर तुम्हें नुमेर्कल में पूछा गया हो तब वे काम करना है ठीक है तो अगेर वही काम करना सब को साइनल पॉसं केह नहीं है। एक पय होता है wana पॉन कॉसं ही ओ तय ais नहीं है। 19 में हुए पूरा थी गंटा होगा तो हम टे लेंगे ब्रेक लेंगे। में साइं वुण साइं आ अपाॉन बेसाइक निकल के आ गयी। संबने कितने स्क्रेश का इसन न है किस ए कट पने को सधी मैंने सब्सक्राश vra सट है स्क्षर होता है कुछ स्क्व обяз का दो कुछ ए को में कि और option d fourth is the right answer option d is the right answer option d is the right answer next proof the following identity where the हम यह सब प्रूफ करना पढ़ा पढ़ते लास्ट पढ़ाओ में पहुंच गए यह काफी मोटा important part होता है इस वाले इसका ठेक है पीडिएफ क्लास के बाद मिलेगी description में मिज़े दूआ हाँ दूए है ठेकिगले अलेस तुम्हें पूफ करो अपराउट से हैं गहीं को से होता है वन अपॉबब यृत साइन और कोत होता है साइन का होल गजल को कमें तो वण में को स सथा अपॉन साइन अपॉन सथीसा का होल इसभी गजलिए कि ऊपर स्क्वार मंद दो बार लेक्सकते कि फोज सिटे इंट पर उन उनमाइनस को czyli कि और कि पिल्भा गिए कितना इंचे आग्या कि नीचे आए गला निचे। थीर्थ-ट और मैनस में कॉस्ट थीट फॉल फोरल फ्रोडतफ को श्रीटे ऑपं पे chip drop is स्कुर्क प्लस में लिख दोगे खिंगे खत्म हो गया कितना वहर पस ऊक्ष। यह हमारा अंसर आ गया हैंस प्रूब निकल के आ चुक है ठीक है यहां तक सही यहां तक चलो नेक्स्ट कॉस ए अपॉन प्लस साइने प्लस वन प्लस साइन अपॉन कॉस से जो है तू से के वरा प्रूफ करना है अब मैंने खाता कोशन में जहां नहीं पर अगर आपको सबकुछ साइन कॉस में नहीं दे रिखा तो कन्वर्ट करो यह आपके साइन और प्लस में दे रखा है अ तो हम क्या करें सीधा एज़्यों लिगर साउल गना शूरू करतेंगे ए कैसे कॉस को से कितना आ गया में कॉस स्क्वार ए प्लस में प्लस को इसको ओपन करना पड़ेगा तो को जो नए जुर्टा सेश्मिंग को सब्सक्राइब कर लेना एका स्क्वेर प्लस बीका स्क्वेर प्लस टू अब पर पर वन प्लस साइन ए मंडी प्लाइब को से कैशurable कौस और साइन कितना होता है वन होता तो वन प्लस में वन प्लस में टू साइन ए अप उन पलस में साइन ए मंडी प्लाइब कौस से से निकल के आगिए अब यहां यहां बी टुए कर लो तो करेंगे वन प्लस में साइन ए ठीक है और नीजे कितना आ गया बोलो वन प्लस में साइन ए मंटी प्लाइबक कॉस से निकल के आ गया अब इससे खत्म तो two upon पॉइंट सेक निकल के आगे जो कि आपका हैंस प्रूव्ट हो गया यह अपका निकल के आजाएगा ठीक है बाहर समझाही नहीं आई ठीक है आप अरे अभी अभी है टाइंड ले रहे हों ब्रेक ने ले ना अब ब्रेक की बाप मुझ तीन चाहरा दिन लगके पड़ो करेंगे कल सुबब करेंगे सारे प्रूफ की कोशन सारे नहीं जो जो मैंने कुछ सेलेक्टेट लिए है तो जादा नहीं है होने वाला वस नेक्स्ट टैन थीटा यह काफी इंपॉर्टेंट है यह आपके एक्जाम में देखने को मिल सकता है और तेटेटा अपॉर्ण पर वण माईनिस में कॉट थीटा प्लैस में कॉट थिटा पॉन मायनिस सेंटा जो है इसकी वर्य पूरूफ करना है यह बहुत ही बढ़े कोशन है बहुत अच्छा कोशन है आपके इशा में आ सकता है तेन करणड़ करो, sin theta upon पे cos theta, upon 1 मैनस में, cos theta upon sin theta, जोखे, plus में, कितना आ अगया, cos theta upon sin theta, upon 1 मैनस में, sin theta upon cos theta, क्लिए नहीं तक कितना आगे हैं साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा माइनस कॉस थीटा और अपॉन पे साइन थीटा ठीक है कि प्लस में यह यहांब कोज थीटा अपॉन पे साइन थीटा और डिवाइड बाइस कॉस्ट थीटा माइनस में अपॉन पे कॉस्ट चेह रात के 2 बज़ा 3 बज़ा पर पूरी अंसटम करके रहेंगे फूर्य अंसटम करके ठीक है कि तो फर्स्ट कॉАफोर से साइड और साइन हो गहें साइन स्पर ठीटा पर कॉऌस्ट तो कितना हो गया साइन ठीटा मिद्थफ आँ के एक कामगोरय में कामन कर सकते हैं मैंनल मैंनलं कर insights में porte cos cos पर theta हो गया upon पे ये sin theta ये बदल दो sin minus cos कर दो अब हम क्या करेंगे 1 upon पे sin theta minus cos theta common कर लेगे क्या बचा sin square theta upon cos theta minus cos square theta upon पे ये बच्चे का क्या करा मैंने यह प्लस था यहां से minus common कर लिया तो ये minus 1 plus को देगा ये plus 1 minus को देगा ये अमारे पास इस तरस नहीं कर लेगे sin minus cos क्योंगे सभी को कोई break नहीं हाँ तो गया 1 upon पे sin theta minus cos theta sin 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 cube theta cos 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 cube theta upon पे cos theta इंटो पर sin theta अबना a cube minus b cube का formula a cube minus b cube का formula क्या होता पता तुम लोग को a cube minus b cube होता है हमारे पास a minus b a square plus b square plus a b शायद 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 यह formula होता हमारे यह यह formula होता है इसका अप्लाई कर रहेंगा मैं आप पर one upon पर sin theta minus cos theta मंदी यह आएगा a minus b इससे खतम हो गया यह आपका one हो जाएगा तो one plus में sin theta into cos theta upon पे cos theta into sin theta निकल गए एक मेंट ठीक है अब अलग अलग कर दो अलग अलग कर दो इसको अलग करो one upon पे cos theta into sin theta और plus में sin theta into cos theta upon पे cos theta into sin theta अब one upon cos क्या होता सेक होता है सेक theta और one upon sin cos सेक होता है और यह कटके one हो गया तो यह आपका fine answer आगया और यह हो गया यह बहुत lengthy question द्यान रखना यह lengthy है यह आपके exam में आ सकता है ठीक है कि वास में आई नहीं कि रिपीट नहीं होगा रिपीट नहीं कुछ भी रिपीट नहीं कुछ भी ठीक है तो यह आपका हिसाप किता बहुत आई बढ़ बहुत बढ़े कोशी बहुत बढ़े कोशी ठीक है अट कि सर मेरे से कि एक लाज छुट गई अब क्या करूं कोई नहीं बढ़ा सुरू से करो सुरू से करो ठीक है कि चल या जूसर पीड हो याज नेक्श अरे हो तो जान दो तुम्हें पहले ब्रेक चाहिए प्रूफ यह काफी इस इस और इंपॉर्ट कॉश्शन ठीक है इस को हमें इसके ब्राव प्रोफ करने है ये अकसर रहता है शुट है अब कॉश्श जो है वो कॉट कब बनेगा जब साइन से डिवैड करेंगे तो ऊपर भी और नीचे भी साइन से डिवाइड कर दो, cos upon sin cot A, sin upon sin 1, 1 upon sin cos A, cos upon ये भी cot A, plus 1 minus cos A, ind क्या होती है, वो होती है, देखलों आपर, तो यहाँ पर आजाओ, cot और cosec, तो cosec A, plus में cot A, minus 1 upon पे, cot A, plus में 1, minus में cosec A, दावाद, 1 की जगह मैं कुछ put कर रहा हूँ, cot A, plus में cot A, 1 की जगह क्या लिखूम है, 1 की जगह क्या लिखूम हो, ठीक है, तो लिखूम हो, cos square A, minus, में cot square A, minus में, देखो न, cos square A, minus में cot square A, जी है, वो 1 के बराबर आएगे, न, वो ही कर रहे हैं, तो क्या आएगा, तो एक बार, plus में, में, और एक बार, हम लोग, इसे minus में कर देंगे, ठीक है, फिर divide by, divide by कितना आएगा, cot A, plus में, 1 minus में, cos square, अब यह सेम से में common कर लेते हैं, तो cosec A, minus में, सोरी, plus में cot A, common कर लिया, 1 minus में क्या बचेगा, cosec A, और plus में cot A बचेगा, उपर, तो minus है न, minus और cosec, minus minus plus cot आएगा, और divide by, cot A, plus में, 1 minus में, cosec A, यह खतम हो गया, कितना आगया, cosec A, plus cot A, यह प्रूफ तरमाता, cosec A, plus में, cot A, यह हमारा निकल के आदेगा, ठीक हैं, तक, सबको समझ में आए नहीं है, है, चलो next, यह भी बहुत famous question है, root के अंदर, जब भी root के अंदर हो, हमें से rationalize करेंगे, हमेशा, rationalize करेंगे, तो root में क्या करो, one plus में sign, आई, तुमने के वाद, चौथे चैप्टर में जहाग फैक दिया, अभी तो पूरी बुक करनी है, क्यों है, ऐसे, तो अपर आगया, one plus में, sin a का whole square, अपर नीचे कितना आगया, a का square मैंनस से b का square, अधना, देखो न, a minus b, a plus b, a का square मैंनस b का square, तो तो यहागा, one plus में, sin a का whole square, और one minus sin square होता है, cos square है, यह रूट से भारा आगया, one plus sin a, नीचले भारा देगा, कितना आगया, cos a, अलग-अलग कर दो, one upon by cos a, plus में, sin a upon by cos a, one upon cos क्या होता, sec, sec a, और sin upon cos क्या हो 10, तो sec a और 10, यह हमें प्रूफ करना था, हताम बात है, कल बहुत मदा है का PYQ session है, बहुत मदाने वाला है, चलो, next, कोई break नहीं है, हाँ, यह भी कोशन काफी बार PYQ में आप, NCRT नहीं कोशन प्रूफ आले को अच्छे से कर लेना, क्योंकि यह यह उठके आजादा कभी कारतो, NCRT और NCRT example quotient diet उठके additives आते हैं, कुछ changes नहीं होता महत में, तो यह दो भूख हमें बहुत अच्छे से करनी है, चलो LHS लेते हैं, टेकिंग LHS, टेक हैं, तो क्या करें, साइन दोनों common कर लिते हैं, तो साइन ठीटा common करो कितना आ गया, 1- में 2, साइन स्क्वेर ठीटा निकल के आ गया, divided by cos θ, कितना आ गया, 2, ठेके, अब यह तो 10 हो गया, और राइट हैं साट कटनी चाहिए, तो एक काम करो, साइन में, cos में रोने कर दो से, 1- में 2, साइन की जाए लिख दिया, 1- में, cos square θ, ठीक है, नीचे बाले को ऐसे रहन दो, खेलते मत रह जाना, इसको cos में कर दिया, साइन में कर दिया, खेल रहे हैं, दुबारा चेंज हो गया, उपर, साइन मन गया, एक को चेंज करना बज़, ठीक है, तो एक 10 ठीटा, 1- में 2, प्लस में 2, cos square θ, ठीटा, डिवाइड बाई 2, cos square θ, ठीक है, अब ये 2, cos square θ, minus 1, खतब, आगे 10 ठीटा, और यही आपका RHSP है, सही है, यही आपका RHSP है, चला, नेक्स्ट चलते है, नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, I think, second last question, second last question of हमारा chapter 8, second last question है, डटे रहो, बने रहो, बने रहना यार, मैंने का लग, तुम लोग को मुझे मोड़ट करना चाहिए, मैं तुम मोड़ट करना रखो 12 तक, तो 12 ऐसे तो रहना ही है हमने, 5 गंड़ा मिने तो रहना ही है, उसके बाद एक काम करना, इसको नीन आइए वह सो जाना, 12 के बाद, कल 2x में देख लेना, ठीक है, 12 के बाद, पर नहीं सर, हम आपके सालसात करना चाहते हैं, तो फिर लगे रहो, यह तो असना है बहुत, इसको उपन करो, a plus b का अल स्क्वेर, a का स्क्वेर, plus b का स्क्वेर, plus 2ab, 2 sin a into cos a k, इसक्या हो देखा, a का स्क्वेर, plus b का स्क्वेर, plus 2ab, 2 cos a into cos a, कि हैं कि साईन और कॉसेक एक दूसरे के रहाइसी प्रोकल होते हैं यह खतम सेक और कॉस यह खतम क्या बच्चा sin squared A है 7 में cos भी ले ले plus में 2 plus में 2 क्या बचा cosec और बचा sec ये अगें 1 होता है identity 1 plus 2 plus 2 5 cosec की need नहीं है cos is a cot Iovah तो 1 plus में cot square है और second need नहीं है 10 Iovah तो 1 plus में 10 square है identity यादो नीचे कम लोगो पांच है साथ 7 प्लस में 10 स्क्वेरे और फिर प्लस में कॉर्ट स्क्वेरे तो यह हमरे पास बड़े अराम से यह कोशन दो बहुत एजी होता है और बड़े एजली प्रूफ होगे मैंने काना देखो मैक्सियम टैम हम साइन को करोड़े बहुत लेंदी हो जाएगा तो इस तरीके से सारा इसाप किताब आपको लगाना पड़ेगा ठेक है सर मौतम खराब होगे बार अच्छा जी लास्ट कोशन अव ट्रिग्नोमेट्री कास हम सच में इसी चेप्टर में उता किता चलता ना मुझा रहता लास्ट कुशन ट्रिग्नोमेट्री करता कॉसेक ए माइनस साइन ए इतना इसके बार प्रूफ करना कि टैने कॉटे ने टैने प्लस कॉटे होगा एक मना देखा सूंगे बचानलता हूं मैं तो चीज़ों को ऐसी होने चे तैयारी कि कोशन देखते बचानलोग चलो यहां तो हिंट दे रखाए लेकिन हम ऐसे कर सकते हैं अगर आपका दोनों सॉल्व ना हो ना अलगल लेगी इस अपकिता बना सकते हूं चलो पहले टेकिंगे लेचेस क्या बचानलों को सेक होता है वन अपॉन साइन माइनस साइन है ठीक है और सेक होता है आपॉन कोस मांनस को से टो वन मायनस में साइन स्कॉर अपॉस यह बुद एप आपॉन माइनस में कॉसस्कुर अंपॉस है नयुक्यश कै disturbing को kilka BILL McG क्या होता है कोस इसकुए होता है तो का उसकवर कउस्कवर ए अपॉन पे साइन मंटिप्लाय वन मैननस पॉस क्या होता है साइन स्कॉयर एपॉन पर कौस bathroom बाह सनिआ अा निकल के आ कि ले यान तक कर लोगे सण प्राइब इसामने अब यह समझे नहीं आ रहा तो आरज उठा लेंगे तेकिंग और एचस के वन अपॉण पर टैने क्या होता है साइन एपॉण पर कॉस और कॉट क्या होता है कॉस एपॉण पर साइन होता है को बराबर है वन अपॉण पर आजरें कि साइन्टु साइन क्या हो गया प्सक्हार और नीचे कितना आगया कि अब यह उपडर चला गया तो साइन एन्टु कॉस है और नीचे वारा बन हो गया यह वन होता है तो यह आपका आगे RHS और यह आपका LHS है तो हम साफ साफ देख सकते हैं LHS जो है वो आपके RHS के बराबर है तो हमारे पास को मुन चेप्टर हो गए हमारो यह वन हो गया हमारे चार चेप्टर जो है तीन घंटे के अंदर हो गए जिसमें त्री और फूर बड़े चेप्टर थे यह हमारे बड़े चेप्टर थे हाँ हाँ ही को कि स्रेस बोला हम एंप बहुअ hai अब हिए अब हमारे पास बीस मिनिट है अभी इन्हांना ब्रेग नहीं बीट मैंने क्का था मैंने क्था मैंने का था मैंने का था मैंने क्का था तीन घंटे की ऑलक nerव अभी वीच्म बच्षियं तो बताब बीस मिनिट में कौन चेप्टर कर लिते हैं एक काम करते हैं एक काम करते हैं एक काम करते हैं एक काम कर रूग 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 र करते हैं 12 करते हैं 12 करते हैं चलो प्रोयल्टी कर लेते हैं यह 12 कर सकते हैं वह कम कोशन सेंस में 12 कर सकते हैं 12 कर सकते हैं 12 कर ले क्या क्या बोलते हो 12 कर ले एक बड़ा चेप्टर हो जाएगा एक बड़ा चेप्टर हो जाएगा 15 करना है 12 थे ज़ाद पड़ा नहीं है एक एकसर डिलिट है यह वह एक एक साइस करनी है 12.2 बस क्या बोलते हो घरा दो अरे करना तो हैं? औरे करना तो है सारा क्या दिक्कत हैं? चलो, हिच्छा प्रोडि कर देते चलो, कोई बात नहीं चलो, प्रोड़ी करें थे अफ़र आट से चलो, प्रोड़ी करते हैं चलो, जाँ सुरना प्रवाइलटी कर रहे हैं प्रवाइलटी कर रहे हैं सुनो जहां से कह रहे हैं two players Sangeetha and Reshma okay play a tennis match it is known that the probability of Sangeetha winning the match is 0.62 .62 what is the probability of Reshma winning the match Sangeetha winning match 0.62 है तो Reshma के match को जीतने की probability क्या निकल के आएगे ठीक है अरे 15 आसान है ठीक है अरे जलती हो जाएगा पहले probability कर लेते हैं इसके बाद क्या कर रहे हैं जब next session में आएगे रहे break के बाद 20 मिंट के बाद तो 12 और 13 कर लेंगे पे रुपे 12 13 हो जाएगा ठीक है और फिर थोड़ा गैप लेके 9 10 कर लेंगे फिर बच्छा 4567 खरता हम क्या करेंगे तो प्रोवैल्टी ओफ रेश्मा कितना हैगा ठीक है वह बन से मैनस करना पड़ेगा बन मैनस में 0.62 जो कि आपका 0.38 होगा यह आपका एक्जाम्पल करें तो संगीता के गेम को जीतना देखो के तो मैं पता ना प्रोवैल्टी ओफ इवेंट इप्लस में प्रोवैल्टी संगीता का जीतना और संगीता का हारना नौट विनिंग हारना और नौट विनिंग का मतलब क्या हुआ क्या हुआ कि कौन जीतना रेश्मा जीत रही है तो इसकी जब मैं रेश्मा में लिख सकते हैं तो प्रोवैल्टी ओफ संगीता प्लस में प्रोवैल्टी ओफ रेश्मा यह वह आपका वर्ण के बराबर होगा ट्वास्ट फास्ट करेंगे next सवीता एन हमीड़ यह किस दायन का नाम है हमीड़ जी जो और कोई बात निँ होगी कोई सवीता हमीड़ आर फ्रेंड्स पता नहीं कहती है यों दोस कर रच्छे प्रवाइब पर ने कैसे दोस्त अच्छे रखो वाट इस दप्रवाइलिटी एट बोथ विल है डिफ्रेंट बड़े टेकर और देंव बड़े हो और दिफ्रेंट बड़े हो इंग्णोरिंग लीपीर लीपेर को इंग्णोर कर दो टेकर बड़े होने के चांच कितने हैं मालों दोनों का बड़े 28 मार्च को आता है तो प्रवाइलिटी ऑफ सेम बड़े 28 मार्च एक दिन होगा अपाउन 365 प्रवाइलिटी ऑफ सेम कितना हो गया वन अपाउन पे 365 ठीक है और डिफ्रेंट बड़े तो 364 upon 365 बाई एक दिन सेम बढ़े हो सकता बागी अलग अलगे बहुत चांस बन जाएगे तो 364 upon 365 टिक है समझ महा रहा है कहां कि यार हमीडा कहा है हाँ टिक है नेक चलते है सारे एक्जामपल ले लिए का मेरे मजे मजे में स्यान सो देगे देर आर चालिस स्टुडेंट इन क्लास 10th आफ ए स्कूल आफ हूम 25 आर गर्ल्स 15 आर बॉई एक क्लास में 40 बच्चे है चालिस बच्चे है जिसमें 25 जो है लड़किया है तेक है और 15 जो है वो लड़किया है अच्छा जी the class teacher has to select one student as a class representative CR select कर रहे CR टेक है C write the name of each student on a separate card the card being identical अलग-अलग है then she put card in a bag and stirs them thoroughly stirs them देखो मैं को stirs का मतब नहीं पता माल लो कुमारी है then she draw one card from the bag what is the probability that the name written on the card is the name of a girl लड़की का हो भाई सब जो कोशन पूछा न जब कोशन पूछा लगा जैसे नहीं तो कितना डेंजर कोशन पूछ ले हो उत्ताट स्टेटमेंट लड़की आने के प्रोविल्टी बताओ तो प्रोविल्टी यो फस्ट लड़की कितनी है लड़की 25 कुल कितने है 40 पांच पच्चिस पांटे-चालिस इत होगा चेक है दूसरा बॉय की भाई में को लगा कुछ बढ़िया पूछा होगा यह क्या पूछ लिया मैं समझ में सही में जब तुम इसे पुपड़ होगे न कुछ पूछ रहे वाले क्या डेंजर सा होगा तो खोदा पांट निकली चुईया जैसे वाले ट्रिक्नोमेट्री में प्रोविल्टी में ऐसे हिजाब किताब रहता है चलो ठीक है हर प्रीत टौसेस दुफरेंट कोन सामल्टेनिश्ली से वन आप रूपीज दूसा दूगा सिक्का हर प्रीत कहा रही है आज तो सिक्के उच्छा लेंगे एक एक का सिक्का दो का सिक्का तो दो सिख्का उच्छानने पर आउटकमज आते हैं head-head, head-tail, tail-head, or tail-tail. क्या बोला probability at least one head की? at least one head आने की probability बतानी है. कम से कम एक head तो आ जाए, कम से कम एक उच्छान के दोनों चल जाएंगे, पर एक तो आना ही चाहिए. three upon four is the right answer. 3 upon 4 is the right answer सारे बच्चे आंसर देंगे ठीक है 3 upon 4 is the right answer चलो next बाट कितने एक जा अचा last 2 dice 1 blue and 1 gray are thrown at the same time write down all the possible outcomes what is the probability sum of 2 numbers appearing on the top dice is 8 13 less than or equal to 12 outcome नहीं लिखरा मैं सारी बात मानने जरूरी नहीं है चलना मैं नहीं मान रहा sum 8 आना चीए तो क्या क्या outcomes होंगे 2 6 3 5 4 4 5 3 3 6 2 1 2 3 4 5 5 upon 36 5 upon 36 ठीक है ठीक है अधक चलो अधक है नेक्स्ट थर्टीन आ जाए थर्टीन आ जाए थर्टीन कर वह हो सकता है थर्टीन तो होई नहीं सकता जीरो मैक्सियुम छेचे बारा होता ना लेस्टन और इकुल टू बारा बारा ये बारा से कम सारे आ गए तो प्रोल्टीन थर्ट सारे आ गए वन तो पहले का आंज़ा पाइफ और फिप्टिसिक्स जीरो और वन निकल के आगे ठीक है अब आओ फड़ावट से हम एक साइस के अंदर की चीज़े कर लेते हैं विच ऑफ फॉलुएंम टाट बिटकी कभी नेगटिव नहीं होतीW झिज्राइफ और лसिश्क कर प्रॉप्ण पломड्व suis और प्रोपरेंट ऑ फिज रहे है वो आपका वन की बराबर होता है तो इसमीन लगाना है तो आगे अपने पास priority of not e का 0.95 निकल के आदाएगा 0.95 निकल के आदाएगा ठीक है चलो next करते next एक box में 5 red marbles है 8 white है और 4 green marbles है one marbles is taken out from the box what is the priority red आने की तो priority बतानी है red आने की तो red कितने है बिटा बताओ आपके कितने है पांच red है और कुल marbles कितने है आठ और पांच 13 चार 17 पहला हो गया दूसरा प्रोइल्टी बतानी है white आने की तो white आने की तो white आने की प्रोइल्टी वाइट कितने white आपके 8 है total 17 प्रोइल्टी बतानी not green ना आने की तो the property of not green green नहीं आ रहा मतब्व रेड और वाइट आ रहा है तो आट-पांस तेरह 13 अपॉन पे 17 पास प्रक्षा साने बच्चे सारे बच्चे fast fast करेंगे, सारे बच्चे fast fast करेंगे, इसमें time नहीं लगाना है बिल्कुल नहीं लगाना हमने प्रावट करना है next क्या कहता है, एक piggy, एक हमारे पास के एक piggy bank है contain 150 पैसा coin, ठीक है 50 पैसा के 100 coins है 50 rupees 1 coin, 50 rupees 1 coin तो 1 रुपे के 50 coin है, ठीक है 20 rupees 2 coin तो 2 रुपे के 20 coin से ठीक है, और 5 rupees के 10 coin है तो total coin कितने हो गए 180 ठीक है if it is equally likely ठीक है what is the probability that will be 50 पैसा coin तो probability of 50 पैसा coin 100 upon पे 180 जो कि आपका कितना आ गया 2, 5, 10, 2 नहीं मठा रहा, 5 upon 9 निकल के आ गया, ठीक है हा, धान लखना दूसरा, probability of second कितना आ गया will not be 5 rupees point 5 रुपे कर ना हो अलग कितना होगे, 71 तो 17 upon पे बहुत fast fast कर सकते हैं बहुत easy है सारे बच्चे करो, सारे बच्चे करेंगे fast fast, ठीक है चलो next चलते है, next, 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 next एक game है, जिसमें ऐसे घुमाते है सुर्ण घुमती रहती है, ठीक है 8 में रुके, ये pointer जो है, 8 में रुके, उसकी probability कितनी होगी अब pointer, 8 में रुके नहीं प्रोयल्टी भाई, एक ही बार 8 में रुक सकता है और total 8 है, 1 upon 8 निकल के आगे प्रोयल्टी सेकिंड, और नमर रुके, और नमर कितने है एक, दो, तीन, चार चार और नमर है, 4 upon 8 1 upon 2 निकल के आगे, ठीक है नमर greater than 2 दो से बड़े नमर पर रुके दो से बड़ा, एक, दो, तीन, चार, पांच, चो चो बटे में 8 2, 3, 6, 2, 4, 8, ठीक है नमर less than 9 9 से छोटे नमर, तारे नमर नमर नो से छोटे है तो 8 बटा 8, एक निकल के आगे हो बहुत असान, next अधाइस इस थ्रोन वन्स, पाइंदर प्रोयल्टी व गेटिंग अ प्राइम नमर एक दाइस को फैक करे है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, यही आउटकम्स आएंगे हाँ या ना पहला पूछे प्राइम नमर का अब प्राइम नमर कौन मों से नमर होंगे बताओ फटावट से 1 प्राइम नमर नहीं होता 2, 3 और 5 तो 3 अपॉन में 6 जो कि आपका 1 अपॉन 2 निकल के आगे नमर 2 और 6 के बीच में 2 और 6 के बीच में आपका 3 नमर होते हैं तो 3 अपॉन 6 अगेन आपका 1 अपॉन 2 निकल के आगे हैं एक और नमर और नमर आने की प्राइलिटी तो 1, 3, 5 अगेन 3 बटा 6 एक बटा 2 तो इसका आंसर एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, लाइक कर दो, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, सेशन को सारे बच्चे मिल के लाइक कर दो, ठीक है, आगे चले, next, one card is drawn from a wealth shepherd deck 52 card, find a probability a card of red, king of red color, सुनना द्यान से, probability आसाने से pass कर रहा हूं, ठीक है, probability आसाने से pass कर रहा हूं है, अभी हम ब्रेक लेंगे, उसका 12-13 लिपताएंगे, आराम से, ठीक है, king of red color, चार राजा होते हैं, दो काले, दो लाल, तो 2 upon 52, 1 upon 26, face card, कुल face card 12 होते हैं, चार राजा, चार रानी, चार गुलाम, बारा होते हैं, तो 12 बटा, 52, कितना हैं, 4 ती हैं, 12, 4, 13, और red face card, कुल 12 face card होते हैं, 6 red होते हैं, 6 black होते हैं, तो 6 बटे पर 52, ठीक है, the jack of heart, सारे पत्ते एक-एक होते हैं, jack of heart, एक jack heart का होता है, एक jack diamond का, एक spade का, इस तरह के से होता है, तो एक ही होता है, तो 1 upon 52, स्पेड का पत्ता हो, 13, 13, 13 स्पेड होते हैं, 13 jack, 13 स्पेड होते हैं, 13 club होते हैं, और 13 diamond, 13 heart, 13 heart, 13 upon 52, 1 upon 4, यह तो पता ही है, the queen of diamond, diamond के queen बता नहीं है, the queen of diamond, एक ही होगी, 1 upon 52, यह फटरा-फटर से करना आप लोग को, ठीक है, देखो रहान से, 52 पत्ते होते हैं, जिसमें से 26 black होते हैं, 26 red होते हैं, अब black में 13 स्पेड होता है, 13 club का पत्ते होते हैं, इसमें 13 diamond होता है, और 13 heart वाला पत्ता होता है, 12 face card होते हैं, जिसमें से 6 red होते हैं, और 6 black होते हैं, यह ही साब किताब होता है, ठीक है, यह ही साब किताब होता है, 13.3 delete है, next, 5 card से, एक 10 का पत्ता, एक jack, एक queen, एक king, और एक इक का है diamond का, are well shuffled with their face downward, one card is then picked up at random, what is the probability that the card is the queen, तो probability बतानी queen हो, तो queen कितनी है एक, और total कितने पत्ते पांच, 1 upon 5 पांच आर निकल के आगया हो, ठीक हैं तक, दूसरा क्या बूच है, इफ तक queen जो निकाला था, उसको side कर दिया, अब queen नहीं है, केवल 4 पत्ते बचा आपके, what is the probability, the second card जो उठाया वो एक का हो, तो second card जो उठाया वो एक का हो, एक का कितने एक और total कितने चार है, ठीक है, और फिर queen हो, दूसरा B, तो probability बी, queen है ही नहीं, तो 0, सौन्जाया, वह लो, के लिए निया तक, चलो, बस तीन घंटे होने वाले अपने, अभी break मिलेगा आप लोग को, फिर खाना खा लेना आराम से, ठीक है, अभी आगे चलते प्राबट से, next, 12 defective pens are accidentally mixed with 132 good ones, तो good कितने pen है, 12 defective good कितने है, 132, defective कितने है, 12, total कितने हो है, 144, it is not possible to look at a pen and tell whether it is defective or not, determine the probability that the pen taken is a good one, तो probability बताने good होने की, 132 upon a 144, तो 12 से गार सकते, 12 एलेंजा, 12 एलेंजा, 11 एलेंजा, 11 upon 12, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम, ठीक है, ठीक है, अहां, सुनो जाहन से, a lot of 20 bulb contains 4 defective ones, 20 में 4 include हैं, ध्यान रखना, तो good कितने हो गए, 16, और defective कितने हो गए, 4 हो गए, ठीक है, 1 bulb is drawn, what is the probability that is defective, तो probability बताने है, defective होने की, तो 4 upon way, 50, sorry 20, 1 upon 5 निकल के आ रहे हैं, ठीक हैं, पहला, suppose the bulb drawn is not defective, माल लो, जो हमारे पास, माल लो, जो हमारे पास, जो bulb निकाला था, वो defective नहीं है, बल्लो गुड था, गुड वाला है, और replace कर दिया, तो अब second case में 15 गुड बचे, और defective तो चाहरी हैं, probability बताने है, not defective की, तो probability बताने है, not defective ही, तो 15 upon way, 19, ठीक है, next, ओके, असान सा कुछन है, ज्यान सुनेगे, break मिलेगा, बस खतम होने वाला है, बस खतम होने वाला है, probability के बाद break मिल जाएगा, ठीक है, class ताब बेसे रखना, शाम को, ठीक है, तुनो, अब box contain 90 dicks, और number लिख दे 90 पे, if one dicks is drawn at random probability बताओ, we are two digit number, तो probability first, अब देखो द्यान से, total नभ्य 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 है, नभ्य में से, 1, 2, 3, 4, 9 तक बन डिजित होते हैं, तो two digit वाले 81 होंगे, two digit वाले 81 होंगे, 81 upon way, total 90 है, 9 जा 81, 9 ते जा 90, तो 9 upon way, 10 निकल के आगे, perfect square बताना है, perfect square बताना है, तो एक, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, नो भी क्या सी, इन सबका square, तो लाई करेगा ना, समझे, मैंने कैसे निकाल रहोंगे, 9 नजे 81 तक जाएगा ना, ठीक है, तो 9 ही होंगे, तो 9 upon way, 90, 1 upon 10 निकल के आगे है, 5 से divisible होता हो, 5 से divisible होता हो, तो 50 तक तो 10 हो गए, ठीक है, और 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 2, 4, 6, 8, 10, 18, 1 upon 5 is the right time, ठीक है, डिस्क ना, डिस्क, हाँ, डिस्क, डिस्क, अरे, खाना, मुझे भी खाना यार, हाँ, चलो, आगे चलते हैं, अचाइल्ट है दर डाई, वो 6 फेस आर दिस, प्रोयल्टी बतानिये, ए पे गिरे, तो प्रोयल्टी ओफ ए, कितना आएगा, 2 upon 6, 1 upon 3, डी पे गिरे, 1 upon 6, टाइम विश्क निकल ना आगे बढ़ जाओ, ठीक है, ये खतम हो जाए, फिर ब्रेक रित से, क्योंकि न मेरे माइक में चार्ज खतम हो जाएगा, तब मैं दूसरा चार्ज लूँँगा, ठीक है, दूसरा माइक ले लूँँगा, इसलिए होने वाला, टैंशन मतलो, ठीक है, एक लॉट में 140 बॉल पैन है बीस डिफेक्टिव है तो गुड कितने हुए 124 गुड है और डिफेक्टिव कितने 20 है वो तभी खरीदेगी जब साही हो नहीं जब गलत हो मलब बेकार हो ठीक है प्रोल्ड फस्ट वन 24 अपॉन पे सितना 144 काड़ चार टीया बारा चार कम चार टीया बारा चार्ची चौविस टेक्ड है कट गए नहीं कट गए नौट बाए तो 20 अपॉन फ़र्टीफो तो फॉर फाइव जा 5 अपॉन थर्टिश्ट निकल के आंसर आए ठीक है नेक्स्ट, लास्ट, सेकंड लास्ट, थर्ड लास्ट, अगेम कंदिस्ट अफ टॉस्टिंग और वन रुपी कोईन थी ताइम्स और नोटिंग इस आउट्सक्म, तीन बार उच्छाल रहें, तो क्या आएगा, तो तो, आठ आउटकोम आएंगे, चार बार हैड लिखो, और टेल, फिर दो बर हैड, दो बार टेल, दो बर हैड, दो बार टेल, फिर एक बार हैड, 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 एक बा पर एट जो की आगया 3 upon 4 3 upon 4 निकल के आगे चुक है next a dice is thrown twice what is the probability five will come either time five will come at least once ये बहुत important है ज्यान सुनना ये काफी important question है ज्यान सुनेंगे बहुत important है सुनो द्यान से पाच will not come either time पाच पाच ना आए किसी समय ना आए ते बहुत द्यान सुनना से 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 ठेक है और 5 1 5 2 5 3 5 4 और 5 6 ठेक है ये नहीं हो अच्छे एक दो तीन चार 5 6 7 8 9 10 11 तो 36 में से 11 मैनस कर दो तो 25 निकल के आँगी तो प्रोयल्टी फर्स कितना हो गया 25 अपाउन पे 36 निकल के आँगिया ठीक है सही है तक मैं आउन से चेकल कर रहा है कर रहा है कर रहा है तो 25 अपाउन पे बिल्कुल सही है ठीक है अब इन सम में पाउंच एक बार जरूर आ रहा है तो टोटल ग्यारा है तो प्रोयल्टी सेंड कितना आ जाएगा दो एक बिल्कुल सही है या तो और नमर आजन की प्रोयल्टी जो है वो कितनी है त्वी अपाउन पे 6 है जो कि आपका वन अपॉन टू हो जाता है विल्कुल विल्कुल साही है विल्कुल साही है तो यहाँ पर हम लोगों ने कौन में चेप्टर कर लिये बताओ मुझे वन कर लिया टू कर लिया त्वी कर लिया और हमने एट कर लिया और हमने फिफ्टीन कर लिया तो पाँछ चैप्टर हमने काफी अच्छे से वो कर लिया है इसके बाद यह करेंगे यह though ना के आप थाटी मिन्ट का भरेक है तो थर्टी मिनिट का ब्रेक दे रहे हैं हम लोग अभी टाइम कितना हो रहा है अभी time कितना रुआ रुझा रुझा ऊभी टाइम हो रहा है 22 दस बच के 13 मिन्ट तो दस बच के i 15 थे पंदरा माझत तलो 10 45 पर मिलते बाइस है तो फोन को चार्ज वेर कर लो तो थर्टी मिनिट का ब्रेक है तो मिलते है ब्रेक के बार में त चार्ज पर लगा लूँ तो तो टाइमर डिके फिरे उसको तो टाइमर मुटर दिए अभी पेसा टाइमर है कि रिंग वेस्ट टाइम इस अब वे कैसा टाइम बता रहे हैं बाइस चौधा कि फॉर्टिफाइफ कि अच्छाब कि अच्छाब कि अच्छाब कि अच्छाब झाल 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 तो आप मेरे ख्याल से हम आड़िबल हैं ज़स्ट आप चेक किया जाएं ज़स्ट आप चेक किया जाएं अब ठीक है क्या आप आप आड़िबल है आप आड़िबल है क्या आप आड़िबल चेक करो वी फास्ट हाँ जी आप आड़िबल है ठीक है आप ठीक है अब ठीक हैं ठीक है चलो क्या बड़ा तो जल्दी से लिख दो चार्ट पे एक बार रेडी सेडी ओकी सरो डन है अरे जोल्दी बोलो ठीक है परफेक्ट है ठीक है तो अब सब ध्यान दो बिटा यह आपके पास सरकल है यह आपके सरकल है बोलो है बिटा ठीक है और इस सरकल में आपकी पास ये आपका radius है सबसे पहले तो आपका basic formula है चाट पे अला काट तो थोड़ा सा अला काट तो फिर चाट पे आपका जाओ ठीक है हाँ ये सब का सब ज्यान दो अगर मालो बिटा मुझे area निकालना हो तो क्या करेंगे आपका pi r का square है और साथ में आपका circumference निकालना है तो two pi r हो जाएगा पहले मैं basic की बात करूँ अब बेसिक से लेके ले करवांस है अब बाकी के जितने भी chapter से बिटा वो सब मैं करवाने वाला हो ठीक है और करते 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 हम पहुंचेंगे तो around ये तीन बाद दो से तीन बज़े तक का session हो जाएगा ठीक है जो अरे बिटा मैं class कर रहूं ना चलो डन अपका बिटा बेरोजगारी तो ऐसी होती हमारी ठीक है येस परफेक्ट ना अरे हलागाटो ठीक है चलो कि आजो येस बहुत शांदर हाँ बहुत शांदर का चलो कि अब मेरे ख्याल से सभी को आया चलो कि ओके आपके पास क्या हो जाएगा आपके पास यहां पर यह बोलो कि है यह आपका एक हो जाएगा सेक्टर यह सेक्टर हो जाएगा और सेक्टर के बाद आपके पास हो जाएगा हंजी यह बोलो कि आपका यह माइनर सेक्टर है और यह वाला आपका मेजर सेक्टर हो जाएगा तो अचो चालो क्या ओकी चालो कब है तो तरक ये अब दाव तेकियां में आपकबेंिते कर दो कि कर दो के लगते ना भूले बटके यहां पॉस्कियों में कलती है कोई बात करते हैं तो सबसे पहला कोशन मारे पास कह यह वीड वाला कोशन अब मुझे पता तुम समय खाना वान अठाली होगा प्रॉपर मैंने वह अच्छा भरपेड खालिया मौज कर लिए होगी अब जल्दी से हम चैपट 12 लिप्ता आते हैं बड़ा बड़ा काम हो जाएगा और फिट कैवेल ओसका striking डायमींटर 80 सेंटी में एक कार है उसके व्यल का डायमेटर कितना देना है ए्टी सेंटी मितर ऎसका रिडियंस उगा वह गूंफ और 2 सेंटी मीटर होगा अभस सेंटी मीटर है इसको मीटर में अकर डेते हैं जोकि हम ऐन रदेगा 40ND पर 100 अब मीटर में हो जाएगा बोलो हाँ यह खतम तो 0.4 तो 0.4 मीटर जो है आपका रेडियस निकल के आज जाए रहा ठीक है आज तक है ओके हाव मैनी कंप्लीट रेवोलूशन डज इच विल मेक इन 10 चीप इन 10 टैम लिख लो पड़ाबर से लिख की चल रहते तो जो जो फस्पीड अपने पास है वह दे रखा है 66 क्लमेटर पहर हम दोगर्वाणन काम करते हैं तो इस GB 1 रहा मिंड हो खें हैं तो इसे काट हूग तो इसे काटोगे 11100 तो रपस आएगा 1100 मीतर पर मिनिट यह हमारी स्पीड निकल क्या दाए अगर मैं तुम्हें कॉंसेट की बात करूं मैंने तुम सभी को मैंने तुम सभी को कॉंसेट के बारे में बताया हुआ था क्या बताया था कॉंसेट कैसा हिसाब किताब होना यह इस लोग को यह होता है एन मंटीप्लाइब टू पाई आर जो है वो डिस्टेंस के बराबर हो जाता है तो हमने क्या करना पहले डिस्टेंस निकालना अब डिस्टेंस कैसे निकाले हमें टाइम भी पता है स्पीड भी पता है तो अगर डिस्टेंस की बात करें तो कितना है स्प कितना मीटर में डिस्टेंस निकल के आ गया अब आप इंडू निकल के आ गया तो एन कितना गाएगा सेवन मंटिप्लाइब वन वन एक दो तीन अपॉन पे टू मंटिप्लाइब ट्वैंटी टू मंटिप्लाइब जीरो पॉइंट फॉर निकल के आ जाएगा ठीक है तो आंसर आप समने बताई दिये यह हमें ध्यान में रखना है कि युए ऐन मंटिप्लाइब टू पाइय आर जो है वह डिस्तन्ज के वरावर होता है तो यह वैलिफू पुट करके रखनी है ठिक है मुश्किल कुछ नहीं होता है डिस्तन्स निकालना होता है अब कई बर डियर्टेसंद से ग्यारा किलोमेटर तो बते न ही रिवलुशन होंगे तो डिर्के दिस्टेंस पूट करोगे और अगर अगर दिस्टेंस ना दे के अगर आपको स्पीड और टाइम दे रख है तो वहां से आप डिस्टेंस निकाल जोगे ठीक है कि लिए तो अनुचरू टिक है औरा है example of g vacation है, find the area of segment A, Y, B, तो हमें जो area, यह आपका example of g znaj, यह हमें निकाला है, यह कितना area होगा, यह हमें निकाला है, simple है क्या करेंगे, बोलो, sector में से triangle का area, minus कर देंगे, क्या करेंगे, पूरे sector में से triangle का area, हम लोग minus कर रहे होंगे, रिया को यह कोइगा अन मुझे पता है कुछ बच् warfare क्या सहर अरे सर यह तो बड़ा असान सेक्टर मैं से घट्लता है तुम करके बता हो तो रिखना न क्या यूरत का अगा इस改格 नीकाल के बता हो ट्राइंगल का area of sector minus में area of triangle sector का area आसान है कैसे आसान है theta upon 360 into pi ईरका आपرج है अब triangle का area कैसे निकाले सारगा सारा खेल यही पर है triangle का area कहां से निकाले कैसे निकाले तो आगे है सम्मिल के प्लिट triangle का area निकालते है तो मैं triangle को भाहर ले लू चलो मैं ट्राइंगल को लेदा इस्तर से यह मैं ट्राइंगल को ले इस्तर से तो यह पूरा 120 है तो यह आपका 60 आदेगा सुनते लेना यह 21 है और यह आपका A हो गया इसको D नाम देते और यह आपका O हो गया और यह आपका B निकल क्या होगा अब area of triangle होगा half into base into height तो half into base कितना होगे आपका AB और height कितना होगे आपका OD तो हमें AB और OD निकलना पड़ेगा हमें AB और OD निकलना पड़ेगा अब यहाँ पर चैप्टर नमर 9 का इस्तमाल करेंगे application of trigonometry वहाँ से निकालेंगे तो इस triangle के गर बात करूँ में ठीके तो हमें यह वाला angle दे रखा है तो angle के यह आपका क्या हो गया यह आपका base हो गया angle के सामने perpendicular हो गया यह आपका hypotenuse हो गया तो base निकालना है hypotenuse दे रखा है तो हम बोलेंगे OD upon पे base upon hypotenuse OA कितना है Olá बेस अबनाए पकास कॉस्स टीखण फिखर दिग्री है तो OD कितना बता ओव ओडी हमें नहीं पता ओ यह कितना है लोटन तो ऊटे मने क्या कर लेना है हमने एक साथे लेन कर लेन rd तो फां पेटैने इस साइन होता है तो साइन कितना है निकालने और एयों कितना है पर टफटीवन और Hapo2 होता है है को सिंसे तो रूट थ्री अपॉंट निकल के आगए ठीक है तो एक इतना आ गया AD तो 21 root 3 upon 2 निकल के आ गया AD कितना आ गया 21 root 3 upon 2 निकल के आ गया AD इसका डबल करेंगे पूरा A भी निकल के आएगा तो A भी कितना हो गया 21 root 3 हो गया तो A भी कितना हो गया 21 root 3 तो सारी information मिल गई है हमें अभी सो अटाओ सारी की सारी इंफोर्मेशन मिल गई है इसको फटावट से अटाओ तो सब्सक्राइब कितना है बेस आपका ए बी ट्वपय रूट रूट स्री इंटू हाइट कितना ओडी इस तरीके से ठीटा कितना है 120 अपॉन 360 पाई आरका स्पर पाई की तत्थ 21 संग आरका स्पर 441 माइनस 441 रूट 3 अपॉन बेट विए 4 टिक है ये 1 अपॉन 3 हो गया टिक है तो 441 कॉमन कर लो तो 22 अपॉन 21 माइनस रूट 3 अपॉन 4 कुछ इस तरीके यहां से छोड़ सकते हो कुछ इस तरीके का आंसर छोड़ सकते हो ठीक है कुछ इस तरीके का आंसर छोड़ सकते हो ठीक है क्लिर सभी को कुछ इस तरीके का आंसर आप लोग आराम छोड़ सकते हो यह एक्जाम्पल का है मैं चेक कर लो रूट जो आंसर तूट गया ठीक है हाँ का है को से आंसर रूट ज़िए कि यहां पर सारे बच्चे इसलिए छोड सकते है यहां पर चोड़ा जा सकता है आब आप करते हैं इसके कुछ आने सांद यां के आगे saben the area of a sector of a circle with रेडियाई 6 if angle of sector is 60 degree अगर आपका theta जो है वो 60 degree दे रखा है और आपका radius 6 cm है तो area of sector निकालना है क्या होता बोलो area of sector जो होता है वो होता है ठीटा पॉन 360 इंटू πाई र का स्क्वर होता है ठीटा कितना है 60 है तो 60 अपॉन पर 360 इंटू पाई र का स्क्वर 22 बटा स्क्वर इंटू आर का स्क्वर आर कितना 6 है तो 6 मंटिप्ला पर 6 निकल के आ गया ठीक है यह 6 आ गया 6 से 6 खतम हो गया तो 132 अपॉन पर 7 cm का स्क्वर आपका area of sector निकल के आ जाएगा ठीक है बहुत ही सिंपल है 12.3 नहीं आ रहा नहीं है डिलीट है दे लेंद्थ ऑफ मिनिट हैंड अपक्लॉक इस फार्टीन सेंटिमेचर फाइंद स्वेप्ट यह काफी इंपॉर्टन है बहुत इंपॉर्टन कोशन है बहुत बहुत इंपॉर्टन कोशन है वह पूच जाएंगे लेकिन अब हमारे पास क्या घड़ी है घड़ी की आपको बता मिनिट की सुई जो है वह स्टरकल को टच कर दी होती है तो यह रेडियस है आपको और कुछ नहीं है तो रेडियस हमें 14 सेंटिमेटर दे रखे है समझो ऐसे देखो तो मालो यह बारा पर है ठीक है बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दर्स ग्यारा ठीक है तो मिनिट इस यहां पर है भी मालो पांच मिनिट बाद तो पांच मिनिट बाद यह कहां जागी एक प्याद आगी हां या ना एक प्याद आगी तो पांच मिनिट में कितना एरिया स्वेट किया तो इस सेक्टर का हमें एरिया निकालना है इस सेक्टर का हमें एरिया निकालना है ज्यांस होना ठीक है 60 मिनिट में ये पूरा चक्र काचती ए 360 डिगरी बनाएगी तो एक मिनिट में कितना एंगल बनाती है 360 भटेबट 60, 6 डिगरी का एंगल बनाती है पाँच मिनिट स्वाइब की यह है तो कितना एंगल रोधर निकल के आगया थीटा पॉन एंड पर पाई आरका स्कोर थाओनaking आपा आरका सफ्कोर अब थीटा कितना यह साथ जौनीच being थाड़ एका स्कूर थापव लॉक कितने। लॉक्त सत उत खेड़े डोंपर अनडे की सब्सक्राइब तह एद खतम यह सबgua नकल के आधिक expert टो 154 अपन पर 3 आपका अंसर निकल के बिल्कुल सही है जिन बच्चों ने 154 अपन 3 बोला बिल्कुल सही आंसर दिया है उन लोगों ठीक है चल अब हम चलते next question 3 यह आपके skin के ओपर inner circle radius ती रहे है 21 और angle दे रहे है तिक्ष डिग्री length of arc क्या होगा area of sector क्या होगा और area of segment क्या क्या बनेगा ठीक है यह हमें तीने question बताने और इन तीनों से काफी अच्छा जो है आपका revise भी यहां पर बन जागा ठीक है चल लेंथ of arc की बात करते है पहले लेंथ of arc क्या होता है तो लेंथ of an r का formula क्या होता सब बता होगी वह होता है ठीटा अपॉन 360 इंटू पाई r यह होता है ठीटा कितना है 60 upon 360 टू पाई r कितना है आर कितना है 21 तो यह खतम हो गया छह बार में दो तिया च्छे तीन सत्ते 27 साथ खतम 22 सेंटीमीटर निकल के आगे बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है एरिया उफ सेक्टर पूछ रहे है तो एरिया और सेक्टर का जो फॉर्मला होता है वो क्या होता है ठीटा पॉन 360 पाई r का स्वेर ऐसे करना कोच नो पूना इतने शिद्धत चे यह नहीं कि सार सेक्टर निकाले सेग्मेंट निकालना आता तो ना ना करो ताकि दुवारा एंचियाटी ना देखना पड़े कल को यह नहीं कि सर एंचियाट यह च्छे आगे है तो तीन दूनी च्छे तीन सत्ते एक्टिस ठीक है दो से कटो ग्यारा बार में इससे खतम 21 21-22 23 231 सेंटिमेटर का स्क्वेर यास बिल्कुल सही है 231 सेंटिमेटर का स्क्वेर निकलके आगे ठीक है नेक्स थर्ड हमारे पास क्या रहा है एरिया उफ कि एरिया अव सेक्टर अब है कि माइनस में एरिया ओफ ट्रैंग्ल सेक्टर का एलेज तो आगे ट्राइनग्ल कैसा होगा अगर हमारा पर दियंटर में 60 डिगर एंग्ल बनता कोड के दौररा सांट डिगरी का एंगल तो आपको नए ये भी साथ होता है ये भी साथ होता है तो आपको यह Official होता है होता है उसका होता है साथ कितना रेडिएस्ट थ्वेंटिवन ना तोiosis 4 4 1 कि तो डिला ये इंट्रीह आपका एइडिया निकल के आगे है बासन में आई एक्कूलेट येस जब भी आपका सेंटर बेर साथ डिगरी बनता है ये आपका इक्कूलेट ट्राइंगल होता है तो उसका एरिया होता है रूट थ्री अपॉन फॉर इंटू साइड कास पर साइड आपका 21 आगा ठीक है चलो अब हम चलते हैं अपर नेक्स आपको ट्रिग्नोमेट्री हाइट डिस्टेंस करके बेस और हाइट निकालना पड़ेगा जो मैंने पीछे करके बताए ठीक है ठीक है अच्छो यह आप खुश्य कर सकते हो या प्रक्टिस कर लेना इसको मात कर लेना अच्छे से यह इंपॉर्टन कोशन है याद देगो य नियुकर एक बारा शकार बज़ह तो मैं लास्द बार होना है तो इसको खुल के फिल को को यह पल वापस Top कर दो false हो रहा है भी 13 ऐसे करें सारे चैप्टर को मैं भी लिप्टाना है ठीक है यह मत सोचो यार अभी इतना बचा हुआ है यार इतना बचा हुआ है यार इतना बचा हुआ है यह बोलो यार एक और कर लिया मैंने मैंने एक और कर लिया मैंने एक और कर लिया मैंने एक और कर लिया यह तरीका सिर्थ सोच सकते ना यार इतना बच्चा है मैंने यार एक और कर लिया थे कौनसा बढ़िया बदा यार एक और बच्चा है यामने एक more कर लिया बता अब है बता वी कौण सबाड़ी मैं जल्दी बड़े कौन सा है कल का टाइम देखो अभी देखते हैं ठीक है मैंने एक और कर लिया बहुत बढ़िया तो एक और कर लिया वाला करना है ठीक है ऐसे करो चलो नेक चलते हैं जब भी मैं इसको देखता हूं न मैं को वह याद आता है दमाल पिचर का न वह जब मर जाता तो उसको आ जाता कि आपके पिताजी को यह तस्वीर बहुत पसंद थी और उन्होंने पैसे देखे बीज़ारों को और बच्चेंव में तो यह घुड़े के पेंटिंग है कहता है खाली होता कहता है अभी घास नहीं है है ना और घास से लागे तो घोड़ा क्या करेगा अब धीदरे घास भी घोड़ा भी आगा तो यह याद आता है तो वैसे करते हैं हम इसे कर सकता है राम से अहौर्ट इस टाइट टू पैग एट वन कॉर्ण ऑफ़ स्क्वेड शेफ शायद वैफ पंदरा मीटर लॉंग बड़ा मीटर इस तारीके से और इसको ए रस्जी से और अलच वेश्जु आउच मीटर की है मतला आपके पास ये यह कोडरेंट में आपका पांच्छ मीट रेडिया रखाए find the area of the part grace can grace by horse grace कर सकता है पहला कोश्शन the area of the part of field in which horse can grace पहला वाला कितना हैगा तो area okay part of field in which horse can grace in which horse can grace क्या होगा उता हूँ theta upon 360 into pi r का square theta कितना है 90 upon 360 pi कितना लेना 3.14 into r का square 5 multiply 5 nical क्या आगा ठेक है साहिए यह आपकर कितना हो गया 1 upon 4 हो गया ना साहिए तो तो तुझे कितना हो गया 3.14 into 25 upon 4 तो कितना आता नाइंटी पॉइंट सम्धिंग आता है एक वाटा मैं इसको लिप्टाल दोहरा हर से हरी हरी तो कितना है तो कितना है तो कितना है आपकर फिंग आपकर आपकर है उतना खा के फिर ये चिलान लग गया तो इसके मालिक ने क्या करा रसी को वहाँ से बढ़ा के 10 मिटर कर दी पहले जो रसी पहले जो रसी इसकी कितने दी 5 मिटर की थी वो बढ़ा के इसने अब 10 मिटर कर दी तो कितना पहले के मुकाबले कितना इसका एरिय बढ़ गया तो यह निक्री nós इंडाãy ग्रेजिक एरिया यह तौफ थाही लेकिन के कितना इसको स्कूप कर दूफ थो आप यह जो पार्थ है यह किते न एक्स्ट्रा हो गया दे निकलना तो बड़े वाले सेक्टर में ंख से चोटे accepted Music को सबस्ताइब तो आइए पहले बड़ा सेक्टर निकालते हैं तो इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग एरिया इंक्रीजिंग एरिया क्या होता हो वो होगा बड़े वाले सेक्टर में से ठीक है तो थीटा पॉण क्यों को टीट मिणस वन नाइन पॉण इस चार से गाटो कैसे कटेंगे कि अचार तत्ते आर्चों बत्तिस 47 जब 28 बज़ा 3 48 जब 32 0.5-19.625 जोगी फाइल आंसर होगा 78.5 माइनस में 1.9.625 58. 58.875 58.875 जब जलते हैं नेक्स कोशन अब बूच यह बूच क्या होता है अब बूच इसमेड विद सिल्वर वायर इन फॉर्म ऑफ सरकल यह बूच है सकल का यह हमें सिल्वर वायर से मिलके बना हुआ सिल्वर की पतली वायर में पास है उससे बनाएगे इसको तो वायर को आज़े पोल्ड किया गया सारा काम किया गया डामेटर दे रहा है 35 mm वायर इस अब वायर यूज़ इन मेकिं 5 डामेटर विच डिवाइद तो बाद में पहले तो सिल्वर वायर से एक सरकल बनाया फिर 10 एक दो 3 4 5 पाँच डामेटर और लगाए टोटल लेंथ कितना इस्तमाल हुआ सिल्वर का बहुत असान कोशन है कितना हुआ टो लेंथ तो पहले तो इसे नहीं यह बनाया टू पाई यार तो टोटल लेंथ तो टोटल लेंथ क्या होगा बोलो तो पहले दो 2 pi r होगा और plus में 5 diameter तो वाइस बटा साथ इंटो रीडिस कितना है 35 है ना तो 35 अपॉन में 2 प्लस में 5 इंटो डामेटर डामेटर कितना है 35 तो 7, 35, 1,10 तो 5, 25, 5, 15, 12, 17 285 mm तो 285 mm जो है येस सबका साहिए अरे पड़ावट से करो pdf देदेगी class end होने के बाद pdf मिलेगी आपको 285 mm का answer निकल के आगे है 285 mm next part देखें इसका next part next part में क्या कहे रहा वो देखते हैं next में क्या बोला एरिया ओफ एज सेक्टर एज सेक्टर का एरिया निकाला सेक्टर का में एरिया निकाला है तो एक एंगल मालो ठीटा है एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नौ दस दस थीटा हमार पास है तो दस थीटा मिलके इसका एक एक कर निकालना है निकाल थे पटावर से तो एरिया आ गया थीटा पॉन इक स्क्वेर तो थीटा 36 आ गया अपॉन unnecessary फी बाइस वटा साथ हो गया इंटो आरका स्वुक्वेर नहीं कितना है झ्ला है treat आपाउन का इंटो इंटो 35 अपॉन रिकल किया है थिक है गीवर काटा पिटी या जल्दी कर क्षू कि दस आ गया 7-5 जा ठीक है और 5-2 जा ठीक है कितना आ गया 2-11 पाच आठ तेन में पर चार पी 85 अपॉर मिलिमेटर का स्वेर ठीक है है हाँ लेट मी चेक दा आंसर कि आंसर में कोद दिखनी रहा पर तुम लोग समझदार हो हां सही है और प्रूटी के पैसे निकल गया यार कि किसी का सूपर चैट में हो गया थेक है मुझे नहीं पता किसका सूपर चैट था यह रहा बेंग गया हार्दिक खंडेल वाल थैंक्यू सो मच पर सूपर चैट हार्दिक जैसे बच्चु जी वैसे प्रूटी पी पाते हैं थैंक्यू सो मच चलो कि दो किसी भी नंबर को न अगर 11 से मेंटपलाय करना हो तो कैसे करते हैं तुन देन से यह यह लिखो इसके बीच में गुशेड दो इनका सम था तीन वैसा को वैसी पांच वैसा को वैसी बीच में इन दोनों का सम आदेगा चलो नेक्स्ट एन अम्रेला है आठ हड्डिया विच आर इक्वली स्पेस्ट इतना एजुमिंग अम्रेला टूबी चप्टा हुआ सर्कल ऑफ रेडियस 45 फाइंड अ एरिया बिट्विन टू कॉंजिकुटु रिव तो दो कॉंजिकुटु लगाता है रिव के चे एरिया हमगं बढ़ी तोमाली यांपाख यह तो एक दो तीन चार पांच है साथ आठ एक धीटा मिलके तीन सो शायर दिगर लेते हैं तो ठीटा कितना आ गया तिन सो साट बटे पर आठ निकलके आ गया तो ऑट चुख बतीस 8 545 । थेकर हाँ कि Har sure multiple multiple 무arあ आ है तो एरिया कितना होगा वह आगे थीटा पॉन 360 इंटू पाई आरेका स्कुर्ड टेके तो 45 अपॉन 360 पाई कितना लेना बाई स्वड़ा साथ ना इंटू आरेका स्कुर्ड आर कितना विड़ा आर कितना है 45 चलो काटे 950 45 940 तो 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 पांच अट्टे चालेग्श ठीके आठ घज़ तो दो चौके आठ दो ग्यारा ठीके देखो 25 को प्रिक कैसी होती देखो चार के बाद क्या आता है पांच आता तो 11 मंडी प्लैबे 5, 5, 25 हो गया चार के बाद 20 सा था 4 मंजह 20 आपने फोर तो 2025 2025 57322 तो 22375 अपने 28 एक्जाम में नीट रही है कि डेसिमल आने की एक्जाम में करने की नीट रही है तक है कि नाइंटी होगा का नाइंटी होगा तक है 22 275 एहां सही तो है सही तो 22 275 है साही है स데 गलत निए भाई गलत निए थी सही है सही गलत निए अरे गलत नहीं है तुम पता नहीं क्या देख रहे हूं चलो भाई सूपब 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 हमने चैप्टर 11 भी अच्छे कासर रिवाज कर लिए अब बारी अब बारी अब बारी अब बारी जो है वहारी अरे सही तो है सही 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 अरे दो रिव का मतलब यह थोड़ी है कि हां तुम यह क्या तुद्र मनोगे दो रिव के बीच में दो लगाता रिव के बीच में ये निकालना है एक ही एक ही पशली की बात की जा रही बाई दो का गिन रहे हो धो फॉर्टीफाइपी आएगा समझे थेंक यू थेंक यू शान वी नांक पळ थेंक वरिश थेंक यू सो मजश थेंक्यू सो मच टैंक यू सू मच ट्वटिवाट दूपिस तो परचेट चलो अब बात करते हैं surface area and volume की बात करते हैं फटावट से तो जल्दी से सारे प्यारे बैर बच्चे पूश्च वगेरा जो मार रहा है मार लो तेक है उसके बाद फिर हम लोग इसको start करते हैं अब हमने कौनमर्य चैप्टर कर लिए याद दिलावमे को पड़ा बढ़ते हैं तो बात करते हैं अगर यह चैप्टर हो जाएगा सरफेस एरियन वॉल्यूम हो जाएगा इसके बाद अनुद चैप्टर 10 कर लेंगे तो बड़े बड़े चैप्टर अल्मोस्ट हो गए फिर छोड़ा 4 छोटा साथ 5 असान लगता है 7 भी ठीक है 6 हमारा रह जाएगा ठेक है इसको स्टार्ट करते है पहला कोशन अमरपस क्या कह रहा है तो क्यूब्स एच ओफ वॉल्यूम 64 स्टैंटी मिटर क्यूब आर जॉइंट बहुत ही फिमस कोशन आपको पता है यह कोशन आपके इजाम में आदेगो अगर किसी बच्चे को नींद आ रही हो अगर किसी बच्चे को नींद आ जाए तो वो आराम से सो सकता है कल आराम से 2H में देख ले ना मैं यह नहीं चाहता सर 100MCU करें या NCRT करें को बता दो अरे भारत बेटा पहले NCRT करो 100MCU जो MCQ वाली बात है पहले रिविजन तो कर लो अच्छे से तो NCRT कोशन हो जाएंगे तो MCQ तो हम करेंगे ना अभी MCO थो ना करा रहा हूं मैं MCO करा हूंँआ ट्रिक्स भी बता हूंँआ पर अभी समय के साथ आज नहीं आज के वह एंच्छे अच्छे अच्छे चौड़ तो दो क्यूब हैं जिसका आज वॉल्यूम सिक्छी फोर है तो दो क्यूब है मालो एक क्यूब अपने पास यह एगा एक क्यूब यह है ओर एक और क्यूब यह ए रहा दोनों को जोड़न जा वह। बहुत फिमस कोशन है त नहीं इस का बॉल्यूम भी सिक्छी फोर है तो A cube, volume होता है, A cube 64 हो गया A कितना आ गया, cube root of 64 तो A आपका 4 निकल के आ देगा A कितना आ गया, 4 निकल के A 4, A 4, height 4, breath सब कुछ पूरपूर हो गया जो Qoid बन रहा है, जो दोड़ने से सर आप unacademy पर बिके नहीं, ये बहुत अच्छी बात है पैसे के बिचे जोइन कर गया, जो देखो जान से, ठीक है सुनो, तो Qboard बन गया, तो क्या आएगा समस्रिया, तो सर्फिस एरिया दो ऐसा नहीं होता कि टीचर बिग जाते हैं या सब की financial condition होती है, हर कोई चाहता है income करें और सब की घर की अलग-अलग financial condition होते हैं कि मतलब financial condition ठीक नहीं है, तो जोइन के तो उसमें बुरा क्या है कर सकते हैं, कोई दिक्कात नहीं है, ठीक है सर्फिसरे क्या होगा, तो होगा 2 इंटू LB, प्लस BH, प्लस HL LB, बताव बही, अब length क्या होगा, ये 4 और ये 4 हैं तो टू मंटी प्ला भाए, बत 64 प्लस में 16 अब तो टू मंटी प्ला भाए 80 जोके आगे 160, 160 cm स्क्वेर, 160 cm स्क्वेर निकल के आगे हैं, बास में मैं इसन्गे तिक है 160 cm स्क्वेर आंसर निकल के आगे हैं, हान को सबका ये answer आया है चेके हैं सही है चलो सबका सज्ञान चरह है सबका 160 है बहुत बढ़िया थाइंक्यू निकेटा थाइंक्यू सो मच्छ चलो next a vessel is in the form of hollow hemisphere mounted by a homos cylinder तुम्हार पास क्या है एक hemisphere है इस तरह के का और इसको slender है इस तरह के सब्सक्राइब तो यह 7 हो गया और यह आपका 7 हो गया टोटल हाइट थर्टीन है अगर टोटल हाइट थर्टीन है तो थर्टीन में से सेवन गया इस सेंटिमेटर निकलके आ गया प्लस काउट सर्फेस एरिया ओफ ता बैसल क्या निकालना में जैश्री राम मिटा जैश्री राम तो इनर सर्फेस एरिया इनर कितना आएगा तो फूँ आएगा है कि काउट सर्फेस एरिया ओफ यह मिस्पेर काउट सर्फेस एरिया ओफ त्रिंडर कि हम इसपेर कैब तो पाई आर काउट ट्वर निकलके आ गया बाइस पटा साथ इन तो रेडिस कितना सेवन दे रख है रेडिस सेवन और हाइड कितनी है शिक्स है इसे खत्म 44 मंटी फ्लाइब थर्टीन तेरा चुक बावन 572 यही आ रहा है 572 यह आएगा कोन लिख दिया था यही आ रहा है 572 करो बेटा मंजू कर सकते 572 यह 572 इस तरा राइट आंसर तो 572 इस तरा राइट आंसर जितनी तरिफिजा आप लोगे तो नहीं कम अब चलते नेक्स वर्जन 3 क्या कह रहा है जाना सुनें अग क्यूब वर्डिकल क्यूबिकल बॉक्स इस सर्मांट वा हमिस्पेर तो एक तो इसमें मज़ा आज आज इंजॉए करो लाइफ को यार वोकी सेवन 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 सब सेवन ठीक है इसके उपर हमिस्पे रखा हुए कि इस तरह यह ठीक है कि बडी डियाग्राम ना ठीक है तो अब है पहले कहते में दना मैंने घ्रेति अज़िक है डियामेटर तो तो इसदेडे कर रहा हूं तो पहले वहं घ्रेटेस्ट डियामेटर जो है वह आपका सेवन सेंटेमेटर हो सकते हैं कि पाइंड़ सर्फेस एरिया ऑफ दा सॉलिड अब इची ध्यान रखना यह एरिया धग गया यह वाला जो एरिया है वह धग चुका है हुई है यह क्या अपने पास इसके वह कटो रखी हुई है तो यह एट रग गया ना तो यह मैंस करना पड़ेगा जान सुनना तो सब्सक्राइब क्या होगा है अब चाहिए कटोरी उपर रखी हो काट के निकाला गया हो से फॉर्मॉला लगता है क्या लगता है सर्फेस एरिया ऑफ क्यूब ले लिया जब मैंने क्यूब का पूरा लिया तो सब कवर होगया लेकिन उपर तो कटोरी है यह पार धुडग गया तो कटोर के जो अग्रिया क्यूब का अगर के होता है और 1 आप कितने अपने स्क्काई एक प्लस में पाई आर का स्क्वर निकल कर आ गया एक इतना 7 है 7 का स्क्वेर प्लस पाई 22 पटा 7 अटो आर का स्क्वेर आर कितना अपने पाइस भाई 7 अपॉन 2 तो 7 अपॉन 2 मंडी प्लस 7 अपॉन 2 सब्सक्राइब एक प्लस में इससे खतम हो गया यह 11 आ गया तो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब निकल के आ गया तो सिक्स नाइन जा फिफ्टी फॉन ठीक है चैट चौबिस 29 प्लस में दो तिया च्छे बचाइक टूइड इसस्टीन पॉन फाइफ ट जो कि आ गया आच चर बारा पॉइंट पाँच ट बारा और एक टेरा थीख टेर्क हैं दो रगतीं ठी थीट्री तू पॉन फाइफ यह आ रहा रहा थैं 332.5 आ रहा ना, बिल्कुल सही, मुस्का ने बिल्कुल सही आंसर दिया, प्रियांश ने बिल्कुल सही आंसर दिया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है, चलो, next question, next question, जिसको नींद आ रही है, वो जा सकता है, ठेक तुम्हें नीन दारी तो यह हो जाएगा अच्छे से इसलिए कह रहा हूं कि कर सकते हो बागी अगर सच में ऐसा लग रहा कि नहीं जो है सोना चाहिए आपको नीन बहुत जाद आ रही है तो सो सकते हो इत्ता भी स्ट्रेस मत लगाते है बोर्ड एक्जाम ही है सिर्फ बोर्ड एक्जाम है ठेक है चल्ड़ नेक्स एक टेंट है जो कि स्लेंटर के शेप का है और कॉनिकल टॉप है बस यह कि मैं तो करके सोमट ठीक है मैं तो कुछ भी हो जाए चाह तीन बज्जा चार बज्जा गला सूख जाए आवाज ना निकले पर यह होके रहेगा पर यह होके रहेगा एक है अटन है इस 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 यह शेप बज्ज़ शेंडर बाइक कॉनिकल टॉप if the height and diameter of the cylinder part, cylindrical part are 2.1 and 4 meter height and diameter, okay height is 2.1 and the diameter is radius 2, okay and the slant height or the top is 2.8, slant height is 2.8 meter find the area of canvas used for making the deck, कितना कपड़ा इस्तेमाल करेगा, ठेक है, तिम्पल है, area of canvas निकालते पहले, area of canvas, कितना आएगा, वो आएगा, curved surface area of cylinder, plus में curved surface एदाफ कोण, curved surface area of cylinder, प्लस में curved surface area of cone, यह होगा, बोलो हाँ, cylinder कितना होता है, cylinder होता अपने बस, 2 pi r h, प्लस में pi r l, तो pi r कौण कर लो, 2 h, plus में l निकल के आगया, pi कितना लेना, 22 बड़ा 7 into r, radius कितना है, radius 2 है, 2 h, 2 into height, height किसकी निकाल नहीं है, height किसकी निकाल नहीं है, cylinder की, 2.1 है, तो 4.2 हो गया, plus slant head कितना है, 2.8 है, तो आगे 22 upon 7 into 2 multiply, यह आपका 7 हो जाएगा, इससे खत्म, तो 44 meter का square, तो 44 meter का square जो है, इतना canvas, इतना कपड़ा जो आपका बन जागा, ठीक है, find the cost of canvas at the rate of 500 per meter square, rate निकाल दो, तो total cost कितना होगा, बोलो, तो 50 cm कर दो, 44 multiply 500, तो 5 हो के 20, 5 हो के 20, 21, 22, इतना हमारे पास, इतना, 22,000 का एक 10 बनेगा, 22,000 ठीक है, चलो, next question, next question, a wooden article was made by scooping out a hemisphere from each end of a solid cylinder, as shown in figure, if the height of the cylinder is 10 and the base radius is 3.5, total surface area क्या होगा, चाहां सोनेगे, अब simple सी बात है, यहां से भी hemisphere गया, यहां से भी hemisphere गया, तो पहले solid था, अगर दोनों बंध होते हैं, तो उपर का pi r square नीचे का pi r square और 2 pi r होता है, लेकिन नीचे के hemisphere है, उपर भी hemisphere है, तो इसका surface है कितना असान है, बोलो, surface के से निकाल होगे, तो हमने देखा surface area जो है, कितना होगा, तो अब surface area of cylinder, surface area of cylinder, ठीक है, और प्लस में, उपर से भी hemisphere दिख रहा है, नीचे से भी, तो प्लस में, 2 multiply by curved surface area of hemisphere, simple सी बात है, क्लेर साई बच्चो को, कल की class timing बता दूँँआ होँ है, cylinder कितना होदा, 2 pi r h, प्लस में, 2 multiply by, यह उदा 2 pi r square, तो 2 pi r h, प्लस फूर देखो, वैसे, कल की timing तो सुबह 8 बजी की थी, बट में को लगनी दा कि हम, सुबह 8 वे ले पाएंगे, ठीक है, तो 22 बटस साथ इंटो radius कितना है, radius कितना है हमारा, 35, 3.5, height 10 है ना, 2 r, r कर डबल 7, सब्सक्राइब, 75, 0.1, 22, मंटी प्लबर 17, 34, ठीक है, 374 सेंटिमेटर का स्कुई, यह आपका सरफे सेरे निकल के आते हैं, ठीक है, नेक्स्ट, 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 ओके 13.2 पर आ चुके है, धान सुनना, बहुत इंपॉर्ट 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 of inverted cone एक वैसल है जो कि inverted cone के form पे है ओके इव इट्स हाइट इस एट सेंटिमेटर इसका हाइट जो है वह आट सेंटिमेटर दे रिखा है और रेडियस और टॉप इस फाइट इस फिल्ट विट अब तुब दा ब्रिम एक दम उपड तक यह पानी से बरा हुआ है यहां तक पूरा पानी से यह भरा हुआ है ठीक है यहां तक यह पर बहुसार चोड़न लेड शॉट है इसका रेडियस आपको दे रखा है 0.5 सेंटिमेटर इसको इसको इसके अंदर डाल दे गया इसको इसको इसके अंदर डाल दे गया तो जब डाल तो थोड़ा पानी भार आ गया पूरा भरा होता तो थोड़ा सा पानी जो यह फ्लो करके कहरा बताओ कितने लेड शॉट हमने डाले होंगे कितना पानी भार आ है वन अपन फॉर्थ ऑफ दा वाटर फ्लोज आउट तो एक बड़ा चार्ब वन अपन फॉर्थ ऑफ दा करने के लिए उतना वॉल्यूम को पानी भार फैक किगा तो वॉल्यूम ओफ लेज शौट इस इकवर टू वॉल्यूम ओफ वडर फ्लोऊज आउट क्या वल्ला मैंने n multiply by वॉल्यूम है और वन लेज्ट शौट is equal to volume of water flows out volume of water यह बात सम्मिया आई नहीं आई बाई कितना एक लेट शॉट का वॉल्यूम multiply by N, मालो N लेट शॉट है तो यह सारा वॉल्यूम आ गया, अब यह वॉल्यूम इसके अंदर गया तो इस वॉल्यूम को बरावर करने के लिए उत्तना ही वॉल्यूम का पानि भार फैक्ट देगा तो वॉल्यूम लेट शॉट is equal to volume of water flows तो एन मंडिप्ल रहे कितना फॉइंट पॉइंट फॉइंट फॉइंट पीज्ट में पॉइंट पॉइंट फॉइंट पॉइंट इसका थां कि बास समझने आई या निया ठीक है सभी को बास सम्झने आई अगर आप अपने नीन्द खराब कर सकते हो तो हम क्या चले चले जाएं थैंक्यू दक्ष कितने अच्छ हो यार आप हुम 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 सॉल करें तो पाई से पाई से पाई काट देंगे हुम हुम है चारव दूपड्वर हो गया कि दो से जित ठरब है टो फाइफ इन टू तो वन हो गया तो पॉयन फाइफ इन्टू पर पॉयन फइन फाइफ ठ्यका tract तो नीचे टैन कर दो तो यह भी खतम हो गया इससे हनड़ आगया इसकिता व्य ग्यों केल्कुलेशन को आसान बनाना ध्यान दखना आप इसकी मंटिप्ला करेंगे और कुछ ऐसे आएगा अब बस राल टपक गई जाग फ्याग देंगे अब क्या हो गई हो गई नहीं तो आपको छोटा करना चीजों को बड़ा नहीं करना ठेक है के धेन रहे हैं चो छो खो एडिकोशन होगा है फोटा नेक्स कोशन येस इतना इन अफ है नेक्स कोशन एक्स कोशन असॉलिड आय्रन पोल कंजिस्ट ओप चलेंडर आप है इतना वाइस दामेटर चाओए सेंटिमेटर विच इस सेर्माउंटे वाइर बाहाँ जाने श्यान अगर एक सेंटिमेटर क्यूब में आठ ग्राम मास है तो टोटल वजन कितना होगा ध्यान में रखना ठेक है अंतिम से ना करें कोई इक्कत नहीं है तर नौ बज़े से क्लास स्टार्ट करना तीन बज़े खताम होगी तो श्य गंड़े नहीं थेक है सोना कितने अच्छे वच्छे आदो सच में तुम लोग का एनरजी लेवल देखके न में मोटिशन आ जाती है इतना ना मैं आप इन लाइफ में पढ़ा हूं और मैंने कभी पढ़ा है क्यूंकि वन वे में मैं कभी 45-45 गंटे से उपर इतना वन वे में कभी नहीं पढ़ा मैं दो तो क्या है एक क्यों स्लेंटर है कि अ कि पुर्ण तुम्हां टाइम में तो चलो अभी ऐसा भी है ठीक है कि चलो तुम्हें यूटूब बगएर चीजे कर सकते हो ठीक है अब हमारे टाम में कहता कुछ यूटूब तो था ही नियूस टाइम पे और टीचर भी थे एक दम से तो ना मैं तो कुझी खोली बढ़ाती थे कुझी खुली पढ़िये बैसे मैं टूचिन बैने पढ़ाने एक दो महीं नहीं गया था उसके बढ़ा रहो अब कुझी को देखके टीचर पढ़ा रहा हो थो कुझी पर एक्स्प्रेंट करता अंडरलाइन करके हर बैस्टे नही दूसे मंटिप्लाइ करता होगे पर दूसरे मंटिप्लाइ कहें करेंगे खुझी आपने टीचर यह था तो मैंना जब भी पढ़ने बैठा तो मैं करता देखो मम्मी कल मेरा बोड़का पेपर है मैं पढ़ने जानों डिस्टम मत करना मैं अंदर आये कुंडी लगाई मैंने अपना शुरू करते मेरा स्थिक्स था पहले बैठो आधे पढ़ा पहली उबास कि आए थोड़ा हाथ सर पर गए आते करते करते कितावर की साइड में आराम से टांग फिलाके पढ़े पढ़े लेट नहीं पहले पहले इपढ़ा एक्जाम हो चाए बोर्ड़का हो चाह किस उबासी आई पर नींड पूरी कर लो ठीक है घर वाले आते थे कि क्या पढ़ रहा पता नहीं कितना पढ़ ले बिचा रहा ने क्या रहे देखा रहा हूं मुझे टांग खला गे मस्त लेटा पढ़ा हूं ये था मेरा इसाप लेटा ठीक है अहाँ चलो नेक्स्ट पाइब सब्जेक्ट रूल समझाओ सब कराएंगे सब कराएंगे च्टक है ओके सुनो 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 कि दोस्तों भी साइट है इसकी अगे डामेटर 24 तो रेडियस बार हो गया इसक्या रेडियस आठ हो गया करते हुँ अब हो 17 anos 8 क्या है यह इसका मालो वाल्यूम फस्ट को वाल्यूम सेकिंट ना हो वाल्यूम और फस्ट तो पाई छोटे आरका स्क्वेर इंटू छोटा है पाई बड़े आरका स्क्वेर इंटू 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 बड़े आरका स् 3.14 6.24 36.37.38 प्लस में चीक है 8.8.2 चीक है 288 8.8.16.8.2.10.11.3 3.16.8.0 मैं चेक कर दो एक बार ठीक है कैल कोशन चीक है तुझ आगा है मर बास 11153 2.8 चीक है ग्राम नहीं 8 है इतना 5.6 तो टोटल मास निकालेंगे कैसे निकालेंगे तो मंटी प्लाइबड़ 8 कर दोगे तो आगे 892 262.4 ग्राम डिवैड़े 1000 कर दो तो आगे कितना 892.2 किलोग्राम 892.2 किलोग्राम समझ में आगे ठेक है अगर स्वाइब कोई दिक्कत नहीं बिटा तो में 34 आए पास बिल्कुल नहीं है कि वहले 34 पैथिस आए तो यह कोज़े आना पर किसी वज़े से नंबर ना पाना और अश्वाइब कि नंबर नहीं आ तो तुम लोग बेकार हो गए ना कुछ नहीं कर सकते हैं तो बिल्कुल परसेंट ऐसा देखा जाता है ठीक है जो लोग जिसको जो पसंद ना जो करियर पर वो नहीं कर पाते है इसके मां कि बनना है उसके पड़ रहा है वो साइंटिस नहीं बन पाएगा तो 90 से 95 लोग ऐसे हैं इस यूथ में जो कि वो काम कर रहे है इसमें उसका कोई भी इंट् कितना कुछ आज के लिए है तो अपने बच्छों को कहता हूं जमाना हो बहुत लोग करते हैं थो हटके करो है कर सकता कुछ भी है ना है कि हो गया कोडिंग हो गया और उपर से कहते हैं अपना कोई बिजनस स्टार्ट कर दिया ठीक है यह सब चीज होनी चाहिए अब सभी अब जो है डॉक्तर इंजने बन जाएंगे तो यार वाकि बिजनस को रहें ठीक है तो अपना मस्तों मस्तों होना चाहिए पढ़ेंगे खूब लेकिन एकदम राजा बन के काम करेंगे ठीक है सरीवाद घरवालों को समझाना मुश्किल है बड़ कामियां वहने के बाद वही तालिफ करेंगे सुन जान से लास्ट कोशन सुन tough को जान से अढ्रिफ कोन फक्र्श कोंड है फ्ट सुनक भी तश्ट कर्सक्ड टिर्फ ग пропेंगे सब अडिएच्द 10 की सथेख्ट करेंगे लासेट्ट को जाए राइप्रिशं ओर ईस्टल आपि उध स्टनट को स्टा ख सम्रिर को श्ट करीए च्क्रीए कुछ इस तरीके का डाइगराम है हाइट 120 है कौन की यह हाइट 120 है रेटेस साथ है ने टेके इस प्लेश ठीके है राइट सब्सक्रांड पूल अ वाटर सब्सक्राइट जिए तच दर वाटर इस तुछ धुट्राइट प्टम फाइंद वाल्म वाटर लेस्ट ना रेडियस स्यंद्र का रेडियस कि देखा है हाइट कितना पानी बच जाएगा फाइंड़ वॉल्म और उनसे हमारे पास सलेंडर था हमारे पास एक सलेंडर्डर है जो कि पानी से भरावा तौप तक पर उसमें एक हमारे पास क्या है solid है नीचे कोने ओपर कोन इसको और फ bättre इसको ऊछाके इसके अदर डाल दिया गया कितना पानी बहार निकलेगा कितना उंदर गया तो हम है बोलागे कितना वॉल्यूम पानी बच Immigate One क्या बोलेंगे मैं वॉल्यूम ओफ है वॉॉतर रीक इक्वर चुघ हम गालेन बच्टा लीजुरूए बचा है वॉल्यूम पानी बच्टाता बात को वाई वॉल्यूम सॉल्ड को मैनस कर दो उतना पानी बचा कुछ आपा ठीक है चलो सेंडर कितना हो गया पाई आर स्कूरर अच तो पाई बाइस बड़ा साथ इंडो आर स्कूरर सिक्स्टी हाइड कितना एक स्टो स्सी है माइनस वॉल्यूम ऑफ सॉलिड कितना है वॉल्यूम ऑफ कौन वन अप आर स्कूरर इंटो हाइड कितना है एक सो बीस और प्लेस में वॉल्यूम हमिश्वर कितना है टू अपाउन फ्री पाई आर क्यूग सिक्स्टी का स्कूरर इंटो सिक्स्टी बाप रे क्या कैल्कुलेशन है रिया था अब अब इसको भी पाई कर दो ना तो एक काम करता है काम पाई इंटो सिक्स्टी का क्यूब बाहर ले लिए त्यान चुनना पाई इंटो सिक्स्टी का क्यूब बाहर निकाल लिया मैंने यहां तीन बचेगा बाई 60 into 3 तो 3 बचेगा माइनस में यहां का बच्चा 1 upon 3 मंडी प्लाइब तू बचेगा केवल प्लस में यहां का बचेगा 2 upon 3 वह बड़ा असान कर दिया मनतो यार शाब आशार एक बड़ा लुक्त तो ट्वनिट्वाइन टू इसिक्स्ट का क्यूब तो अब यह क्या हो गया आए कि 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 सेम से मुगे करिये है कि अच्छा माइनस होगा है माइनस होगा है कि थ्री माइनस में टू अपाउन थ्री कि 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 चलो तो एक काम करते है डाइट आंसर लिखनो यार बहुत बड़ा हो जाए यह ठीक है लुग जाओ लुग जाओ ज्यादा कुछ गलतों नहीं हो अच्छा में सेवन है ना सेवन जाँ सजा क्या निकालना है अच्छा वन पॉइंट वन त्रीवन वन पॉइंट वन त्रीवन मीटर प्रीवेर काव पर असान करते हैं मैंने उप्र तो कितना हैवान और था नहीं गुलाव जवन वाल निट नहीं है यहाँ मेरी यहाँ एग उना मैं अपनेल कुछ मगालो यहाँ चाहिए हम चाहिए तो यहाँ पर हम लोग का 13 भी हो चुका है तो आप कौन सा करें अब मेरे ख्याल से हम लोग को 14 तो देखो ठीक है और कौन सा रहेगा हमार पास 5 कर लेते हैं 5 करते हैं 6 तो मेरे करने के मूड पर नहीं हूँ 5 करते हैं पहले थोड़ा इंट्रेस्टिंग वाला हो जाए 5 कर लेते हैं 5 बड़ा भी लगारा काफी पहले 5 करते हैं 5 करते हैं 5 करते हैं पाइफ के बाद हम लोग जो है 9 10 कर लेंगे ठीक है फिर 6 कर देंगे फिर 6 पैंगे ável अलिए अब अब ब्रेक हिए अब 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 भी हुराम फ़को हो जाए फोटन इटगर ब्रेक ब्रेक लेते हुने तो इस्टपर 시청 होगा लेग वह पहले करेंगे पयले पहले फाइफ करता थे कि फोड़ा सा इलका चक्टर हो जाएका पर करेंगे सारे आज करेंगे सारे आज और अभी ब्रेक ले लिया तो तुम लुक सो जाओगे तो इसे नो ब्रेक लुखो यार मैं कुछ पीने का लेका अपने लिए तुम जब तक लाइक करो शेशन को एक बटा की अधा करें प्रेका भी अधा करें चाला डुम जोड़ हो गया ठीक हैं ब्रेक निया ब्रेक निया ब्रेक विए ब्रेक नहीं है कि तरह मारे लेवे कुछ ले आ रहा है ब्रेक नहीं है ठीक है कि उस्तों चीरफ पीने के लिए कि मदा आगया पूरी बस में ट्रेवल कर रहा हूं थी बस में गाउं आओ जाते हैं तो आराम से ऐसे फीलिंग सारे पहला कोशन सुनो वाई चेक वैदर तीन सो एक is a term of the list of numbers is this or not कोई भी number कोई भी अगर आपकी पास है और एपी में वो number आ रहा है या नहीं आ रहा अगर उसके उसका कोई corresponding N होगा इसके लेगर कोई N का एक आपका natural number value आएगी N natural number निकल के आएगा तो होगा वरना नहीं होगा फॉर्मॉला क्या होता है ए प्लस पे N-7 इंटो डी होता है तो 301 चेक करना है एक कितना होगा फाइफ प्लस में N-1 डी कितना है डी बताओ 6 निकल के आए ठीक है तो 301 माइनस में पांच एक्वल टू N-1 बंडिपला बाए दीखो खतम करने के प्रपस नहीं भागाना नहीं है मुझे तो मैं भी एक आराम करना है अराम से करो कोई एक कच की बात नहीं है तो 296 अपॉन 6 इस एक्वल टू N-1 हो गया कितना आगया था छेच अच चौबिस नहीं आएगा में खाल से नहीं होगा नहीं आएगा ठीक है नहीं आएगा नहीं आएगा कटेगा नी तो नहीं होगा not possible next find the 11th term from the last term towards the first term last term से 11th term हमें निकालना है क्या से निकालना है मैंने कालता दर्व last term से निकालना हो ना यह फुर्मला यूश क्या करो L- में N-1 इतो D यह यूश करो last term क्या है माइनस का 62 N कितना है 11 और D कितना है माइनस का 3 तो माइनस का 62 माइनस मिनस प्लस 10 इंटो 3 तो माइनस 62 प्लस में 30 माइनस का 32 निकल के आ गया क्या सभी का यह आया है क्या सबका यह निकल के आ गया पास्ट इस सो गय क्या सब के सब आंसर दो ना कि यह चिक है कि अरे आंसर तो प्रटत से यह माइनस अब आंसर आ है ज्ञाक क्यों ठैक रही हो थार्टिन पॉइंट से डिलीट है है हाँ चलो नेक्स्ट फाइफ पॉइंट टू पे आ जाओ अरे वाह क्या थलान मारे शाबाज अब फाइंट थाइंट में करने काएं पाइंट फाइंट तर्म मतलब एप्लस 10 जो है वह आपका थाइंट दे रखाएं 16 टम, a प्लस में 15d जो है, वो 73 दे रखे, ठीक है, माइनस माइनस मैनस एक अतम हो गया, माइनस का 5d इक्वल टू माइनस का 5 और 35 आ गया, तो d जो है आपका 5, 7 जा, 7 निकल के आद रहेगा, d 7 आगे तो a निकाल सकते हो गया, निकाल लते हैं, आपका निकालते हैं, तो a प्लस में 10d कितना है, d आपका 7 है, यह आपका 38 के बराबर आगया, तो a प्लस में 70, 38 के बराबर निकल के आगया, तो A आगया 38 माइनस में 70 तो A कितना आगया माइनस का 32 निकल के आगया A आपका माइनस का 32 निकल के आगया किला 31st तर्म निकालना है तो A 31 कितना हो गया A प्लस में 30D simple है तो A आपका माइनस का 32 है प्लस 30D कितना हो गया D हो जागा अपने पास 7 तो माइनस का 32 प्लस में 210 जो कि आगे 10 में से दो गया आठ और 20 17 168 आएगा पक्का और नहीं यार 178 आएगा न जिसको नेंद आ रहे हैं सोना वो सो सकता कल 2x में देख ले ना पर मैं करके सो हूँ ऐसे कि मैं मैं करके सोगा मैं भागवा नहीं ठीक है कि करके सोना वाई मैं नहीं सोने वाला कि पैन करें तो फैंटा ही पकड़ ले या मुझे पकड़ ले चलो नेक्स्ट एन एपी कंजिस्ट ओफ फिफ्टी टर्म और विस थर्ड तर्म इस त्वेल पचास तर्म है मारे पास पचास तर्म है थर्ड पर दे रहा है थर्ड टे रखा थर्ड रखा है थर्ड तर्म दे रहका त्वेल टे रहा है कि तो ए प्लस में 2D आपका 12 दे रखा है तो ए प्लस में 49D आपका 106 हो जाएगा माइनस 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 यह खतम माइनस का 47D कितना आ गया माइनस का कि फोर दी जो आपका टू निकल के आ गया है ठीक है सनेहा आस तो एकाद अब्वे हां यार आस तो एकाद अशी आना मैंने इकाद ने फैंटा भू नहीं पी ली इसाया नकर्दर फैंटा भी कैंसिलर एकाद अशी आस तो थैंक्यू सो मच याद दिलाने के लिए अरे मैं तब भूल गे मेरा आस तो इकाद अच्छी का फास्ट है चलो और मज आएगा आप तो ठीक है दी टू आ गया अगर दी टू है तो यह निकालते है अट से ए प्लस में टू मंदर डी कितना टू दे रखा है यह आपका 12 के ब अब एट ट्वेंटा निकाला है तो 29 टम कितना हो गया एट प्लस में 28 डी हो जाएगा एट प्लस में 28 डी कितना हो गया डी आपका टू निकल के आगया तो एट प्लस में छपपन 64 64 is the right answer 64 is the right answer ठीक है तो 64 बिल्कुल सही answer होगा अरे गशना मैयू रादे रादे हम सनातनी हनुमान और रामफदार एग निक्टिट पेपर अरे गशना चलो नेक्स तर खालो गरना पढ़ाओ कैसे नेक्स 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 एफ थर्ड एन दे नाइन ट्रम उपने अपन एक और फोर मै रहें कि टोक्र उड रहार मायनस मैंस काट प्लस में ढूटी और ये प्लस में 8 करो वह तुम बही करो भू्त मीनस का यट है मैं डी प्लस मीं ऐखता ब्स होगाे माइनस है अगर करो करो b कितना आ गया कभण आपका 10जीरों होगा कि मैंट जीरो अप्लस पे n-1 to d तब आपका 0 होगा अब a कितना है आपका 8 है plus n हमें नहीं पता और d कितना है d आपका minus 2 है equal to 0 होगया तो n-1 1d प्लाएबा minus 2 equal to minus 8 निकल के आगया तो 2 4 जा 8 तो n आगया 4 plus 1 तो n जो है वो 5 निकल के आज़ा कितना आगया n ठीक है सबका 5 आया है नहीं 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 शाशी बेटा n-c-a-t enough नहीं है सौर आने के लिए चलो next term next 17 term of an AP 17 term of an AP exceeds 10th term by 7 17 term जो है वो 10th term से 7 जादा है तो d बताना है तो a plus में 16 d जो है आपका a plus पे 9 d plus में 7 के बराबर a से खतम होगे बहुत आसान कोशन है 16 d मैंस पे 9 d आपका 7 के बराबर तो 7 d 7 के बराबर और d जो है वन निकल के आदाएगा इतना आगे d वन निकल के ठीक है फास्ट करो फास्ट करो फास्ट करो ठीक है next चलो which term of an AP which term of an AP will be 132 more than its 54 term मला उसके 54 term से 132 जादा होगा उसके लिए ये एक नया an बनेगा कौन सा टम AP का उसके 54 term से 132 जादा है कौन सा टम AP का 54 term से 132 जादा हो एक नय an निकल के आएगा एक न क्या हो गया है a प्लस पे n मैनस 1 इंटो d ओ गया और ये प्लस में 53 d हो जाएगा और प्लस में 132 निकल के आ गया अब a से एक एंसल हो गया अब यहां पर a हमारे पास 3 है और d हमारे पास 12 दे रखा है तो d कितना है d हमारे पास 12 दे रखा है बरावर में 53 d हमारे पास 12 है प्लस 132 तो हो जाएगा n मैनस 1 मंटी प्लाइब पर 12 तो बारा तियां 36 बारा पंचे 60 में निक हाँ 132 तो n मैनस 1 मंटी प्लाइब पर 12 628 336 चरक साथ तेक है लास्ट टाइम पर न ऐसी क्लास लेते हैं बग चुए ठीक है यहां पर न गोस्ट रिकॉर्ड हुआ था तो इस रूम में जहां मैं बैटा हूं यहां पर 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 नॉम्हें दिखाई दे तो मुझे जरूरू बताना मैं कैमरा में आप करके बाग जाओं ठीक है कि बाराच एक बहतर बार्चों करता लिस तो एन मैस वन इपल डू सिक्स्टी फूल तो वह चेर अपने आप मूब करने शुरू हो गई थी तो ऐसा होता है तो अगर तुम्हें कुछ भी दिखाई दे चल ऐसा जाता हुआ है यूं मेरे पीछे से यह फिर हाथ निकलता हुआ तो मुझे जरूरू बताना ठीक है तो कॉंग्रेचुलेशन पचास पचास करो पांच घंटे होगा ठीक है हाँ तो हमारे पूरे पांच घंटे हो चुके है यह हाँ चलो मेरे पीछे है तो हमारे पास है और सेम कॉमन डिफ्रेंस है दिफ्रेंस बिट्विन जेरे हंड्रे टम इस हंड्रेड ठीक है ओके दो एपी अलग अलगे तो सेम कॉमन डिफ्रेंस या घंटे तो ये बताब केता है का एह प्लैस पे 99 डी मैनस मिह प्लेस पे 949 डी यह थे खतम तो क्या सी मैंने कितन हमन्हें यह उडाय कि और मुँद्त कि कि ओसोज निकालने थाउजन टाम के बीच में हामनक υज़ नाइनन नाइन दी चम्स कुश्चित में आ यह क्रस्ट वा सिन्म म्यों म्ही प्रियु ébato hari म्शम्न कि ते दुक्तry कितना आ गया क्या सब का हंड्रेट निकल के आ गया बहुत बढ़िया जितनी तारिक विजा पहरे बच्चों की तो निकम और हम चलते नेक्स कोशन कौन सा सेवन यह आपके सिनियों पर हाओ मैंने थ्री डिजिट नमबर आर डिविजल वाई सेवन कितने ऐसे तीन डिजिट के नमबर हे को जाते है तो मेरे ख्यालते है पहला नमर एक सो पांच बनता है एक कैसे बनेगी एक सो पांच चेक करो 5 6ए गम सात बचा तीन पर ठीक है तो दूसरा 112 बनेगा और ऐसे लिवे तो कितने पूछा में निकालना है कितने पूछा में निकालना है बिटा भी बहुत सा चेप्टर बच रहे है तुम लोग नाइट आउट तो सुना होगा आज है नाइट मैठ स्टडी आउट है तो एन क्या होता है ए प्लस में एन मैंनस वन डी ठीक है तो बहुत मज़ा आएगा बहुत अलग एक्स्पिरिंस होने वाला जमाना ठीक है 105 प्लस में एन मैंनस वन डी कितना है डी अपका सेवन तो 994 माइनस से 105 एक्वल टू एन मैंस वन इंटू 7 निकलके आगया तो चौदह में से पांच गया नो आठ आठ अपॉन बें सेवन एक्वल टू एन मैंनस वन काटो साथ इंगम साथ साधुनी चौदह सेवन से सब्सक्राइब हो ठीक है आँ बहुत बढ़िया वन सबकांच साहिए 128 इस दर राइट अंसर 120 कुछ साहिए नेक्स्ट हाओ मैनी मल्टीपल फूर लाए बिट्विन 10 एंड 250 कितने होंगे दस सिंपल बारा से स्टार्ट करना पड़ेगा तो बारा हो गया फिर सोला फिर बीस चाहता जैगा है 248 का कितने दे एंड निकाल वा एंड क्या होता है ए प्लस पे इंड-1 ड क्या हुँग गया तो 248 इकल टू कितना फॉल प्लस में एंड-1 कितना आगय है थो 9 में 2 कितना अगया 602 उपन फूर उपन फूर एक लिग कुछ हमाना है चाहर फंच से बीस चार निमच हपल यू इड़ोे्ट स स्य निकल के आगया गया क्या सबकान d60 आया है हाँ कोई बच्छा स्मुफी पास होना चाहता है तो उसके या टी काफी है कोई बच्छा अगर स्मीफकाऊंस होना चाहता है तो स्मीफ याटी कर सकतous ने Learn साइट ही चलो ge next जो राम के लिए भी यह समें चलो नेक्स्ट नाइन फॉरवट वैल्यो अफ एन अर दे एन्थ टम ओफ दोनों एपी इसका भी एन्थ टम और इसका भी एन्थ टम का बराबर बराबर होगा इसका एन्थ टम क्या होगा बोलो A प्लस पे D, D कितना है 2 है इसका एन्थ आम कितना होगा A प्लस पे N दे कितना है D आपका 7 है तो 63 प्लस पे 2N मानस में 2 P प्लस पे 7N मानस में 7 2N प्लस में 61 और 7N मानस में 4 61 प्लस में 4 एक्वल टू 7N मैंनस में 2N तो 5N इक्वल टू 65 हो गया और N कितना आ गया 65 अपॉन 5 तो N जो है 30 निकल के आ गया सबका 13 आया है सबका 13 आया है जिसको फुल लाने है न उसको आड़ी की जोता है जिसको फुल लेके आना है जो बच्चा चाहता है फुल फुल लाना हुआ उसको आड़ी की निट पड़ेगी चलो next Determine the AP whose 3rd term is 12 3rd term 16 ने रखा है तो A plus में 2D आपका 16 ने रखा है 7th term exceeds और 7th term exceeds 5th term by 12 तो A plus में 6D equal to A plus में 4D plus में 12 ठीक है इससे खतम हो गया तो 6D minus 4D equal to 12 हो गया और 2D equal to 12 निकल के आगया और D आपका 6 निकल के आदेगा ठीक है तो A कितना आगया तो A आगया अपने पास 16 मैंस से 12 तो A हमाने पास 4 निकल के आगया ए 4 होगा और D6 होगा तो हमें AP निकालनी है AP बता दोगे AP बता दोगे AP क्या होगा तो AP निकल के आगया अपने पास 4 10 16 4 10 16 आड़ी कराएंगे बिल्कुल कराएंगे वेटा हां मस्टू 50 अगर कोई कर ले तो के खतर ना मस्टू 50 कर ले तो आड़ी शमंग नेट नहीं हो उस इंसान को हिए झेलनी को नेक्स्ट फैइंड 20 तंब लास्ट न मैं नकालना है यह यादा रखना कितने हैं त्वंटी एऔन कितने हैं ट्वेंटी कितने हैं पाइफ 253 मैं नाइन फैंदर पॉर्टी फाइफ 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 नाइन तेरह में से पांच गया आठ 22 में से नौ गया थेइस कितना हैगा माइनस गट कर लिप आने है टोगे 253 मैंनस वे 158 158 होगा टोगा फुल लाने के ले सारे ग्लास अटने गोर बस जो मैं किराबत जा रहा हूं वो साथ टिप्स मों होने चाहिए येस 158 is the right answer रामकली सेवड पांच रुपे इंद फर्स्ट वीक ओफ ए येर एंड देन इंक्रीज हर विकली सेविंग बाई 1.75 इफ इंद एंथ वीक हर विकली सेविंग बिकम्स इतना फांड एंड क्या होगा राम के लिए पहले हथे में पांच रुपे सेव किये दूसरे में 6.75 एथे करते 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 20.55 से सेव किये एंड निकालना है ए प्लस पे एंड मैंस वन डी होता है तो 20.75 एकोल दो ए कितना है 5 प्लस पे एंड मैंस 1 डी कितना है डी आप होगे 1.75 तो 20.75 माइनस में 5 इस एकोल दो जाएगा एंड मैंस 1 मंटिपला 1.75 तो एगा 15 15.75 अपॉन 1.75 इस एकोल दो जाएगा एंड मैंस 7 कितना है डिवाड करने पर अरे आडी कराएगे सब कराएगे टेंशन मतलो 9 तो 9 प्लस में 1 इकोल टू एंड हो गया और हम बोलें एंड कितना आगया एंड हम लोगों का 10 निकल के आगया एंड कितना आगया निकल के एंड हम लोगों का 10 निकल के आगया कि एक सेवेंटी के लिए स्रिफ तीन चीज करने तुम्हें एंस्याटी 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 एक्जैंप्लर और पीवेक्यू बस सेवेंटी आते हैं तुम्हारे अगर आस्ती में सश्ची चाहते हो दस नम्मर भी तो फिर आड़ी करना पड़ेगा 5.3 जान सुनिंगा वाई इसमें समवाला फॉम्मला भी आस्तमाल हो जाएगा एट्री फिफ्टीन दे रखा है तो एप्लस में टू डी फिफ्टीन हो गया है एस टेन वन ट्वंटी फाइफ है एस टेन क्या होता है वाई एन पॉहन पे टू टू एप्लस में एक कम डी यह दस पांच यह 25 तो गया टू ए प्लस पे 90 एक्वल 25 यहां से ए निकाल लो 15 में टू डी आ गया कि एक इतना गया फिफ्टीन मैंस टू डी तो फिफ्टीन मैंस में टू डी प्लस पे 90 एक्वल 25 निकल के आ गया ठीक है तीस माइनस में 4D प्लस में 9D इक्वल 25 निकल के आ गया तो 5D इक्वल टू माइनस का 5 D आपका आ गया माइनस का बन की D मैनस वन आ गया देखना कोई गरबड हुए है क्या चेक करो कोई गरबड हुए है क्या सही है ने तब कुछ कोरिकत की बात तो नहीं लग रही मेरको ठीक है कोरिकत नहीं है ठीक है A10 निकालना A10 A प्लस पे 9D A कितना है अपने पास 17 D कितना है मैनस का बन एट आ गया हुए इसके बाद ब्रेक ले लेगे हम लोग ठीक है यह बताओ तुम लोग बता नहीं रहे यार तुम लोग अधा सोच हो गया हुए तुम लोग अधा सामने अधा सोच हो गया हुए पाइफ पॉइंट ट्री का यह कौन सो कोशन है और फस्स नग ठीक है ठीक है ठीक है सही है सही है सैकेंड ए टू दे रेख है डी आठ एसब दे रेख है एन और ए इलेवन निकाला है एसा नंटी है न क्या होता है एनल-ण तु 2A प्लस में N मैनस में D तो N अपॉन पे 2 4 प्लस में 8 N मैनस में 8 N अपॉन 2 8 N मैनस में 4 एक्कोल तो 90 4 कौमन कर लेते 2N मैनस में 1 एक्कोल तो 90 45 45 तो 2N का स्क्वेर मैनस में N मैनस 45 एक्कोल तो 0 यह बन गया हमारा कॉर्ट एक्क्विशन यह क्या बन गया हमारे पास तो 45 तो 90 आ गया और बीच मैनस का बन आ गया हमा तो मैनस का 10 चलो करते हैं तो अगर 2N का स्क्वेर मैनस में 10 N प्लस पे 9 कमन कर लो N मैनस 5 एक टरफ एक 4टर एक तरफ एक तो यहां से 1 5 और यहां से 2 equal to आपका स्क्वेर आगया यह नेगटीब हो नहीं सकता तो आपका केतना आगया हूँ चैप के चैप artık बहुत बड़े साब आइसर आई जस्सी दा वीडियो जब देख लिया बहुत बड़े हैं अब एन भी निकालना वह एन कितना निकल के आगया है मतलब एफाइट निकालना एप्लस फोडी तो टू डी कितना है एट आच चुक बत्तिस सो तो नहीं कि सारे कर रहे हुना आंसर आने रहे हैं बहुत कम बच्चों आंसर दे रहे हैं अब आंसर तो दो साथ साथ में आंसर कौन देगा है चलो आंसर दो पास सावज कितने टम लगेंगे इसका सम देने के लिए मतलब सम दे रहका है में एन निकालना तो एसन का फोड़ा यूज़ करेंगे पटापट से तो एसन क्या होता है एन अपॉन पे टू टू ए प्लस पे एन मैनस पाइंट दी तो 6,3,6 दे रखा ही आपको एन अपॉन टू टू ए तो अठारा दी कितना है दी आपका कितना है अगा दी आठ 6,3,6 एक्वल टू एन अपॉन पे टू 18 प्लस में 8 एन मैनस में 8 तो 6,3,6 दे खुल टू गया एन अपॉन पे 2 तो 10 हो गया 10 प्लस में 8 एन तो 2 कौन कर रहते हैं 6,3,6 देखुल टू जागा एन मंटी फ्लाब है 2 कौन लेख तो गया 5 प्लस में 4 एन 6,3,6 देखुल टू जागा एन प्लस में 4 एन का स्क्वेर जो कि आ गया 4 एन का स्क्वेर प्लस में 5 एन माइनस 6,3,6 एक्वल जीरो यह बन गया कॉर्टिक एक्वेशन चेक है चलो अब 6,3,6 को हम लोग 4 से मुप्लाय करेंगे 6 और 24 चारती बारत करें चौदा चलो 25 तो माइनस का 2,5,4,4 और 5 आना चाहिए क्या बने है इसाब किता बताना जाए रहा तर मैं पांट विजे की उठी हूँ अच्छा अच्छा बताओ तो फिफ्टी थ्री और फॉर्टी एट अरे वाय याद है मुझा फिफ्टी पॉर्टी इट यह कोशिन करने इफाइद उथर में को यह उंस याद आगिया तो फोर अन का स्क्वेर टिक है प्लस फिफ्टी थी एन माइनस का पॉर्टी एट एट एन माइनस तो एन मैनस में 12 और 4 & 53 इकोल जुरू निकल के आगया यह नेगेटिव आनी सकता एंड कितना निकल के आगया एंड बारा निकल के आगया एंड कितना आगया लेट तो कुछ होना बारा निकल के आगया ठीक है लिए चेकन दो अंसर ठीक है बारा ही सही है बारा सही है बारा सही है तारे आंसर दिखाओ ठीक है अरे कुछ सूपर चैट चला गए किसी एक और का यह सूपर चैट यह था थैंक यू सो मच पॉर सर एवरी सिंग तैंक यू सो ली को चलो नेक्स दफर्स्ट एंड लास्टम अप्र 17 & 350 फर्स्टम दे रहा है 17 और लास्टम अप्र रहा है 350 कॉमन डिप्रेंस दे रहा में 9 अपने टम्स अार देर और सम क्या होगा यह क्या होगा पर इसन क्या होगा ओके चलो सिम्पल है इन यह था है एए न होता है ए प्लस पे N-1 इंटो D तो 350 इकोल टो A कितना हो गया 17 प्लस पे N-1 D कितना हो गया D आपका 9 दे रखाए तो 350 माइनस में 17 इस इकोल हो गया N-1 1 प्ले 9 हो गया अब 10 में 7 गया 3 34 37 इकोल टो N-1 ठीक है 9-3 सब 20 और 9-7-6-3 37 प्लस में 1 इकोल टो N निकल के आ गया और N जो है आपका 38 होने बाद है SN पूछा है सब निकाल देते SN क्यों होता है तो N अपॉन 2 A प्लस A N होगा अब N कितना 38 है A कितना है 17 और A N कितना है 350 तो नाइन्टीन मंटीप्लाइ भए त्राट छे तीन सो इतना तो हम मंटीप्लाइ कर देंगा पटापट से भूत आपका जाल निकाल देगा तो 6, 3, 6, 7 into 19 6, 9, 7, 3 6, 9, 7, 3 is the right answer 6, 9, 7, 3 is the right answer तो हम लोग रिश्यूटल कर देंगे सुबह 8 बजे नहीं हो पाएगा उससे हम लोग 10 या 11 बजे कर देंगे तुम लोग को नीन दी पूरा करना बहुत ज़रूरी है तुम लोग कर मुझे भी सोना पड़ेगा अब मैं सुबह उड़ते हैं पीवाईक्यू माल लोग रहे खताम होगा तीन चार बजे खताम होगा और उड़ते हैं पीवाईक्यू तो मुश्किल है चिक है जालो नेक्स इव दस सम उफ सेवन टर्म उपन अपन एपिस 49 अगर एट सेवन हमें 49 दे रखा है मतलब एन अपन पर टू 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 अपका सेवन के बराबर है तो एप्लस ट्रीडी जो है वो सेवन के बराबर है 17 टर्म 289 एज 17 जो है वो 289 दे रखा है तो एन अपन पर टू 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 अपन पर टू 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 आगया एज दो एप्लस में 8D 17 आगया ठीक है माइनस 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 यह खत्म हो गया माइनस का 5D माइनस के 10 के बराबर आ गया और D जो है आपका 2 हो जाएगा D कितना होगा भई D आपका 2 निकल के आद दाएगा ठीक है D2 निकल क्या दाएगा अगर D2 है यह आप उट करो तो A प्लस में 3 इंटू 2 एकोल लू 7 हो गया A प्लस में 6 7 के बराबर आ गया और A आपका 1 निकल क्या आ गया A 1 है और D2 है ऐसा निकालना है find the sum of N निकालना है तो SN क्या होता है बोलो N अप्लस में 2 2A प्लस में 2N मैंनस में 2 निकल के आ गया इससे खतम 2 से 2 खतम N इंट एन N स्क्वेर तो SN जो है आपका वो N स्क्वेर निकल के आ जाएगा कितना आ गया सन N स्क्वेर निकल के आ जाएगा के लिए रिया तक सभी को हाँ हाड वाले कोशन बेटा करेंगे कल हम लोग पीवग्यू करेंगे उसमें भी आपको अच्छे कोशन मिल जाएगे फिर एंसेट एंप्लार बहुत बड़े बड़े होंगे पर आड़ी शर्मा बड़े बड़े होंगे चलो नेक्स नेक्स कोशन यहाँ प्रज दर्वी शर्मा बड़े बड़े करेंगे शर्मा बड़े बड़े नेक्स भी आड़े होंगे झाल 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 कि हरेकिष्णा आवाज चे करें आवाज आ रही क्या है कि सारे वाज चेकर रहे हैं अवाज ठीक आ रही है अभी ठीक है आवाज अवाज ठीक है अवाज ठीक है न चल्व ठीक है ओके जिसको नीन आ रही है वो सो सकता है बतारों पहली ठीक है कला राम जे टुएक्ष्ण कर लेना ठीक है तो एन 3 प्लस 4 एन दे रखा है कहरा है बताओ हमें दिखाना कि यह एपी बना रहा है उसके 15 टम निकालना है ठीक है चुलो पहले चेक करते हैं भी बना रहा नहीं बना रहा है तो पहले ए फस्टम पुट करो तो 3 प्लस में 4 इंटो 1 हो गया तो आपका 7 निकल के आगया ठी ठीक है तो सेगंड अंटो पुट करो तो 3 प्लस में 4 मंडिपले 2 कितना आगया आपके पास तो 3 प्लस में 4 मंडिपले 2 कितना निकल के आगया ठीक है ठीक है तो एपी बन रही है कि देखो ज़्यक्त करो तो 7,11,15 यह एक एपी बन रही है कि रहा सम अब 15 टाम निकाल लिए है हमें स 15 सम अब 15 टाम निकालना है तो स 15 कितना होगा 15 अपॉट पे 2 और 2 एक प्लस में एक कम डी 14 दी निकल के आगया ठीक है तो 15 अपॉट पॉट ए कितना बहुत है मारे पास एक कितना है एक सेवन है 14 प्लस में 14 डी कितना है डी बोलो डी आगया वका फॉर निकल के तो फिफ्टीन अपॉट बेटू 14 प्लस में 4.16 तारे कम 4 तो फिफ्टीन अपॉट टू कितना आगया एक सेवन्टी है फर्टी फाइव पांसो पच्चिस यह पांसो पच्चिस निकल के आगए ठीक है सर साथ चालू कर रहा है आपनी तक साप पढ़ेंगे हाँ हरश ने बहुत बढ़े बोला साब बाशार सर सोजाओ नहीं तो बूताएगा अरे नहीं आएगा शाहीं नहीं आएगा टैंश मतलूब बस मैं को यह थोड़ा नींद आजागी ना तो पांच मेंड़ा ब्रेक लूँगा नहां के आजाओंगा जंजट खतल ठीक है खतल यह तुम्हें खुछ से करना है कि मैं यह कुछ करना होता है तो मैं तुरंद नहा लता हूं सोचता नहीं तुना नेक्स थैंक्यू थैंक्य सब्सक्राइब यह इंपॉर्णेट द्यान नहीं नहीं से निकालना अर्सान है थोड़ा सा थोड़ा एक्टिक हो जाते हैं तो पहले एंड को बन पूट करो इसन कितना आ गया पोर इंटु वन मैनस वन का स्क्वेर तो फोर मैनस वन जो आपका थ्री पता अगर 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 वैजे से शुरू की होती अगर अगर पांच वजे से होती कि तो हुआ जाता पड़े है कम दो गंटे में लेट आ तो अपि दो गंटे और मिला लेते तो हमारा पास अच्छा आगासा मरत की बाद बाद यह चैक्टर थिक्स भी हो चुका होता हमारा चैप्टर जो है एक श् एस्टू कितना गया पॉर इंटू टू माइनस टू का स्क्वेर एट मानस पॉर जो है पॉर निकल के आ गया है अब एस्टू का मतलब क्या होता है भाई एवन प्लस एटू दो नुम्मर का समा आपको चाड़ दे रखा है एवन थ्री है एक इतू कितना आगया तो आपका एटू बन निकल के आगया है एक टू बने एप बने थ्री फिर कॉमा बन मानस वन ऐसे पी चलेगी चिक हैं वट पहला पूछा है वट इस फर्स टर्म फर्स टम क्या होगा तो फर्स टम अपने पास प्ली होगा इस टू टम यो क्या फूर है वट इस टूर पहिंत्य निकल के आगया और चर्प अंडिकालना है और उसका अन्थ टम और निकालना है कि अरे कृष्णा गोबिंद कि ए प्लस पे एन मैंनस इंटो डी कि एक इतना है त्वी कि इतना है माइनस का टू पाइफ मैंनस में तो यह आपका असान है तो आपको एसन से भी चीजे निकालना आना चाहिए बहुत तो एक तो एन से पूस्ता है और एक एसन से पूस्ता है तो यह आपका हो चुक है सब्सक्राइब कि नेक्स्ट पाइंड असाम फर्स्ट फॉर्टी पॉजटिव इंटेजर देट आर डिविजल वाइट तिक्स तुरू के चालिस पहला च्या होगा बारा अठारा च्याच चुक चौबिस इसका सम निकालना है तो सम क्या होता है एसन एन पॉन्ट टू ए प्लस पे एं एन कितना है एन कि कितना है फॉर्टी ए प्लस ए एन सिक्स प्लस एन कितना है टू फॉर्टी तो ट्वेंटी मंटी प्लाइबर टू फॉर्टी सिक्स चादू नहीं आठ नौ 4920 4920 ठीक है हाँ आप ब्रेक नहीं मिलेगा नहीं दाज़े से कह रहे हूं नेक्स्ट find the sum of the odd number between 0 to 50 odd number का निकालना है ठीक है तो एक पाच पॉर्टी नाइन तर जाएगा तो एसन कितना आए यहाँ परस एन अपॉन पे टू ए फ्लस ए एंड टिक है एक से फॉर्टी नाइन तर पचास पट्चीस नम्मर होते है 1 प्लस 49 तो 25 अपन 2 मुंटिप्लाइ बाइ 50 पच्चीस पचीस नम्मर होते है 625 is the right 625 is the right answer so look next in a school student thought of planting tree in and around school to reduce air pollution school में air pollution कम करने के लिए पेड जो है लगाने की बात की गई Hare Krishna smile it were decided that the number of trees that each section of each class will plant will be saved as the class in which they are studying to a class of a एक पॉदा लगाएगा second class पॉदा लगाएगा third class पॉदा लगाएगा ठीक है okay section of class first and plant one tree there are three section of each class ठीक है कितना ट्राव ट्री प्लाइंट वाट एप कैसे मैंने दुदा लगाएगा पहली तीसरे वाले तीन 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 नो चतिस ट्वेल्थ क्लास वाले बारा पॉदा लगाएगे तीन section है तो बारा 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 चतिस हो गया ठीक है जैश्राम प्रेंट्स कैसे हो सिक्स मंडी प्लाइब थर्टी नाइड राइट प्रफास्ट और च वेधी का डरा राधे राधे कहते हो अरे ग्रिष्णा दीप 234 इज राइट आंसर बिल्कुल सही है नेक्ट चलते है next next okay a spiral is made up of successive semicircle with center alternatively at a and b कभी center a पे आ रहा कभी पे आ ठीक है radius थे 0.5 फिर 1 फिर 1.5 इतना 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 what is the total length of such spiral up to 13 consecutive तेरा लगाता तो कितने होंगे तो पहले वाले का diameter कि यह कितना length होगा आप टू थर्टीन थर्टीन सम निकाल ला है तो इसका सम निकाल तो फटापर्ट कैसा निकाल सम क्या होगा एन अपॉन पे 2 2a प्लस पे n-1 d यह होगा तो एन कितना 13 अपॉन टू 2a 1 12 d कितना होगया d.5 तो 13 अपॉन पे 2 मंडी फ्लाब है बारा पंचे 66 एक ताप इतना निकल के आगे ठीक है और पाई भी है तो मंडी फ्लाब है 22 अपॉन 7 कर दो तो तो त्वी आ गया वन आ गया वन पॉर्ट थी आगे कितमे सेंटिमिटर में कि 143 सेंटिमिटर ठेक है 143 143 सेंटिमिटर थे इस बस लेग में दिक्कत हो रही है शित्तिष के रहें पाइप पॉइंट पॉर के लाइक पस्ता में गया निकिए अच्छा बस थोड़ा में कूछ तांगों में दर्द हो रहा है बहुत देसे रखते रखते तो कि यह बागत तो कुछ नहीं हरे किश्णा मतात मतात हैं कि सो मझ अरे किश्णा ड्रीम भी अरे आहेंगे क्यों नहीं है यार एंथियाद एक कोशन यह तो कात आहेंगे नेक्स्ट दोसोग लोग मतल लकडी के टुकुड़ है न सु लॉक्स बहुत्य है तो दोसो लोगश आर इस टेक इन था ऑलोइंग मैनर, वीज लोग इन दा बॉटम, वीज एएबी लोग इन बॉटम पर उन्नीस इह अथारा ऐसे कर चाथे करते Two-sots log को लग कितने लोग को 200 लोग प्लेस्ट एन हमें निकाल रहे हैं समगा होना क्यों था भई एन अपॉंट भे टू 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 ए प्लस पे एन दो सब्सक्राइब रिखें एन नहीं पता टू ए चालिस डी कितना है वन यह चार सो जाएगा चार सो बराबर में हो गिया एन मंटी प्लाइब है 40 प्लस पे एन मेंस से बन देगा तो चार सो बराबर में हो जाएगा एन इंटू 40 थार्टी थार्टी नाइन दी मैंस का बन है तो चार सो बराबर हो जाएगा अपनी बास पॉर्टी वन एन मैंस में स्कूर इदर लाओ एन स्कूर माइन से पॉर्टी वन एन प्लस में चार सो इकोल जीडू यह बन गया क्वाड़िड एक्क्विशन अब कैसे होगा यह बताओ अब कैसे होगा यह बताओ अब कैसे होगा बताओ अब कॉन से पच्चीस एक तरफ और एन मैंस सोले एक तरफ एकड़ जीडू गया तो यहांसे आपका एंड पच्चीस आ गया और यहांसे आपका एंड सोले निकल के आगया अब कौन सा आंसर होगा देखो आपको वदा सबसे टॉप में तोटल कितने रों अब पच्चीस जो तो नहीं सकते हैं क्यूविस स्टार्टिंग में बीस लॉक थे स्टार्टिंग में तो पतीस से तो पहुंचे गई नियू तो एंड सोला हो गया अब क्या विशने बोला हाव मैंनी लॉक्स आजने टॉप रो सबसे ऊपर कितने लॉक्स होंगे तो एक सिक्षिन पूछा कितना होगा तो एक सिक्षिन कितना हो देगा एक प्लस में 15 डी अब एक कितना अपने पास बोलो 20 लगए 2 है क्या वरसोना या महिए पंदरा सबसे ऊपर यह पांस सबसे ऊपर कि सबसे ऊपर जब है पांच लुख होंगे लर्ग कि क्वार ड्रीम लियुक्त का पर सब अ होगा कुछ मुष्चिल नहीं होगा करें रहyin को बजंश को कुछ मुए अंच्टा अ एक बजने वाले पड़ते पड़ते हमें हमें बजने जहाथब हुच है इस पर्स नेगेटिव तर्म, एन कम नेगेटिव होगा, यह वोशन एजी है, तो ए प्लस पे एन मिनस वन दी, कम नेगेटिव होगा, ए कितना है, वन ट्वेंटिवन, दी कितना है, पूर, 121, मैंनस से 4N, अब्लस में 4, ऴेंट दी, कितना है वन 25, मैंनस का 4N, मैंनस के समय कारते ही, इसले हो जाते हैं पता है, दुम लग को, तो n गवटका होना ची किस्से से 125 अपकॉं पॉर्स, तो चार तीयं बारा चार एकम चार पॉइंट संथिंग संथिंग तो एंड इससे बड़ा होना चीए तो एंड जो आपका थर्टी टू टर्म जो आपका फर्स नेगेटिव टर्म होने बाला है ठीक है हाँ ऑप्ष्णल से भी आ जाता है ठीक है तो आपका थर्टी टू जो है आंसा निकल के आगया ठीक है नेक्स्ट हाँ चौड तो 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 चौन्गरेचलेशन हमारे पास वह है यह चैप्टर भी हो चुका है तो अभी हम क्या करेंगे अभी हम कॉन्सेप्टर करेंबता हो को हांक सड़कर करें बता अभी इसना करना अब रेक लेना बेक तो नहीं amar नहीं ब्रेक सब्सक्रद ब्रेक नहीं देंगेशना हम एक काम करते हैं हम लोग हो चुका है अपने पर वन ओ गया और 12 हो गया और 13 इन हो गया फिफ्टीन होगा ना यह एक दो तीन हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ चैप्टर हो चुके हैं है कि अब एक आम करते हैं लोग कौन से करें कि अब कि एक वैल सांटिन हो गया है कि नाइन कर लेगा जो बसार्गास करते हैं तरफ प्र नाइन करेंगे तरफ करते हैं तो नाइन करेंगे तो अब सर्क्राइब शर्टाइब ले के तर्कल करते पिर चेपर नाइं कर लिए तर्कल के बाद ब्रेक पक्का कर लेते हैं फिर इन यो को टो टेंजिंट टीपी एंडटीक्यू आर यह इसामपल कोश्ण डिकांट तू टेंजिंट टीपींड्टीक्यू आ to a circle with center O from an external point T, proof that PTQ जो है, वो twice of O PQ है, यह बहुत important question, बहुत बार यह आपके exam में आया हुआ है, इसका result भी यार रखना है, तो एक सरकार अपने पास देया रखा है, एक point T है, तो दो ही टेजिन बन सकते हैं, यह T point मालो, यह P हो गया और एक Q हो जाएगा, center O हो गया, तो जोड़ दो, तो जोड़ दो, प, T, Q, यह जो एंगल है, वो twice है, O PQ है, O PQ इसके, यह प्रूफ कर दो, ठीक है, यह द्यान सोनेगे, ड्यान सोनेगे, देखे रांस से, हाँ नहींनी सोनना और यह यार, सोना नहीं है, हाँ, बहुतaware higher, बहुत बढ़ी, बहुतपर joke dreaming aggregation सुनो द्याँ ठाफ चलता स, एक काम करण थे, सुनो- तो थे, अगर मैं इसको X मानलू इन प्रायंगल के अंदर इन ट्रायंगल ओ पी क्यों में बात करेंगे तो S प्लस में x प्लस में angle o equal to x तो प्लस में एंगल O है थिक है ठीक है और साथ में x प्लस में x प्लस में angle o अच्छे क्वाँ होता हो angle o plus में angle t, 180 होता है तो 180 की जगह में angle o plus में angle t जो कि है P T Q लिख सकता हूँ तो से खतम तुएक्स एक्वल टू एंगल पी टीक्यू और एक्स के अमारा थामने ओ पीडियू किता सिंपल था ट्वाइस ओफ एंगल ओ पीक्यू मैं बहुत असान करके बताए ठीक है एंगल पीटेक्यू अगले दिन की अभी तो सुर्वात हुए अगले दिन की तुम अभी से सोने की बात कर रहे हो अभी सिर्व एक ही बज़े हैं अभी तीन बजाने हमने हमने लुग नेक्स कि क्या करें नेक्शन पीक्यू इज़कॉड और फ्लेंग एट तो यह चार होगा यह पांच यह चार तो यह तीन निकल क्या आ गया नबड डिग्री नबड इग्री पांद टीपी टीपी निकालना में है टीपी निकालना ठीक है जान सुना अगर मैं यह 90 है बड़े वाल है इसको अगर मैं एक्समालनूँ कि तो यह मैंने च्प्रिष्ब्व रखशक है नायनटी ए कि इसलोग वालुत यह पूर नायन इसलोज सोल्ग करने वालों यह नायनटी है किया वाला एंगल कितना हो गया एक्स को यह पूरा मैंतल प्ला restraint रोर यह बड़ा ट्रेंगल बड़े ट्राइंगल और छोड़े ट्राइंगल दोनों आपस में सिमिलर हो गए चेक कर लो बड़े ट्राइंगल पे भी 90 मनेस एक्स 90 और एक्स और छोड़े ट्राइंगल पे भी 90 मनेस एक्स 90 और एक्स तो छोटो ट्राइंगल पी आर ओ और टी पी यो दोनों सिंविलर हो गए समझा रहां से हैं तो अगर बड़े वाले बड़े वाले ट्राइंगल पर मैंने टीपी लिया अब बड़े में 90 मनस एक से 90 पर चोटे पर नाइनटी मनस एक से 90 पर पी ओ निकल के आएगा यह ओपी होगे कि अगान सुनना विया ध्यान सुनले ना तो कि अच्छोटे ना को दिखकत की बात तो नहीं कि अगान दो को यह दो को विस अपॉन तीन आजसर अधात के याद है मुझे ठीक है कि दो ट्राइंगम नहीं सब्सक्राइब कर दो को देखकर तो नहीं कि अधिक है कि नाइनटी मैंस एक से गल्द है ना गल्द पागे तीपी के नाइनटी मैंस एक से नाइनटी मैंस एक से नाइनटी आपका पी आर आएगा अब बड़े वाले मैंने ले लिए पी ओ पी ओ नाइनटी मैंस से एक बड़े वाले में तो छोटे वाले पे नाइनटी और एक कितना आगे आर ओ निकल के आगे तो कर दो टीपी कितना अपर पास निकालना है प्यार कितना अपने पास चार यह पांच है और यह तीन आ गया तो टीपी आगे ट्वेंटी एपॉन स्पी ट्वेंटी एप उन स्फी निकल किया आगे ठेक है ठेक है ठेक है ठेक है चलो चलो नेक्स 10.2 प्रूफ देट टेंजेंट ड्रोन एड डायमेटर ऑफ तरकल तर पैरलल तो यह सरकल अमरे पास दे रखा है इसके डायमेटर के एंड पॉइंट में अगर मैं टेंजेंट कीचू यह पैरलल प्रूफ करना तो मालो यह ए बी सी है और यह पी यह क्यू और यह आर मा एसी इस पैलर टू पिया यह हमें प्रूफ करना है अब ओभी रेडियस है और यह टेंजेंट तो 90 अंगल यह रेडियस यह टेंजेंट 9 अंगल हो जाएगा तो हम बोच सकते हैं कि ओभी इस परपेंडूलर ओन एसी क्यू फ्लोरम 10.1 तो हम बोचेंगे एंगल ओवी ओक्यू इस पैरले ओपर पेंडूलर ओन पी आर ओक्यू पर पेंडूलर ओन पी आर त्यू अगें थेयोरम 10.1 तो एंगल ओक्यू आर एंगल ओक्यू आर जिए आपका 9 डिगरी यह पर पिश्चन के जगर तू निकल के आगे तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकिंड प्रॉम एंड से पोड़क हैं धेंगल ओबी अजिए बराबर मुक्यू आर के डिगरी हो गया तो क्या वह यह आंन्गेल प्रॉबर ओधर अगर धो ओट्रेंट आल्तर इंगल बराबर हो तो लाइंट पेरल्ल होते टेक हैं सकते कि अ अन्गय से मैंगल आर इक्वेल देन लाइन्स आर पैरलल तो लाइन क्या होंगी अगर आल्टरेट एंगल इक्वल होगा तो लाइन पैरलल होंगे तो टोटल पूरे 6 घंटे टेक्शन को हो चुके हैं मैं को 7 घंटे के अंदर लगो होना चीएता चलो देखते हैं नेच्ट प्रूव देट दा पर्पेंडिकुलर एड़ दा पॉइंट ओफ कॉंटेक्ट तुअ टेंजेंट सर्कल पासे तो सेंटर यह बहुत इन पॉट्ट कोच्छन देखें यह सर्कल है यह टेंजेंट इसने क्या बोला प्रूव देट प्रपेंडिकुलर एड़ पॉइंट ओफ कॉंटेक्ट तो मालों यह एड़ बी पॉइंट ओफ कॉंटेक्ट और सी यह हैं माल पासे ते कि और से पास करें तो यहां पर क्या करेंगे लों अंट संट तरीका ओविस से सेंटर से पास करेगा पर एक मांग चलते कि सेंटर से ना पास करके यहां से पास करेंगे ओड़ एस से ठीक है अग्ड़ एक परपेंडिकुलर अग्ड़ एसी पासे स्थुरू तो एंगल ओड़ एश वीजी नवट डिग्री आजागा अबएफ परपनल की चना में नहीं तो ओड़ एस वीजी क्या होगया नवट डिग्री हो जाएगा अगर आपका ओवी रेडियस है तो हमें पता है रेडियस यह वह परपनल होता है कि इस पर टैंजेंट पर एसी पर इसका मतलब ओबी जो है परपनल होगा एसी के अपर तो एंगल ओबी सी भी आपका निग्री निकल की आगया आपका इस कुश्चन हो जाएगा अब के रहा है ओडेश बीसी भी नब्वे ओबीसी भी नब्वे यह कौन समय लाओ गया तो फ्रॉम फरस्ट एंड सेकेंड क्या पर चला हमें यह पर चला कि एंगल ओडेश बीसी और एंगल ओबीसी बराबर बराबर नब्वे डिगरी और यह तब्सी बले यह तबी पॉसिबल इस पॉसिबल अनली पॉसिबल है जंग है वैं ऑटो ऑंड़एश विल कोंसाइड कि दोनों कोंसाइड करें तो ओडेस नथिंग ओडेस नथिंग वट ओडेस कुछ और नहीं वह ओव ही है चुक्त है वासन में आ गई next the length of a tangent from a 0.8 at distance 5 centimeter from the center of पूर फॉर फाइंद रिदिस अरीवा असाँ तो ने तो तू कंसेंट्रिक स्ट्रिकल्स आर रेडियेट पाइट एंद री ठीक या तो दो कंसेंट्रिक सब्सक्राइब पाइज देर रखे एक का रेडिस पाइज ना ओ ए वी क्यारा बड़े वाले रेडिस पाँच है और छोड़े वाले का तीन है यह चार निकल के आएगा ओ एका स्ट्रिकल्स कितना होता है बोलो ए वी का स्ट्वेर प्लस में ओ भी का स्ट्वेर तो 25 एक्वाल टू 16 नो 4 और झूंट स्ट्रिकल्स के दूनिक करने में चार निकल के आएगया है यह था है कि इट से इट निवेटर निकलके आए है शुचिन अ बहुत बड़े सार उखानशा भाज कर तो आपका जुए सब्सक्राइब काफ़ी फेमस कोशन है इंपॉर्टेंट है तो यहां देखो यह आप एक्सल पॉइंट है एपी एस के बरावर है है अब बीपी एक्वाल दो बीक्यू बीपी एक्वाल टो बीक्यू ए यह थी टी आइक्वाल टो सीक्व की ओर दी आर लेंट्ट निकल के हैगा अब यह लगला क्योश्चन है मालों यह क्योश्चन परस्ट है इस सेकेंड यह थार्ड है और इस पोगोश्च है अब इन चारों को एड कर दो प्लस में बीपी प्लस में दी आर एक पॉल्ड हो जाएगा एए कि अब्लस में वी क्यूश्चन में सी क्यूश्चन है प्लस में टी हरय के वी हो जाएगा जैट्ण अफ। बेस थे का इस्टिस पक版 intern होगे है बहुत प्रिमसोशन है यह थी कहते ही ज़्यदा commentary नहीं आयूच नहीं नेक्स्ट यह भी काफी बड़े कोशन है फेमस कोशन है हमें क्या प्रूफ करना है यह जोड़ दोस्तर से यह मालवा एंगल बन है यह 2 है यह 3 और यह 4 है तो मैं AOB 90 डिग्री प्रूफ करने है तू प्लस त्री नब्य प्रूफ करने है तू प्लस त्री जो है हमें हाँ बहुत बढ़िया तो रिकाम दो रिकाम करो पी ओ ए और ए ओ सी इन ट्राइंगल पी ओ ए इटा रिवाहत कर लो अच्छे से तो नहा देगा करना पड़ेगा प्रेंट नहीं हो पाएगी ओपी ओची के पराबर क्यूं रेडियाई ओए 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 कॉमन और पीए इक्वल टू एसी टैंजेंट लाइन तॉप टैंजेंट लाइन तॉप टैंजेंट तुम वह सकते हैं बाई एच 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 ट्रैंगल पी ओए इस नहीं ट्रैंगल ट्रैंगल टू ट्रैंगल ओधि जाते हैं जब दोनों कंगर्ट होके तो वन टू के बराबर आंगल वन बराबर अंगल टू देख है और सिमिलल्र ली सिमिलर्ली एंगल 3 बरावर एंगल 4 हो गया इन सब को जोडने पर एक स्वस्थी आएगा एंगल 1 प्लस में एंगल 2 प्लस में एंगल 3 प्लस एंगल 4 एक स्वस्थी आएगा कि हमें टूर्थी चाहिए वन दी चाहिए तो उनने टू और टू प्लस एंगल 3 हो गया तू एंगल 2 में एंगल 3 आपका इंगल 2 प्लस नोट 3 कितना है तू एंगल एंट एंगल आपका नब्वैं निकल कर जाएगगा इसके बाद ब्रेक लेना थेक है चैप्टर यह टैन के बाद पर ब्रेक ले लेंगे इसके बाद ब्रेक लेंगे यह टैंसर नहीं है थेक है प्रूव देट एंगल बिट्वें टू टेंजेंग द्राउन फ्रॉम एक्टनल पॉइंट तो असान गोश्चन है एक मिन्ट का यह बी क्या एक यह सर्कल है और मालो यह टेंजेंग ऐसे ऐसे तो यह इस तरह किसे क्या प्रूव करना है हमें प्रूव करना है टू वी हब टू प्रूव देट एंगल ओ प्लस में एंगल सी एक सप्लेमेंटरी यह बहुत असान यह पूरूव करना कुछ हुई बचनस की हिंदी नहीं समझ पाते हैं चलो यह नवय डिग्री यह नवय डिग्री है यह कॉडिलेटरल है तो इन कॉडिलेटरल अबरीटर इंगल अले फ्लैल आई एंगल बी जू एंगल एंगल यह बना यह डूटरी स्ट व्लेटरेंस असे प्लत में एंगल ओ तरी सोट अधिए यह आगिया कि प्लस बना एंगल सी प्लस में एंगल ओ आ गया एक स्वार्ट सी तो बहुत असान है कि यह असान था कि नहीं नहीं सोना नहीं है पूरा करके जाएंगे ठीक है नेक्स्स कि प्रूब एट पैरलोग्राम सरक्म स्वाइब इस रॉंब तो अरपास का एक सरकल है कि अब पैरलोग्राम है कि एडी यह पैरलोग्राम मतलब एबी जो है वो सीडी के बराबर इसको एकस मान लू और बीसी जो है वो एडी के बराबर इसको वाई मान लिए यह पॉइंट पी क्यू आर् कि हम ने पीछे दी प्रूव किया था याव पॉजिट साइड गज सम मकले उसे मैं हमने प्रूव क्या था एबी प्लस स्यडी जो है आपका बराबर होके स्के एडी प्लस नहीं कि यहान तक तोपा इट में था है अब एबी और सट आइक से यह एक एक्स वाई वाई और एक्स वाई ब्रावर आ गया पर गातने इसेंड सेकन्ंड व्हों गया स्क्राव थ क्रींस हो लोक कही इस आमसे हम लोगो इप टोप सी इपैर लोग traitor और चारों साट बराबर क्या बोलेंगे इंटिटिट रॉंबस मुख्यक्राइब तो के लास्ट कोश्टि याइन लास्ट कोश्टि लास्ट पास है क्या रहे प्रूफ त्विट्ट साइट आपकोडिले तो और पास के एक सरक्रवी काफी इंपॉंट है तो ऐसे मालो ऐसे ऐसे एक यह अधिए अधि टी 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 कि अधिए प्रूफ क्या प्रूफ करना में ए ओ भी ए ओ भी प्लेट में टी ओडी कि एक सब्सक्राइब यह में प्रूफ है कि सम्झेया है क्या बोला है कोशन बोल रहा है मेरे पास कि एओ भी प्लेट एक सब्सक्राइब चाहिए अपोजिट यह वाला एंगल यह वाला एंगल और एक यह वाला एंगल बहुत इंपॉर्ट लास्ट इंपॉर्ट गोशन चैप्टाइन का फिर खत्म ठेके फिर हम थोड इन ट्राइंगल ए ओ एस एंड ए ओ और इंटो ट्राइंगल देख रहां से क्या के बराबर है ओ एस और ओर रिडियस ते वेट इस एक्वल टू ओ ओ आर रिडिया ए ओ दोनों कॉमन ए ओ एक्वल टू ए ओ क्या आएगा कॉमन और ए और एक्वल टू ए अस टेंजेन तो वो सकते हैं वाइ उजिक एस एस साइड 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 ट्राइंगल ए ओ एडियो ए ओ ओ गया ट्राइंगल ए ओ आर इक बार गया आई रवन एक्वल वन एकुल टोग सिविल लुल ली प्तै एंटि में परावर हो गया वाइभ सिक्स के बरावर हो गया और सव बरावर हो गया इसने वर्बर हो जायगे है all एक सब को जोड़ने पर सुठ साथ आएगा recently टुँ अ हमें 2 two three or seven sixUT Europol तुञाथ तोट्वाइस आफ एंगल 2 फ्ल क्वाइस अगल एंगल 3 फ़त वंगल 6 प्लस्पेट twice तो थू को साट लो इंगल टू प्लास में आंगल स्क्स प्लस में इंगल सेवन 360 हो गया दो प्लस में तीन ए ओ बी कि छैप्लस साथ कि सी यूडी कि यह आपका 360 हो गया तो एंगल ए ओबी प्लस एंगल सी ओडी कितना आगया एक सो सी निकल के आग़ एंस प्रूप कि अ कि है कि हाँ देख बहुत बढ़ी है है कि कल सुबह आठ दे क्लास नहीं हो पाएके ठक है है कि हाँ सिम्ले लिकी कर सकते हैं कि अ कि निक्खिल जैशिक देशना रिगेशना कि नहीं दागा वो नहीं आएगा कि तो यहां पर हमारा चैपेट टैन भी खतम हो गया कौन मंचे बताओ कि हमारा हो गया कि हमारा कौन चप्र हो गए है कि वन तू थी पाइफ है एट तैन ट्वेल थर्टी फिफ्टीन एक दो तीन चार पाँच शह साथ आठ नो चप्रों है कि अब एक काम करते हैं कि हम क्या करेंगी अब एक काम करते हैं कौन चेप्र करें नाइन करें कि अगर क्लास अगर ना अगर क्लास चुह है पांस से शुरू हुए दिन अभी खता हो जाता वह दो घंटे खल रहा है तो हम यह कर सकते हैं कि अधार के के से हुए यह प्सक्राश्य को जाते मिनिट कर दूंद से अध्यवी सिब्स्किंट कर लेंगे अध्यां अदिया और हो गौक कि यह यह 36 caps नग्र हैerapa तो रहता सका है का उसके बाद ना चैप्टर नाइन चैप्टर 9 कर लेंगे सब्सक्राइब का है यह कौक धावी ब्रेक क्लिप पहले तीस मिटम का है थर्टी मिनिट का ब्रेक लेखते हैं तो अभी एक तीस हो रहा है वन वन ट्वन्टीफाइफ हो रहें तो वन पॉर्टीफाइफ मिलते हैं तब तक तुम हाथ मुँ धोलो मैं अभी जारो नहाने के लिए नहा के आऊंगा उसके बाद खीचूँ अच्छे तेगे मैं जारो नहाने आप भी नहा लो तो नीन भाग जाएगी तो फिर करते हैं ठीक है झाल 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 कि चलो वेड़ी हां दो क्या आगया है कि साथ करते हैं कि इसना है गुड मॉर्निंग अरे कृष्णा अरे कृष्णा हाँ नहा लिया हुआ नागी काफी ज्यादा फ्रेश लग रहा है अब हम आरामत्रे विटापाएंगे चलो करते हैं अच्छे चलो ध्यान सुनू अब हम करने वाले हैं तो अभी हम करेंगे चैप्टर नमर नाइन हम लुग फटावट से करेंगे नाइन करेंगे सेवन करेंगे ठीक है वही देर का ओप्टन ही नहीं है चलो कि क्या हुआ जो सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब कि अप्टर नाइन करते हैं ठीक है चले तो चैप्टर नमर नाइन करते हैं ठीक है जहान सुनना चैप्टर नान में कहके है हमारे पाद अज ट्री बेक्स दू टू स्टॉर्म एंग ब्रोकन पाट बेंच सो देट अट अप अफ दू ट्री टचेस द ग्राउंड मेकिन अन एंगल 30 डिगरी विट इट दिस्टेंस बिट्विन अफुट ऑफ द ट्री टू पॉइंट वेर दा टॉप टैचेस द ग्राउंड इस एच मीचर फाइंड दा हाइट और ट्री बहुत ही अच्छा कोशन है हमारे पाद के एक ट्री है इहां पर स्ट्रॉम हवाई चल दिकते लिए तो यह जो है मालो इस पॉइंट से टूट जाता है और टूटने के बाद यह यहां पर ग्रांड पर जाके मिल जापने हो गया चीए और आपका डी पॉइंट है और से बना आप कि तब है, हमें ट्रीक की हाइट निकाल लें, तो एक कांग करते हैं, पहले अपने इसकुना हमें X माल लेते हैं, तो और ये Y है, ये वाला पार्ट है तो ये वाही हो गया, तो हाइट जुह है कि एक्स प्लस य हो जाएगा है तो एक्स निकाल लेंगे वाई निकाल लेंगे और बोगा जोड़ गहेंगे तो अपने पास पहले के अदर पहले में निकालों तो यह पी है और यह ब्स तो bc upon bc तो bc upon bc तुक है तो पी अपॉण पे बी कितना और 1030 निकल के आगया और बीची कितना अपने बस x है और cd कितना है और 1031 upon root 3 होता है तो हमारे पास निकल के एक्स कितना आ गया एट अपॉन पे रूट three निकल के आदेगा भौती जबत इंपल ये पोशन है इस चलो दूसरा घूमारे पास के अब हमें ये cd अपॉन पे बीडी बेस अपॉन पे हाइपोटेनिस ठीक हैं तो cd अपॉन पे बीडी बेस अपॉन हाइपोटेनिस क्या हो गया पॉर स्थरी निकल के आगया अब बेस यह में आट दे रख रहे हैं और बीडि हमें नहीं पता और स्थरी होता है रोट थी अपॉन में टू निकल के आगया यह आंगया वैकहा उपने पास वाई भी निकल के आजिए हमें एक अप्लिस वाई निकालरा है तो आगया 8 upon पे root 3 और प्लेक्श में 16 upon पे root 3 जो की आगया 24 upon पे root 3 नीचे root को नहीं रखना rationalize कर देना है तो root 3 upon पे root 3 निकल के आज़ गया 24 root 3 upon 3 निकल के आज़ गया जो पी 8 जाओ गया तो 8 root 3 आंसर निकल के आज़ गया तो height of the 3 कितना आगया 8 root 3 meter जो है मुस्तितक निए अज़े इन वाई निकल कर आ रहे यह जो वाहिष तिक से नहीं आ रही क्या इस भी चुब इस मैं चेकर तो मैं चेकर को मैं चेकर को कि आई कि आप उरी गई एक मुईट को अभी ठीक है हेलो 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 वे नहीं दूसर मैं चाहब दूसरो धीक है आदी आधे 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 अधे चलो ठीक है चलो ठीक है अब अब तो ठीक होगी आप तो बैन्र अघटा दिये घया नियुक्त दूसरा मिए एक चार्ज हो चुका होगा भी तो अब clear सब इस ल Васब को step ai, फिर हम च्टार्ट करते है Il चलो ठीक है अब हाँ आप तो ठीक होगे आप तो नहीं लगाटा दिये ठीक है चलो दूसर माइक चार्ज हो चुका होगा भी चलो अब चलो जयान सुना ठीक है चलो अब नेक्स कोशिन करते हैं सेक्ट कोशिन क्या कहते हैं तो मार पास के एक टावर है टुका है और टावर है और एक बििल्दिंग भी है तो P और Q टावर है और A और B जी हा मार पाब बिल्डिंग मालो संट दे र very टीक है the angle of elevation of top of building from the foot of the tower tower के foot set building के top पर जो angle of elevation है वो आपका 30 degree बन रहे है ठीक है या तक and the angle of elevation of top of tower from the foot of building 60 degree और आपका यह जो है वो आपका 60 degree बन रहे है ठीक है if the tower is 50 meter high तो what is the height of the building building head को मैंने small h मान लिया इसको मैंने x मान लिया हमें निकाला है h की value क्या निकल के आए ठीक है तो जो दो triangle हमारे पास दे रखा है और दो triangle हमारे पास दे रखा है दोनों को निकालते हैं प्राट पे इसको x मान हो ना तो pq upon bq तो pq upon bq कितना निकल के आगया वो आगय 1060 निकल के आगया pq 50 है और bq x है 1060 कितना root 3 होता है तो x root 3 जो है आपका 50 निकल के आगया और x जो है वो 50 बटे पर root 3 निकल के आदेगा यह हमारे x की value आदेगे दूसरे triangle पे तो a b upon bq हम क्या बोलेंगे a b upon bq कितना निकल के आगया हमारे पास एगा 1030 डिग्री तो 1030 निकल के आदेगा अच्छा a b कितना है a b अपने पास h है और यह x है तो h upon bx जो है 1030 1 upon b root 3 होता है ठीक है तो h is equal to हो गया x root 3 sorry x upon root 3 जम कहते है x जो है h root 3 निकल के आगया अब x कितना अपने पास 50 upon b root 3 है और equal to आगया h root 3 ठीक है तो हम बोलें क्रॉस कर देंगे multiply तो आगया 3 h is equal to 50 और h आगया 50 upon b 3 यह मीटर हमारे पास निकल के आगया hr कितना आगई 50 upon b 3 निकल के आगया सारे कर रहे हैं ना सारस्थात में चुक्क है 150 मीटर निकल के आगया चुक्क है clear है हाँ तो 50 upon 3 निकल के आगया ठीक है अधर आंसर मैं सारस्थात में चेक भी कर ले दो ठीक है या तुम लोग ना बाव में खेल ले ना आपस में पहले इसमें ध्यान दो ठीक है तो yes 50 upon 3 is the right answer next two pole of equal height are standing opposite each other on either side तो मार पास के एक road है तो मार दो equal height के pole अपने पास दे रखें 80 मिटर लंबी road है ये from a point between them एक point बीच में ले लिए ठीक है और यहां से एक elevation बढ़ आपका 30 degree का और एक बढ़ आपका 30 degree का ठीक है A B C D और E अपने पास हो गए है अपने पास हाँ दो ट्राइंगल हो चुके अब दोनों ट्राइंगल से प्रड़वट से निकाल रहते हैं तो A B अपन पे B C तो A B अपन जिसको नींद आ रहे है वह सो सकता थे कल रिकॉर्ड़ट देख लेना तो A B अपन B C H अपन X 1060 हो गया H अपन X 1060 केतना रूट 3 होता है तो H जो है आपका X रूट 3 निकल के आ गया दूसरा D E अपन पे C E D E अपन पे C E जो है कितना आ गया 1030 निकल के आ देगा और D E आपका अगेन H 80 मानस में X 1030 कितना होता है 1 अपन रूट 3 ठीक है तो 80 मानस में X कितना आ गया H रूट 3 निकल के आ गया अब H के X रूट 3 है तो जहां पर H है वहां पर हम लोग X रूट 3 भी लिख सकते हैं ठीक है तो आगया 80 मानस में X is equal to 3X निकल के आ गया 4X is equal to 80 निकल के आ गया ठीक है और हम क्या बोलेंगे X आगया आपका 20 निकल के कितना आ गया X 20 निकल के आ गया X 20 है क्या आगया पूछा हमसे find the height or the pole height है X रूट 3 तो height कितना आ गया 20 रूट 3 मेटर हमारे पास height निकल के आ गया ठीक है और distance एक आपका X कितना है 20 है तो यह 60 है तो एक 20 मेटर दूर है और एक 60 मेटर दूर है और height जो है इसकी वो 20 रूट 3 निकल के आ गया मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा आसान है ठीक है जैश्री राम हाँ बहुत बढ़ी है पांच रूद्र पांच चो नेक्स्ट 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 A TV tower stands vertically on a bank of a canal ठीक है डाग्राम दे रखा है फ्रॉम इस चेप्टर में डाग्राम बहुत इंपॉर्डन है धान रखाना from a point on the other bank directly opposite to the tower इतना है ठीक है सब कुछ सब कुछ दे रखा है यहां पर हमें क्या करना है height निकाल लिए और width निकाल लिए width निकाल लिए width निकाल लिए और a b कितना है h और b c कितना x 1060 root 3 होता है तो h equal to x root 3 निकल के आ गया है ठीक है दूसरा a b upon b d a b upon b d कितना आ अपने पस 1030 आ जाएगा ठीक है अच्छा a b कितना है h और b d कितना है x plus 20 1030 होता 1 upon root 3 ठीक है तो x plus 20 जो है वो h root 3 निकल के आ गया है आगे नोई h के x root 3 है तो जहाँ पर h है वहाँ पर मैं x root 3 लिख देखता हूँ तो आगे नोगे x plus में 20 equal to 3x बन जाएगा और 3x minus में x आपका 20 बन जाएगा ठीक है और 2x equal 20 हो जाएगा और x जो है वो 10 निकल के आ जाएगा x के width of the channel 10 meter निकल के आ गया height पूचा है और height कितना आ गया height आ गया 10 root 3 तो height 10 root 3 meter आ गया और width of the channel जो है वो आपका 10 meter निकल के आ गया ठीक है हाँ तो बहुत असान है बहुत असान है जड़ा कुछ नहीं है ठीक है चलो आगे बढ़ें क्लास कब तक चलेगे दिखसा खंडेल वाल बीटा क्लास जो है जैसी चेप्टर खतम हो जाए वैसे हम बन करतेंगे ठीक है चार मिंट दू साथ गंटे के लिए तीन चार साण तीन चार विस तक चलेगी है ठीक है चलो तुशार पढ़ सकते तो फड़लो बीटा बनना सो जाओ कोई दिखकत लिए ठीक है next from a top of seven meter high building the angle of elevation of top of cable tower जितना ठीक है तो मार पस दो चीज़ है एक building है ठीक है और एक tower है A B building और C D आपका tower है ठीक है तो from the top of seven meter high building angle of elevation दे रहका है साथ डिग्री ठीक है and the angle of depression of its foot is 45 ठीक है height of the tower यह seven is seven है ठीक है इसे x मान लो इसे y मान लो तो height क्या हो जाएगा height हो जाएगा tower की y प्लस में seven तो y निकल जाए बस काम खत्म ठीक है y निकल जाए हमारे पास काम खत्म ठीक है तो पहले इस triangle लेते है a b upon b d तो a b upon b d कितना आएगा तो b d 1045 a b कितना है seven और b d कितना है x तो x जो है हमारा seven निकल के आगया x कितना आगया seven निकल के आगया दूसरा इन triangle c e a पे c e upon a e c e upon b a e 1060 आगया साथ साथ करते चलना ठीक है क्यों बैटे पिच्चा नहीं चलना है आपर y आगया और a e तुमारा seven आगया 1060 root 3 होता है तो y जो है हमारा पास seven root three निकल के आगया ठीक है height of tower cd cd कितना आगया y seven root three plus seven तो seven common कर लो तो root three plus one meter अगर root three भूला put करने के लिए तो put करना वरना need नहीं है इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो ठीक है next as observed from 75 meter high lighthouse from the sea level the angle of depression of two ship are 30 और 45 if one ship is exactly behind the other flight of final distance between two ship ठीक है बहुत बढ़े बहुत बढ़े है तो आपस के एक lighthouse है आपने देखा हो का lighthouse सबको पता ही है ठीक है रात को नजार रखने के लिए ship में वह होता है तो मालो 75 meter लंबा lighthouse है यह पॉइंट A हो गया बी पॉइंट हो गया ठीक है यह C पॉइंट और D पॉइंट दो नाव है तो दिप्रेशन है तो उपर से और यह आपका इस तरह के जुड़े ला है यहाँ पर और यह आपका ठीक है कितना बन रहा है एक 30 एक 45 है तो आपका एक कितना है 30 डिग्री है और एक आपका 45 डिग्री है इसको एक समाल लो इसे वाई है हमें निकालना है find the distance to shoot हमें वाई निकालना है C और D के जो distance निकालना है तो A B अपॉन B C 1045 हो गया A B अपॉन B C कितना हो गया है 1045 A B कितना है 75 अपॉन B C कितना है X 1 अपॉन 1 तो X जो है अपना 75 निकल के आ गया दूसरा A B अपॉन B B D A B अपॉन B D कितना निकल के आ गया 1030 A B कितना है 75 B D कितना है X प्लस Y 1031 अपॉन रूट 3 होता है तो X प्लस Y कितना आ गया 75 रूट 3 हो जाएगा हमें Y निकलना एक्स तो आ चुक है 75 है तो Y कितना आ गया 75 रूट 3 मैनस में 75 तो Y आ गया 75 कोवन कर लो रूट 3 मैनस में मीटर निकल के आ गया यह आपका अंसर होगा 75 इंटू रूट 3 बिल्कुल सही है आशीश का बिल्कुल सही है ठीक है तो वरिंदा कपूर का ठीक है अनुष्का ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है ठीक है ठीक है नेक्स्ट ओके अ 1.2 मीटर तॉल गल एक 1.2 मीटर तॉल गल है ठीक है अब लड़की की हैट कितनी है 1.2 है ना हाँ 1.2 है तो लड़की की हैट 1.2 है यह पूरा 88.2 है और यह 1.2 है तो एक्च्वल में वह एक काम करते हैं यह नाम करना था A B C D E नाम देते हैं यह 9 डिगरी यह 9 डिगरी यह पूरा 88.2 है ना 1.2 मैंस को तो 87 निकल के आगए 87 यह भी 87 निकल के आगए हमें C और E निकालना है C E कितना होगा यह हमें find out करना है C E कितना होगा यह हमें find out करना है चाल तो B C upon पे AC तो एक काम करो इसको हम लोग X मानते हैं और इसको हम लोग Y मान लेते हैं ठीक है B C upon AC B C upon AC कितना आ गया है 10, 16 अब B C कितना है 87 AC X 10, 16 root 3 होता है तो X root 3 87 का रहावरा निकल के आ गया तो X कितना आ गया 87 upon root 3 तो X आ गया 87 root 3 upon 3 तो X आ गया 3 दू नीचे 3 दू नीचे 27 यह आपका X निकल के आ गया दूसरा ED upon पे AE ED upon पे AE कितना आ गया 10, 30 दीक निकल के आ गया यह आ गया आपका 87 है और AE कितना X plus Y तो 1 upon पे root 3 तो 87 root 3 equal to X plus Y एक्स निकाल लगा है तो 87 root 3 मैनस में 29 root 3 equal to Y निकल के आ गया तो 17 में से 9 गया कितना आएगा 8 और 6 में से 2 के 4 48 root 3 आ रहा है किया 58 कितना आ रहा है 40 root 3 40 ना कुछ क्या गवड़ कर देखा चारा 5 आपात या पांच आपांच आपां आपांच आपँंक। 58 roots यहाँ 58 आपानच आपांच आपांच आपशाण 10 . सभी से 58 आप den चलो नेक चलते हैं ओक लास्त कोश्टन लास्त कोश्टन फट्टर नमा नाइन जो पढ़ोगे नहीं तो यह होगा बिल्डिंग के उपपर वाईसा बैठोगे और गाड यह उपज़र करोगे ऐसी यह भी कर रहा है तो यह बंदा है यहापर बैठाओ तो यह होजेंटर लाइन होगा इसकी तो यह बी मालो टावर के उपपर है और यह सी पॉइंट में गाड इसी थी तो शाठ तेश्ट डिगरी के डिप्रेशन देखा थे नहीं तो यह इस तरफ मूव कर रही है शेकंड बाद मालो टी पे आ गई तो यह सेकंड बाद इसका जो एंगल होगङा वो साठ डिगरी होगगइ शे शेकंड के बाद जो एंगल होगगए साठ डिगरी होगगए पाइंदे टाइम टिकन बाद यहां से यहां तक पहुशन के कितना समय लगेगा अब देखो सिंपल सी बात है जो यह चैप्टर हमारे पास है इसमें समय का कोई मतलब तो है नहीं मुझे सारा डिस्टेंच चाहिए तो माल लो जो स्पीड है स्पीड स्पीड माल लगते कार की कितनी है यहां से यहां तक आने के चैप्टर लगे ताइम उतल लगा तो डिस्टेंच कितना अजाएगा पिक्स इंटू एक 6-6 अब माल लो यहां से यहां तक जाने के चैप्टर टी टाइम लगता है लेट टाइम टेकन फ्रॉम डी टू बी इस टी सेकेंड माल लो और स्पीड एक्स है तो यह एक्स टी हो गया और इसको मैं एच माल लेता हूँ तक माल लेता हूँ एच मैं माल लेता हूँ ठीक है तुनो जान से अब एबी अपॉन बी डी तो एबी अपॉन बी डी कितना आ गया 1060 आ गया ठीक है अब एबी हमार पास एच है और यह एक्स टी है 1060 कितना रूट 3 है तो एच एक्वल टू आ गया एक्स टी रूट 3 पहला एक्वेशन ठीक है दूसरा एबी अपॉन बी सी एबी अपॉन बी सी कितना आ गया 1030 निकल किया जाएगा एबी कितना है एच और यह कितना होगा 6x प्लस ht और 1030 होता है h अपॉन रूट 3 तो h रूट 3 इक्वल टू होगा एक्स को बन कर लो 6 प्लस में t और h के है एक्स टी रूट 3 है तो एक्स टी रूट 3 इंटू रूट 3 equal to x into but 6 plus में t हो गया, अब x, x कतम हो गया, यह होगा 3t equal to 6 plus में t, तहुम बोलेंगे 3t minus में t equal to 6 हो गया, और 2t equal to 6 हो गया, اور t कितना अगे? 3 आगे, तो 3 सेकंद जो है 3 सेकंड लगेंगे 3 सेकंड लगेंगे, यहाँ से वहाँ जाने कहें खारे ग्रिश्णा वीट्स ऑफिशल ब्लॉग ठीक है तीन सेगड़ यह फिल्कु सही है हाँ कल पीवाई की जो है हम थोड़ा पॉस्पोन कर देंगे कल पीवाई की थोड़ा था पॉस्पोन कर देंगे ठीक है ठीक है चलो हाँ तो हमें साथ घंटे हो चुके हैं चुके हैं में को लग रहा आठवे घंटे में खतम हो जा गया है तो congratulations हमारे पास chapter नमर 9 भी खतम हो गया कौन मेंसे हो गया हमार पास अब देखो जांसे कौन सा करना चाओंगे एक कान करते हैं पहले six कर लेते हैं एक काम करते हैं ठीक है एक काम करते है ठीक है एक काम करते है पहले हम लोग चैप्टर 6 कर लेते हैं चैप्टर 6 कर लेते हैं उसके बाद हम 4 और 7 लिप्टा लेंगे क्या बोलते हो चैप्टर फॉर करें फॉर करें फॉर करना है फॉर करना है चलो फॉर कर लेते हैं चलो फॉर हाँ फॉर कर लेते हैं फॉर थोड़ा सा सही है फॉर करते हैं फिर सिक्स करते हैं फिर सेवन करते हैं लगातर करते हैं अब फॉर से करते हैं हां तहीं कहरे हो फॉर से करते हैं लगातर ठीक है अब फॉर से लगातर कर लेते हैं ठीक है फॉर फिर सिक्स फिर सेवन कर लेंगे सिधा ठीक है है एह एक है चलो हो है फोर करते हैं कि अब करेंगे पॉर कर लेते हैं फोर कर लेते ए अब लपगत दल्री नोग कर लंग देगा 461 अगर रहे गया जोड़ देंगे फॉर्टेन अगर रहे गया तो छोड़ वज्जा को दिक्कत नहीं है पर करते रहेंगे चल स्टार्ट करते हैं find two number whose sum is 27 and product is 182 बहुत असान गोशन है तो sum दो है 27 है let first number जो है आपका is x मान लिया तो second number क्या होगा second number जो है आपका वो 27 मैनस में x होगा इनका product 182 है तो x multiply by 27 मैनस में x कितना आगया आपका 182 निकल क्या आ गया तो 27 x माइनस में x square equal to 182 हो गया सबको लेगे जाओ x square माइनस में 27 x plus में 182 equal to 0 हो जागा तो अब यह बनगा quadratic equation जली करना तुम लोग को भी तो multiply करने पर 182 और वैसे आना चाहिए माइनस का 27 तो हमार पास क्यों बताओ माइनस का 14 माइनस का 13 माइनस का 14 माइनस का 13 यह निकल क्या आ गया तो हम क्या करेंगे x square माइनस में 14 x माइनस में 13 x ठीक है और plus में 182 यह 0 के बरावर निकल के आ गया x कोवन कर लो x माइनस से 14 माइनस का 13 कोवन कर लो x माइनस से 14 निकल के आ गया ठीक है यह सेम सेम हो गया x माइनस 14 एक तरफ x माइनस 13 एक तरफ equal to 0 हो जाएगा यहां से आपका x 14 आ गया और यहां से x आपका 13 निकल के आ गया ठीक है तो अगर आपका 2 case बनेगे अगर आपका x 14 हुआ तो second number आपका 13 होगा और अगर आपका x 13 हुआ तो second number आपका 14 हो जाएगा तो 14 13 14 13 या फिर 13 14 या आपका आंसर होगा 14 13 या फिर 13 14 जो है यह आपका आंसर निकल के आ गया ठीक है चल न cap next question, next क्या कहे रहे hat the altitude of a right triangle is 7 less than its base तो Base के x माल लेते है है let the base be x centimeter तो altitude height, altitude क्या हो जाएगा, 7 कम है न, x-7 निकल के आगया, hypotenuse आपको 13 दे रखा है, तो python रगा दो क्या होता है, h square equal to p square plus b square होता है, तो 13 का square equal to p कितना है आपका x- 7 का whole square plus base का square x square निकल के आ गया टेके तो 169 equal to 1a का square plus b का square minus 2ab plus x square निकल के आ गया टेके तो 2x square 2x square minus 14x plus 49 minus 169 equal to 0 हो जाएगा então 2x square minus 14x minus माइनस में 120 इकल दो जिरो निकल के आगए ठीक है तो यह एकस स्क्वेर माइनस में 7x माइनस में 60 इकल दो जिरो निकल के आगए यह बन गया हमारे पास quadratic equation ठीक है जोगान सुनना तो multiply करने पर माइनस का 60 और वैसे आना चाहिए माइनस का 7 तो माइनस का 12 प्लस में 5 और माइनस 12 इकल के बरावर ठीक है तो एकस माइनस 12 एक तरफ कर लो और आपका आगया एकस प्लस में 5 एकल जीरो तो नेगेटिव होता नहीं ना ऐस साइड का भी तो यहां से से बारा अंसा निकल के आगया अब एकस हमारे पास 12 निकल के आगया तो अगर एकस 12 है तो आपका एलटूट 5 सेंटिमेटर निकल के आगया और यह आपका बारा सेंटिमेटर निकल के आगया तो बारा पांच और टिरा आपको पता, также ऑढरा है थूट्याहरस ट्रिकल भी बनाती है ऐसाया ओके चलो नेक्स्ट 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 Maybe a cottage अंस्टिरि प्रोड़ूटि शा Smith number of pottery articles in a day एक industry है वो मिट्टी के कुछ articles बनाती है एक दिन के अंदर ठीक है it was observed on a particular day that the cost of production of each article was three more than the twice number of article produced on that day जितने article उस दिन produce हुए है एक article का जो cost है उससे दुगने से तीन जादा है तो total cost 90 की हुई है बताना सब कुछ ठीक है simple है तो माल लो let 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 x articles produced on that day माल लो x article produced उस दिन हुए थे तो cost of each article क्या होगा दुग्या बोला असने three more than twice दुगने से तीन जादा है अब इतने article बने है और एक ही कीमत इतनी है तो x multiply by 2x तो कीमत कितनी कुल उसन प्रोडक्शन हुआ 90 रूपे का ठीक है नब्र हुआ ना तो 2x स्क्वेर प्लस में 3x माइनस पे 90 इकल जीरो निकल के आ गया ठीक है तो यह आपका quarter equation बन गया तो multiply करने पर माइनस का 180 और वैसे आना चाहिए आपका 3 तो मेरे कहलते 15 माइनस से 12 तो बनाओ 2x स्क्वेर प्लस 15x माइनस का 12x माइनस 90 इकल जीरो तो x कौँन कर लो 2x प्लस में 15 माइनस में 6 कौँन कर लो तो 2x प्लस में 15 तो आगे 2x प्लस में 15 एक तरफ और x माइनस 6 एक तरफ एक तरफ एक टो जीरो यह हो नहीं सकता तो x जो है आपका 6 निकल के आदेगा x आपका 6 निकल के आगे ठीक है तो उस दिन 6 आर्टिकल जो है produce हुई थे औरוח cost of cost किटने हो एक आर्टिकल का तो 2 in 2 x प्लस में 3 तो ्लस में 13 तो एक आर्टिकल 15 रुपे का है और उस दिन 6 आर्टिकल produce हुई थे बारा प्लस में तीन पंदरा तो एक आर्टिकल पंदरा रुपे का है और उस दिन छे आर्टिकल प्रोड्यूस हुई थे छे आर्टिकल बने और एक की जो कीमत है वो इतना है ठीक है आगे चले आगे चले आगे चलते next example find two consecutive odd positive integer पढ़ा में ध्यान दो यार पढ़ा में ध्यान दो find two consecutive odd positive integer sum of whose square is 290 odd number है अगर एक one माना तो दूसर तीन होता है वाला plus two होता है तो मान लो let two consecutive odd numbers are one and x and x plus two sum of whose square जिसके square का sum तो इसका square इतना होगा और इसका square यह होगा कितना है इस तम आपका इस इकोड़ी निकल के आगया तू काड़ काड़ों में एक स्क्वेर प्लस में तू एक्स मैंस से 243 इकोड़ी इस थार्टीन और 11 का बनेगा थार्टीन और 11 तो एक्स स्क्वेर 11,13 इस राइट आंसर रुक्या ड्रेम बेंग बेटा क्यों ऐसे हरकते कर देगा पढ़ लो यार पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो ह тай ने पूँरों में ने नेक्सट ये बहुत इंपॉर्ट है आपपे स्त्रीम डाउन इस्त्रीम वेरे इंपॉर्टन तुम करहें अप प्र स्त्रीम डाउन ना 76 यह कोसं आयेगा आप पर स्त्रीम डाउन स्त्रीम आता हैizers arms सुलो ध्यान से सुलो ध्यान से मद हूँ पबेटा डैली से अब मोटर बोट हूज स्पीड देखो दो केस होता है एक यहां बनाओ अप स्ट्रीम का और एक केस बनाओ ड्रॉट्रीम का तीन ही चीज़ लिखने है कौन कौन सी स्पीड डिस्टेंस बस यह तीन चीज़ लिखना है अब बोट की स्पीड अठारा किलोमेटर परती घंटा है यहां जा रही है और पानी इस दिशां भेहरी है तो इसको बोलते हैं अप स्पीड निकाल लिए तो माल लेते हैं लेट दा स्पीड अव यह पहले लिखने है लेट कर लेट पर आब सूनो जान से माल लो बोट यहां जाना चाहती है और पानी का बहाव उल्टा से खीच दिये, तो overall speed क्या होगी, कम हो जाएगी, तो कितनी कम होगी, minus x, तो क्या हो जाएगा, speed हो जाएगी, तुम्हारी overall 18 minus x, बोट आगे जाना चारी है, पर यह धक्का कर रही है, अब distance कितना 24 है, और time नहीं पता, मानलो T1 लगता है, तो plus हो जाता है, तो speed हैं पर 18 plus x हो जाएगा, distance 24 रहागा, time नहीं हो T2 मानलो, हमेशा upstream में time ज़्यादा लगता है, अब क्या बोला है, सने, takes one hour more, upstream, upstream में 1 गंटा जादा लगता है, downstream के मुकाबले, तो upstream में समय जो है, downstream के मुकाबले 1 गंटा जादा लगता है, time क्या होता है, time होता है, distance upon speed, तो 24 upon 18 में x is equal to 24 upon 18 plus में x और प्लस में 1 निकल के आगे, बस यह करना होता है, अब इस दोन्स कुछ नहीं खत्म होगे, अब solve करता है, बस इदा लगता है, तो आगे 24 upon 18 में x, माइनस 24 upon 18 प्लस में x, 24 कौन कर लो, 1 upon 18 में x, माइनस से 1 upon 18 प्लस में x, 24 ठीक है, तो 18 प्लस में x, माइनस में 18 प्लस में x, अपाउन पे 18 का स्क्वेर माइनस में x का स्क्वेर, ठीक है, साहिए सारे चेक्रों साहिए यहां तक तो 18 से 18 खतम हो गया 2x 48x 48x एकुल हो गया 18 स्कार 324 उता रहाइट yes solve करेंगे इदर लाव रहो है तो x स्कार प्लस में 48x माइनस 324 एकुल हो जिए यह बन गया कॉड रिडिक एकुईशन यह बन गया कॉड रिडिक एकुईशन अब इसके में रूट्स निकाले रूट्स क्या क्या बनेंगा आपके 48 54 और 6 बनेंगे तो एक्स स्क्वेब 54 6x तो x कमन कर लो x प्लस में 54 माइनस सा 6 कमन कर लो x प्लस में 54 ठीक है तो x प्लस 54 एक तरफ करेंगे और और यहां पर x-6 एक प्लस निकल के आगया तो नेगेटिव हो नहीं सकता तो x6 निकल के आगया तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम के है 6 किलोवेटर पर आवर कि स्पीड ऑफ ठीक है कि स्टेश थैंक यू सो मच यार बहुत अलग मनाता था है कुछ लोग यहां पर स्रीफ बैटके निभा निभी वालग यहन खेल रहे हैं अरे पढ़ लो यार थोड़ा पढ़ लोगे माब आपको कुछ अंदुस्टी मिलेगी और तुम्हें भी है कि है कि है कि है कि मिल्कुल जिसको नींद बहुत ज़्यादा आ रही है वह सो सकता है ठीक है ठीक है तो तो तुम आराम से जो है रेस्ट कर लो कल रिकॉर्ड देख लेना पर मैं ख़रम करके सोंगा ठीक है कल पीवे क्यों शाम में कर दूँआ मैं तो नेक्स्ट आव एक कोशन माई पर आट से दस समफ रैसी प्रोकल अफ रह्मान एज त्री एर्स अगो एंड पाइप एर्स फ्रॉम नाओ तो वन अपॉन त्री तुमान तल लेट रह्मान्स प्रेजेंट एज भी एक्स एयर्स ठीक है तो त्री एर्स अगो त्री एर्स अगो यह पर इससे निड़ नहीं है ठीक है सिंपल नी बात है एक्कॉर्डिन टू कोशन लिखोंगा तीन साल पहले एक्स माइनस त्री एसी प्रोकल और पांच साल बाद वन अप्पॉन ट्री हो जागा सिंपल एक्कॉर्डिन टू कोशन लिखे साँल करो चिपका दो पर आठो तो एक्स प्लस में 5 प्लस में x मैनस 3 अपॉन पर x मैनस 3 careful x प्लस में 5 यह आपका वन अपॉन ट्री निकल गया ठीक है तो 2x प्लस में 2 तो6 2x plus 2 देखे, upon पे तो x square plus में 5x minus में 3x minus का 15 equal to 1 upon 3 के बरावर टेके तो हो गया 3 multiply by 2x plus में 2 बरावर में हो जाएगा x square plus में 2x तो 6x plus में 6 equal to x square स्क्राइब हising 5 खumed हो गया टो एक स्क्वेश्थ में ₹- 6 जी घंब है टो ऑसमे फूइब कर लवत स्क्वेश्थ माइनस में ₹- एक सुदिश्थ मैं प्लस थे खने एक लुट जी 12 ंum X-3 एक तरफ और X-7 एक तरफ तो यहां से आपका X जो है वो 3 निकल के आ गया और एक आ गया मैनस 7 तो लेंगे नी X-7 लेंगे नी क्योंकि माइनस 7 लेंगे तो पुनर जनम पहुंच जाएंगे तो तीन साल का है वो ठीक है तीन साल का होगा नहीं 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 अवे एक कर दिया अगर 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 यह आपका आएगा यह प्लस में एगा ठीक है यह प्लस में एगा तो X X प्लस में 3 माइनस में 7 X प्लस में 3 तो यह तुम लोग रौंग केर ना पहले तुम लोग रौंग के रहे ते मुझे गुस्सा आ रहा था और तुम लोग रौंग केर तो मुझे खुशी है कि चलो तुम जगे होए हो मतला बच्चे जगे होए है यह देखके मुझे बहुत खुशी हुई next in a class test the sum of sephali marks in mathematics and english is 30 so sephali के marks किस किस में आई है english देखो कितने कम देख लिया इसके लापरवाइक नतीजा अगर तुम लोग भी ऐसी पढ़ोगे नहीं तो यह होगा तो in a class test sum of sephali marks in mathematics and english math और english में देख लो भाई इसके लापरवाइक नतीजा 30 नमबर आए इसके तुम भी चार दोगा 30 नमबर आए तुमारे ठीक है अच्छा शिक्तिश ठीक है देखते हैं इसके बाद chapter 6 कर लेंगे तुरंदी उसके बाद देखते हैं अगर और और लंबा इंग्लिश के हैं और इंग्लिश के हैं और इंग्लिश में कम हो रहे हैं तो 30 मैंनस में X मैंनस में 3 तो 27 मैंनस में 3 ठीक है The product of their marks is 210 तो जो marks है उसका product 210 निखल के आगे है इसका product जो है 210 निखल के आगे है ठीक है तो X से कर रहा हूं 27 X मैंनस में एक्या कर दिया हो है X स्क्वेर प्लस में 54 मैंनस में 2 X एक्यल 210 27 मैं से 2 हो गया 25 X एक्या कर दिया और मैंनस में X स्क्वेर एक्यल 210 मैंनस में 54 सबको लगे जारो X स्क्वेर माइनस 25 X और प्लस में 6 सही है कोई दिक्कट यह तक 12 और 15 कितने हो 12 और 3 कितने होते है बई ठीक है 12 और बनेगा 12 और यह साब किताब बनेगा तो X इस पर जिसको नींद आ रहे हैं बार बार कह रहा हूं वो सो सकता है कल रिकॉर्डट देख लेना ठीक है मैं यह नहीं कह रहा है कि करके जाओ तुम लोग रिकॉर्ड देख पर मैं करके सोंगा आचाया कुछ भी हो जाए तो तो X-13 एक तरफ और X-12 एक तरफ एक पुड़ी तो यहां से X आपका 13 आ गया और यहां से X आपका 12 निकल के आ गया तो दो केस बनेगे दो केस बनेंगे दो केस क्या मालो मैं उसके 13 आया है तो इंग्लिश में कितना हैगा 17 और मैं तुमें बन रहे हैं एक बार 12 यह दो केश बन रहे हैं हाँ 13 और 12 दोनों इसाब कुता बने हैं ठीक है लोग एक एक सो के उठे हैं साब बास next the diagonal of a rectangle field is 60 meter more than the shortest side तो माल लो भाई जड़ो टीक है श्वटाओट से लेट शौर्टर साइड भी एक स ठीक है तो diagonal कितना होगा 60 meter more than the shorter x plus 60 longer side 30 more है तो longer कितना हैगा यह पाइथर्गरस बनाएंगे डाइगल के साथ तो सबसे बड़ी साइड़ का स्क्वेर इकोड़ कितना आगे है छोटी साइड़ का स्क्वेर क्यों देखो ना अड़े rectangle ऐसा दोता है यार अब देखो तो यह लग रहा है longer side shorter side और यह पाइथर्गरस लगादी है पाइथर्गरस लगादी है ठीक है तो a का square प्लस में b का square प्लस में 2ab is equal to a का square प्लस b का square प्लस 2ab प्लस में x square ठीक है अब इससे तो एक खतम हो गया सबको वाले के जावों में x square प्लस में 60x माइनस 120x प्लस पे 900 माइनस 3600 equal to 0 ठीक है तो x square माइनस में 60x माइनस में 2700 equal to 0 ठीक है यह बन गई quadratic equation ठीक है चलो नब्य और 30 बने गई है एक स्कुर माइनस में 90x प्लस में 30x माइनस 2700 equal to 0 ठीक है तो x कोवन कर लो x माइनस में 90 प्लस में 30 कोवन कर लो x माइनस में 90 तो x माइनस 90 एक तरफ और x प्लस में 30 एक तरफ equal to 0 हो जाएगा यहां से x आपका 90 निकल के आगे side कभी negative नहीं होती तो x आपका x क्या था shorter side 90 आगे तो यह आपका 90 हो जाएगा सारे लिखो बैठके तो यह कि मीटर और धैड़ सो मीटर कि तीनों साइड जो आपके निकल के आज आगे ठीक है कि परशेट चला गया है कि ए एम थैंक यू सो मच मेडिको थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच जैश्री राम हां यह दो गटे खल रहा है पता हैं वह दो गटे पहले होता न तो हो जाता वह दो प्रेइनवाला कोशंग बहुत इंपोर्णने अद ट्रेइन ट्रैवल थी सिक्स्ट किलोमेटर है निफोर्म स्पीड यह इंपोर्णने पेपर में आता कसा तुम लोग घवराजाते हों तो मालो लेट यूनीफोर्म स्पीड x km per hour माल लिया distance कितना है 360 km और time माल लो t hour यह case 1 है अब बात करते है case number 2 की case 2 में क्या बोल रहा है if the speed had been 5 km more अगर speed 5 km per hour ज्यादा हो जाए तो speed कितना हो जाएगा x plus में 5 km per hour एक घंटा पहले से कम लेता है distance same है 360 km है और time पहले के मुकाबले एक घंटा कम लेता है अगर यहाँ पर बात करूँ में तो time कितना आएगा जान सुनना यहाँ पर बात करूँ time आएगा distance upon speed और यहाँ पर time बात करूँ तो distance upon speed निकल के आगे इतना प्यूस थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच पर सूपर चैट देखो आप टी के लिए पुट करें यहां पठीके तो हो जाएगा 360 upon पर x माइनस इधर आएगा 360 upon पर x प्लस 5 यह आपका 1 के बरावर निकल के आगे है 360 कोवन करो तो 1 upon पर x माइनस में 1 upon पर x प्लस 5 यह तुम्हारा 1 के बरावर निकल के आगे है तो 360 x प्लस में 5 माइनस में x upon पर x स्क्वेर प्लस में 5 x यह तुम्हारा 1 के बरावर निकल के आगे है इससे कटम तो x स्क्वेर प्लस 5 x कितना जाएगा 0, 36 5, 3, 15 कितना आएगा है 3, 16 टूपर 800 यह आएगा क्या बने इस आगे है प्लस आगे है कि बदाने क्या इसाब किता बने का फ्रावट करता हूं जल्दी बनेंगे बताओ 45 और 40 बनेगा क्या हाँ 45, 40 तो 45 टीक है x कोवन करो x प्लस में 45 माइनस 40 कोवन करो x प्लस 45 टो x प्लस 45 एक तरफ और x माइनस 40 एक तरफ एक टरफ एक टो जीरू टीक है यह आसे आपका x माइनस 40 एक टेकल जीरू आ गया x जो आपका 40 निकल के आ गया तो speed क्या थिया उसकी 40 किलमेटर पर दिया हावर टेक है train की speed क्या थिया थिया 40 km per hour is the speed of, टेक है? चलो, next next, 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 next बहुत जादा नहीं है, इसका भी होने वाला, टेक है? ये बहुत important water tap वाला, काफी बहुत important कोशन नहीं है, बहुत बहुत बारा है वाला, ज्यान सुनना confused होते हैं बहुत जाथ हुआ तुम लोगे together can fill a tank in 93.8 hours, टेक है? the tap of larger time it takes 10 hours less than the smaller one, तो let smaller जो है smaller tap fill tank separately in in मालो x hour तो larger tap क्या होगा? larger tap जो है, वो 10 गंटे पहले, तो x-10 अब ऐसे कोशन को न, अमेशा माना करो, tanky में कुल पानी एक है, वन माना करो फ्रेक्शन है, तो देखो, x घंटे में छोड़ा tap टंगी फूल कर देता है, तो एक घंटे में one upon x part भरता है, सेम ऐसी, बड़ा वालम, x-10 hour में टंगी फूल कर देता है, तो वन आवर में कितना बरता है, one upon x-10, तो यह आपको ध्यान में रखना चाहिए, इस तरीके से, तो मैं लिखेंगे, part of tank, filled by smaller tap, in one hour, एक घंटे में कितना भरेगा, one upon x, तो part of tank filled by larger tap, one upon x-10 निकल के आगे, तो टुगेदर, टुगेदर, टुगेदर एक घंटे में कितना भरेगे लोग, one upon x, प्लस में one upon x-10, तो यह एक घंटे में तना भरते हैं, और कितने घंटे तक चालू है, 9, 3 upon 8, और 9, 3 upon 8 क्या होता है, 9, 3 upon 8 क्या होता है, 9, 3 upon 8 क्या होता है, तो 8, 9, just 72, 75 upon 8, इतने घंटे तक लगाता चलता रहा, तो इसको multiply कर दो, तो tangy full, one माना हमने इस तरीक से, यह concept होता है, यह इसका concept होता है, इसको नीन आ रही है, वो सो सकता है, बिटा, यह नहीं कह रहा कि तुम जगे रहो, सो सकता तुम ठीक है, record देख ले, record मिल जाएगा, तो 1 upon पे x, plus में, 1 upon पे x minus में 10, एकोल कितना हो गया, 8 upon 75, तो x minus में 10, प्लस में x, upon पे x square, minus में 10x, इसकोल होगे, 8 upon 75, cross मिला करेंगे, तो 75 multiplied 2x minus में 10, एकोल जाएगा, 8 multiplied by x square, minus में 10x, यह tap वाला caution बहुत important रहता है, ध्यान रखना, ठीक है, तो 150x minus में 750, एकोल टो 8x का square, minus में 80x, ठीक है, तो सब को दले के जाएगा, तो 8x square, minus में 80x, minus का 150x, और प्लस में 750 एकोल जीरो, ठीक है, तो 8x square, minus में 70x, ठीक है, प्लस में 750 एकोल जीरो, यह आपका quadratic equation बन गया, ठीक है, तो यह आपका quadratic equation बन गया, बाकी इसका जो है, आंसर कितना आ रहा है, वो देख रहे तो में, ठीक है, 25 और 15, पंदरा, ठीक है, इसको solve कर ले हैं खुझ से, ठीक है, क्या जबर हो गिया, क्या जबर हो गिया, अच्छ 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 अच्छ, 230 आएगा, अब ठीक न, 230 आएगा, 230 आएगा, 230 आएगा, 230 आएगा, ठीक है, हाँ, तो इसको तो तुम खुझ से solve कर ले न, यह कॉर्ट एक्विशन मैंने बना दिया विश्या कुछ नहीं है इसको खुछ से अफॉल गलना यह दू यूर्स इल्फ है उसे सॉल गलना आंजर जो पंद्र और पचीश सिंकल कहाँ पर कि यह होगा ऐसी चलो जली चेप्टर खतम करते हैं आए एक यह स्कुर मान लेते हैं तो X-Y कितना 4 तो X आ गया 6 प्लस Y तो X की जगह हम लोग 6 प्लस Y पुट कर सकते हैं एक जगा 6 प्लस Y पुट कर सकते हैं तो 36 प्लस में Y का स्क्वेर प्लस 12 Y और प्लस में Y का स्क्वेर इकल तो 468 निकल के आ गया तो 2 Y का स्क्वेर प्लस में 12 Y प्लस में 36 माइनस में 468 यह आपका 0 के बराबर हो जाएगा तो 2 Y का स्क्वेर प्लस में 12 Y माइनस में 4 32 एकल 0 हो जाएगा तो y का स्क्वेर प्लस में 6y माइनस में 2 तू जब 4 तू जब 2 जब 2 जब 6 है एक पुड़ जिरू ये आपका 40 कुशिन एकल के आएगा ठीक है ठीक है बात सुन्वाई नहीं आई 18 और 12 ठीक है 18 और 12 गई साब किताब बनेगा तो y स्क्वेर प्लस में 18y ठीक है माइनस से 12y y कोवन कर लो y प्लस में 18 माइनस से 12 कोवन कर लो y प्लस में 18 तो y प्लस में 18 एक तरफ और y मैनस 12 एक तरफ एक उड़ जएगा negative होनी सकता side का भी length नहीं हो y आपका बारा निकल के आगे तो एक्स एठारा आगिया और वाई जो हमारे पास बारा निकल के आगी करें करें कि सर नीज नहीं आ रही अरे नहां लिए ना अपने नहीं आ करते गिरिराज की कि इसकिसने गिर राज की परिक्रम डिए बरिंदा में तो महां पर जो है हम गए थे हुँ है ठीक है तो वह दिन याद आ गया तो प्रॉपर हमने 11 12 बजे रात के परिक्रमा शुड़ हुआ था थो तो पूरा सुबह 9-10 बजे परिक्रमा खत्म होई थी तो तो वैसा ही सर मैं व्रिंदाबन से ही यह अरे वहाम अधूख बहुत बड़िया तो मुझे ऐसा ही ऐसा ही फील हो रहा है जैसे मैं गरीडाज की परिखमा कर चल चल की और उस समय तका हो बहुत aliens हों कर रहा है कि वैसा ही फिल था में वैसे चेक्क है चलो वाटिका बेसिक वालोगे सिंबल है इंसे आटी दें डू पीवाई क्यू प्रावन सॉल्फ अरे वाँ मत्वरा वाले कितने सार है है यार सहर मनमचे से 200 हो गए हां वही वही चलब हुए चैप्कर फोर का लास पार घर का लिकालने 1 7 एक लंस य सी यह अपका जिरो के बराबर होधा हे सी मैनस 4 AC 3 0 तो k square माइनस में 4 14 0 निकलके आगया k square 24 निकल के आगया k कितना आगया plus minus root 24 24 plus minus 2 root 6 यह open करते पहले k x square minus 2 k x plus 6 equal माईनस का स्केयर माइनस फौर के कितना सिख्स एक जीरो हो गया तो 4K का स्क्वेर माइनस में 24K एकोल तो 4K क्रलो के मैंनस के सिख्स एक जीरो जाएगा तो यहां से एक बार के 4 के 0 कर लोगे और एक बार k-6 equal to 0 तो यहां से k 0 आगे पहला वाले case से और दूसरे case से k जो है आपका 6 निकल के आगे है तो 0 और 6 जो है आपका answer निकल के आगे है ठीक है 0 और ठीक है और 6 ठीक है तो अभी हम चलते है अभी congratulations कौनवन से chapter हो गया हमारे पास देखो भई कौनवन हो गया हमारे पास ओके यह तो हो गया हमारे पास कौनवन से हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 12, 13, 15 ओल्मोस सारा डन हो चुक है ठीक है दो तीन चप्ट रहते है 6, 7 और 14 6, 7 और 14 रहता है ठीक है तो एक काम करते है हम लोग ठीक है एक काम करते हैं लोग एक काम करते हैं चैप्टर नमर 6 कर लेते हैं अभी ठीक है चैप्टर 6 करते हैं फिर 7 और 14 हम लोग उसके बात कर लेंगे पर छोड़ेंगें कुछ नहीं हो ठीक है है ना हाँ है कि अरे सक्ष्ण बताया तो मैंने है हाँ 14 रहन देते हैं 6 और 7 कर लेते हैं तो चलिए 6 शुरू करते हैं अपना चलिए 6 शुरू करते हैं 6 में ज्यादा कुछ खास नहीं है एक मेटा मैं तब से खड़ा हूं यार तोड़ा चेरे बैड़ जाओ कितने आनन्द की अनुभूती हो रही है वाव वाव कि अधा आगया एक मट्रू जोयर है ना पॉटी ने देते हैं कि पॉटी ने देते हैं बेकार है भाईया मैं तो तूटी है कि अभी थोड़े रुख जोयर करते हैं करते हैं करते कर सब करें रहें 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 है कि अधिकर पीशे कोई यह तीन बजगे पर तुम्हें तीन बजगे चार वए तो ब्रहमुर शुरू जाता हैं कि अधिकर करके रहेंगे करके रहेंगे अधिकर कि अधिकर के तनुग्यों सब्सक्राइबर चेक करता हूं ठीक हैं कि सब्सक्राइबर चेक कर लो मैं कितने हो गएं तो किसमें दिख रहें सब्सक्राइबर तुम्हें कि सब्सक्राइबर हो गए हमारे तो सेवेंटीनाइन और वन सेवेंटी अच्छी बात हैं कि कि अनुद के नोत हो एक बैठ के साब आ और आ हो जा रहा है हुँँग्यों है कि तूश्मयों ते ना अच्छा ओड़ा कि इस अच्छा अच्छा कि टूके इंक्रेज्ट आए रात में नहीं पढ़ना होता क्या रात ने पढ़ना ठीक तो नहीं हो लेकिन एक्जाम चलता है पियों करके चलो रहिए अब सिस्थ करते हैं haunted chair भूत कैद वतस में चलो अब चुरू करते है चैप्टर 6 त्राइंगल ज्यादा नहीं है चैप्टर 6 पे ज्यादा नहीं है किवल 6.2 है और 6.3 है उसमें सिर्टेट कोशन है पांच है पांच है तो ज्यादा कुछ नहीं है पड़ा पड़ से करते हैं खतम करते हैं चलो कह र लाइन से आपने ट्राइंगल ढूड़ लेना और बीपिट लगा के छोड़ देना खतम करो ओके तो हमने क्या बोला फैस्ट हम क्या लेते पहरा हमने लिया कि बाए डी जो है डी पैरल है ओक्यू के देखो नहीं से डी पैलल है ओक्यू के ट्राइंगल कोशन हम बनेगा पी पीए अपॉन पे एक्यू तो पीए अपॉन पे एक्यू निकल के आदेगा ठीक है अब पीडी कितना अपने पास अरे कुछ नहीं है ऐक्विशन फर्स्ट होगी वें सेम ऐसी दूसरे में क्या बोल रहा है डी एफ जो है ओ और के पैरल है डी एफ और के पैरल है सटिंड क् डियो जो है वरार किसके आएगा पी एफ अपान एपार की यह आपका सेकेंड एक्टल क्या रही है प्रॉंब फर्स एंड जेकिड क्या मिला हम लोगों प्रॉंब फर्स एंड रात कुछ रहा है कि इत्ति रातों किसको बहुत चड़ रहा है चलो क्या मिला में हमें मिला कि P E अपॉन पे E Q जो है बराबर आगया P F अपॉन पे F R के ये हमें मिला अब ध्यान सुना क्या बना ये ये बना P E अपॉन पे E Q बराबर P F अपॉन पे F R अगर मैं ये बीच का भूल जाओं अगर मैं ये बीच का सारा भूल जाओ, ये पार्ट भूल जाओ, ये भूल जाओ, ये बूल जाओ, ये बूल जाओ, ये बहुल जाओ, ये, और ये भी, और ये भी, क्या बना, P upon Eq, P upon FRK, तो यहाँ पर Converse of BPT लगा सकते हैं, तो क्या बन जाएगा, EF जो है, Qr के Parallel बन जाएगा, यूजिंग कनवर्स ऑफ बिपिटी तो यूजिंग कनवर्स ऑफ बिपिटी हमें क्या मिला और एफ जो है वो क्यूर के पहले एफ इस पहले तो क्यूर बाह सब्सक्राइब यूजिंग क्या है नेक्स्ट एबी सीडी इस ट्रेपीजियम इन विच एबी इस पैरलेल तो डी सी एन इस डागनल इंट्रसेक इच अधर एड़ पॉइंट ओ ट्रेक है तो ट्रेपीज अपने पास दे रखा इस तरीके से तो यह हो गया ए वी ठेक है और सी और डी और ओ पॉइंट पर इंट्रसेट कर रहा है चाहिए चाहिए तो देट ओ वह कोडों वह कोडों बरावर प्रूफ ने तिम्पल है आई करते हो वह कोडों को तो ओ बो कोडो इस ट्रैंगल का पाइट है यह पैरलल है यह बरावर होगा ये इसके बराबर होगा और ही खाम कटन ठीक है तो एंट ट्राइंगल AOB and ट्राइंगल COD ठीक है तो एंगल A बराबर में एंगल C ठीक है और एंगल B बराबर में एंगल D क्यों? alternate interior angle बोलो alternate interior angle alternate interior angle ठीक है क्लिर यहां तक तो हम बोल सकते हैं by using by using angle angle triangle A, O, B जो है वो similar है ट्राइंगल C, U, D, K जब दो ट्राइंगल सिमिल तो corresponding side का ratio सेम होगा ठीक है तो O upon पे को बराबर में बो और यहां पर डो बराबर होगे arrange वा नहीं हुआ बो को नीचे लिया हो O के नीचे बो आ गया और डो के ओपर को आ गया तो O, Bो, Kodo hence proved तो होगया हमारे पास O, Bो, Kodo ठीक है? ठीक है अंच? O, Bो, Kodo is the bright answer हाँ चलो, next चुक्क है? आठ गंटे हो गए चलो, यह chapter कर लेते हैं 7 और 14 अगर नहीं हो तो रहें नहीं कोई बात नहीं ठीक है? एक्जामपल है, कोशन द्यान रखना बड़े अधा कोशन है मैंने यहां पर लिया है अगरल ओफ हाइट नाइंटी सेंटी मीटर नाइंटी सेंटी मीटर में कर दो walking away from the base of lamp post यह lamp है, इसके base से आगी तरफ move कर रही है यहां move कर रही है और करते करते यहां पर आगी कितने speed कितनी है? 1.2 meter per second इसकी speed है speed कितनी है? 1.2 meter per second इसकी speed है find the length of shadow after 4 seconds 4 seconds के बाद उसकी कितनी shadow 4 seconds के बाद वो D point पर आ चुकी है 4 seconds के बाद तो BD distance कितना होगा बताओ BD कितना हो गया? speed मन टाइम कितना 4 4.8 समझे? यह आपका 4.8 meter पर रखा है लड़की की head कितनी है? 0.9 है और यह कितना अपने पास? 3.6 है इसको X माल लेते हैं तो यह common हो गया यह भी 90 है भी 90 तो दोनों triangle छोड़े triangle और बड़े triangle के head similar हो गए जब दो triangle similar होता है corresponding side का ratio same हो जाएगा चलो तो 3.6 बड़े वाले में छोटे अलों 0.9 बड़े वाले पर X प्लस 4.8 और छोटे वाले पर X यह 4 हो गया 4X एक्वाल टो X प्लस 4.8 3X is equal to 4.8 और X कितना आ गया 4.8 upon 3 तो X आ गया 1.6 तो 1.6 मीटर जो है उसकी shadow होगी निबाने भी वाले हरका चालो गई मत करो यार निबाने भेल हरकते मत करो यार चलो next फ़स 6.3 हो जाए कितने बज़ गए हैं वाई तीन बज़ गए है फ़स 6.3 हो जाए उसके बार हम लोग छोड़ सकते हैं तेके हैं असान होगा असान होगा यह और कर ले फिर हम चलते हैं A, B, E A, B, E जो है कॉंगनेट है A, C, D के जब दो ट्राइंगल कॉंगनेट होते हैं क्या कर लोग जाके लिख लो A, B बरावर होगा A, C के यहां सुनना है और A, D बरावर होगा A, E के इसका रेशो लिलूम है क्या बनेगा A, B अपॉन पे A, D बरावर होगा A, C अपॉन पे A देखो हमने यहां से रेशो उठाले रेक्ट बने यह क्या आया देखो दहां से A, B अपॉन A, D और A, C अपॉन A, E दो करस्पोंटिक सर्गर रिश्चियम होगा और अंगल A क्या है common अंगल A equal to अंगल A क्या है common by side angle side triangle A, D, E जो है वो सिमल होगा triangle A, B, C तो छोटे और बर triangle सिमल होगा है ना देखो भई या देखो next A is a point on a side A, D produce of a palogram A, B, C, D तो A, B, C, D कोई palogram है इस तरीके से इसको बढ़ा दो आगे जोड़ो हैं पर ठीक है तो A, B, C, D कहां कट कर रहा है F point पर कट कर रहा है show that क्या फोटो कर रहा है A, B we have to prove that triangle A, B, E is similar to triangle C, F, B A, B, E यह बड़ा point है और C अच्छा यह वाला triangle और यह वाला triangle बड़ा triangle यह triangle ठीक है बता वही सोतो नहीं कहें मुझे बताओ क्या क्या दोना बराबर है बता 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 से देखो इस triangle पे angle A और इस triangle पे angle C बड़ाबर है एंगल A एक्वल टू एंगल से Q opposite angles are equal in parallelogram opposite angles are equal in parallelogram दूसरा यह इसके parallel है यह Z बन रहा है यह जो angle है वो इस वाला angle के बड़ाबर होगा आया ना तो A, E, B angle A, E, B equal to C, B, E alternate interior angle तो हम बोलेंगे by angle angle triangle A, B, E is similar to triangle तो angle angle criteria से दोनों triangle जो है आपके वो similar हो कहें ध्यान दो ध्यान दो हा बिल्कुल बिल्कुल छोड़ देंगे चोड़ देंगे next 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 Okay in the given figure prove that ABC ABC or AMP, बहुत असान है तो, देखो, ABC और AMP में, A, B, C और AMP, angle A common है दोनों में, दो ची बतानी होती है, इसमें देखो Zanska से, तो angle A equal to angle A क्या है common, और इस ट्राइंगल पर एंगल बी और इस ट्राइंगल पर एंगल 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 केवल हमें दो ची चाट रही है इस पूरे एक साइड में एक अच्छी बात ही है कि हमें केवल दो एंगल चाट रहे है तो एंगल एक कॉमान है दोनों में यह भी 90 अब चेक करो लो कौन सा चाहिए मैं सी यह चाहिए यह कतम होगे जब दो ट्राइंगल सिम्लर हो गए तो करेस्पाणिक सड़ का रेशियो तो सेम हो गई ना बोलो हाँ एजी है हाँ चलो नेक्स्ट नेक्स्ट क्या बोलो हाँ सुनेंगे इन फिगर एज़ा पॉइंट ऑन साइट सीवी प्रोड्यूस ठीक है ओके ओके करा एबी एबी जुहें एसी के बराबर दे रखा है तो यह को सिंपल सी बात है भेले क्या लिखे हो haha A B अगर A C के बराबर है तो A B के ठीक सामने कोउन सा एंगल C और B बराबर होंगे ऑंगल C zi equal to एंगल B Q एंगल ऑप्यम एक्वल एंगल अपोजित वखsti और ऐक्रम गीडीण क्या परूरॉफ क मा अटरà conservatives टो वाला और ECF चिक है दो लेटे हुए है लेटे वाले तो इस में तो इन ट्राइंगल ABD एन ट्राइंगल ECF तो ABD में D9 डिग्री है यहां पर एंगल D equal to यहां पर किता है एंगल F इच 90 डिग्री टेकर इस ट्राइंगल पर एंगल B इस ट्राइंगल C के बराबर है उपर से निकाला भी गिवन बस खतम हो गया बाई यूजिंग एंगल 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 ट्राइंगल ABD जो है वो सिम्लर होगे ट्राइंगल ECF के बारिश हो रही है अच्छा जी नेक्स्ट ओके सेकिंड लास्ट कोशन साइड AB BC और AD यह गिवन है जान सुरना किरें साइड AB BC और AD और ट्राइंगल ABC और रिस्पेक्टिवली प्रपोर्शन तो साइड PQ और और पीम यह वे गिवन है प्रपोर्शन दे रखें क्या शो करना है भाई ABC ट्राइंगल प्यक्यूर के सिम्लर हो जाए कोई दो ट्राइंगल से अगर इस्ट होता ह या फिर कर्रस्पोर्णिंग एंगल से मोज है कुछ भी या फिर SAS आयो जुगार लगाते हैं हम देखते कुछ काम का निकल जाए इस ट्राइंगल को इस ट्राइंगल को सिम्लर प्रूफ करना है तो मैंने का AB अपॉन पे PQ ठीक है और BC अपॉन QR ठीक है तो यह तो ट्राइ जारी शुच काम अदेगा AB अपॉन PQ बराबर आगया BC अपॉन Q बहार के तो गीवन था यह कोशन में गीवन था बस हमें क्या करना है बस अब हमें कुछ भी करके जो है एक काम करना पड़े क्या करना पड़ेगा एंगल B को CQ के बराबर दिखा दो इंक्लूडिंग क्या करती करता हूँ क्या करता हूँ देहान सुनना मैंने करा AB अपॉन PQ ठीक है जहाँ पर BC है ना आपका D AD मीडिये ने यह बायसेक करता है तो इसको में लिख सकता हूँ BC को ट्वाइस ओफ बीडी अपॉन ऐसी QR को ट्वाइस ओफ क्यूम बराबर में AD अपॉन PM दे रख रहे इससे खतम हूँ क्या आगया AB अपॉन PQ बराबर है BD अपॉन QM के बराबर है AD अपॉन PM के अब दो क्या निकल क्या आगया है यह कौन जी तीन सांट निकल क्या आगया देखो AB upon PQ और BD upon QM और AD upon यह triangle similar हो गए जब triangle similar हो गए तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं यह हमें बोल सकते हैं कि triangle को हम मन्सा ABD ABD जो है वो similar हो गए triangle के कौन से और PQM के PQM के similar निकल के आ गया जब यह similar है मतलब angle BQ के बराबर हो जाएगा तो angle B भी आपका angle Q के बराबर हो गया ठीक है यह हमने यहाँ से प्रूफ कर लिया तो हमने क्या यूज कर रहा हमने यूज कर रहा S A S by using S A S by using S A S ठीक है और triangle A B C जो है वो similar हो गया triangle P Q R K बोलो बास सभी को बोलो सभी बच्चों को समझे आई या नहीं आई 12.3 कर टे हैं बेटा रिशी आपको के विल NCRT और NCRT और आपका PYQ बास चलो basic वालोग लिए last question of chapter 6 last question of देखो जिसको नींद आ रहे है वो सो जाए हम पूरा करके सोएंगे जिसको नींद आ रहे है वो सो जाए हम पूरा करके सोएंगे chapter 14 भले skip कर सकते है but chapter 7 भी होगा जिसको नींद आ रहे है वो सो सकता है recorded मिल जाएगा कल आराम से देख लेना कर लेना कोई दिक्रत की बात ने ठीक है अब vertical pole length 6 meter एक vertical pole है जिसकी length 6 meter है वो shadow बना रहा 4 meter की A B और C same time पे टावर है PQR Shade 28 meter long shadow बना रहा है इसके height निकाल लिए है तो आपको बता है कि जो angular elevation same time में sun का सेम होता है C और R बराबर है ये 92 triangle similar है जब दो triangle similar होते हैं corresponding side का ratio same हो जाता है मतलब A B upon P Q बराबर पे BC upon पे QR निकल किया देगा ठीके तो 6 upon H equal to BC 4 upon P 28 तो H कितना आ गया है 42 meter आएगा चेक करो सबका answer 42 meter आएगा सब काहन चेक करो पड़ावट से क्या सबका answer 42 meter आया yes or no fast पी वाइक्यू कल चाम में होगा बिटा अब क्योंकि सुबह तो नींद पूरी करोंगे आर अपनी क्योंकि चार तो बज़ी के बजने ही वालें कैसे करोंगे फिर तुम लोग कौन चप्टर सिक्स है ना ठीक है 42 आएगा यहां पर हम लोग ने चैप्टर में 6 पी अच्छे से पुरा इनिसियाटी डिवाइस कर लिए आयूब आपको समझ में आगया होगा अब हमारे लास्ट चैप्टर करने की बारी यह लास्ट चैप्टर मेरे पास है बस आखरी चैप्टर है चैप्टर 14 रहन देंगे ठीक है चैप्टर 14 रहन देंगे ठीक है चैप्टर 14 हम लोग स्किप कर देंगे पूरे चार बच जान दो हाँ देक्षिद बहुत बढ़ी है लास्ट में बहली दस बच्चे रहे दो बच्चे रहे एक बच्चे कि रहेगा ठेक है जिसको नीद आ रहे है प्लीज वह सो जाए प्लीज सो जाए वह चलो चप्टर सब्सक्राइब इन क्लास्रूम फोर फ्रेंट्स आर सीटेड अड़ पॉइंट एबीशिडी चार विल ने दोस्त बैठे हुए थे मैडम थी निकायब थी चार दोस्त बैठे हुए आरा हमसे बाते कर रहे हैं एबीशिडी बनाके ठेक है को डिस्टन से बैठे हुए चंपा ने बहुत चमेली को यह दो बंक में गए थे चंपा और चमेली बंक में गए हुए तो चंपा आई चंपा पास बोली आईला चंपा तुझे लगता नहीं है कि एबीशिडी स्क्वेर बनाके बैठे हुए चंपा कहती है कि चलना जाना यहां से कामगर बना चल तो डिस्टनस फॉर्मूला से ए है 3,4 बताओ 6,7 बताओ 9,4 और दी बताओ 6,1 बताओ 6,1 बताओ इधित क्या था चलो के रिधे है ये करिश्णा पहले ए भी निकालते हैं कितना आएगा 4 का होल स्क्वेर प्लेस seven minus मैनले फॉर का होल स्क्वेर ये तो-3 का स्कवेर प्लस 3 का स्क्वेर, ठीक है, और 3 का स्क्वेर, 3 भार चलागे, यहाँ पर रूट 2 आगे है, ठीक है, दूछरा, 20 से निकालते हैं, ठीक है, तो 9 मैनस में 6 का होल स्क्वेर, प्लस 4 मैनस में 7 का होल स्क्वेर, तो अगे यहाँ पर होई आएगा, रूट में 3 का स्क्वेर, 3 का स् तो अगें थ्री निकल के आगे है फिर निकालते है सीडी कितना आगे है रूट में जोगि अगेन कितना निकल के आगएगा तो चारो साइड की लेंच बराबर निकल के आईए चारो साइड की लेंच जोए बराबर निकल के आईए अब यह आपका rhombus भी हो सकता है और यह आपका square स्क्वैर भी हो सकता है तो रोंबस और सक्वैर में इंता रहते हैं आपके डियाङनल की लंबा भी बराबर निकल के आती है तो चक कर ले ते यह को वोगों से हम लेज़ास ए सी और बी डी चेक करना पड़ेगा AC और BD, तो पहले AC चेक करते हैं, कहां करूँ मैं चेक, तो सब तो बराबर आएगा यह दो पता ना, सारी साइट तो बराबर आगे, AC और BD भी चेक कर लें, दो निकाट, AC और BD, तो AC चेक करो, कितना आ गया, रूट में 9-3 का Hfall स्कुर, प्लस में 4-4 का Hfall स्कूर, तो 6 गाश考 च कर शिक्स का 36, 6 अगया, दोछर BD, रूट में 6-6 का Huldade स्कूर, फ्लस 1-7 का H anthrop वें, तो 0 हो गया, अगे ins 36, तो तो सारी साइट बराबर हैं, सारी साइट भी बराबर हैं, साइट के साथ-साथ, डायंगनल भी बराबर है ठीक है सारी साइट बराबर है और डाइगनल भी बराबर है इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास हम वो सकते हैं येस चंपा बिल्कूल साहिए इट इस आ स्क्वेर इट इजे अर्स्क्वेर यह आपका एक स्क्वेर देखो इसमें जो है आपका second exercise तक आ है तो यह आप खुद से भी अराम से लिप्टा सकते हो ठीक है है चंबा वस राइट नेक्स find the point on x-axis which is equidistance from this ठीक है x-axis के उपर x-axis के उपर एक point find out करना है जो की 2,5 और माइनस 2,9 से equidistance पर हो आप कोई point मालो यह a b है और यह c point है कोई point अगर x-axis के उपर है तो इसको left करना होगा तो x,0 करूँगा y तो 0 हो जाएगा वाँपर एक्विडिस्टेंस है मतला a c जो है आपका वो b c के बराबर स्कोर लगा दो रूट खतम हो गया तो करो डिस्टेंस पर मुला तो x-2 का whole square प्लस में 0-5 का whole square बराबर में minus minus plus x plus में 2 का whole square तेक है और प्लस में 0-9 का whole square तो a का square प्लस b का square मैंनस में 2ab प्लस में 25 एक्वल तो a का square प्लस b का square प्लस में 2ab प्लस में 81 निकल के आगया इससे खतम हो गया तो माइनस का 4x माइनस का 4x is equal to 81-25 तो माइनस का 8x एक्वल तो माइनस का 56 तो x इतना आ गया प्लस का 56 आ गया x आ गया माइनस 7 तो point क्या होगा माइनस का 7,0 तो माइनस 7,0 जो है वो point होगा माइनस 7,0 जो है वो point होगा ठीक है बस यह और कर रहे है चैप्टर 14 इसके कर देंगे find the values of y for with the distance with p and q एक पॉइंट पी दे रहा है 2,2 को माइनस का 3 और एक पॉइंट क्यू दे रहा में 10,y अब इसके विचे का distance p q,p q जो है आपका 10 दे रहा है square कर दो 100 हो जाएगा distance लगाओ तो 10 माइनस में 2 का whole square और plus में y plus में 3 का whole square equal to 100 निकल के आगए साब में solve करते रहे है न प्लीज तो 2864 plus में y plus में 3 का whole square यह आगए आपका 100 के बराबर ठीक है तो आगए y plus में 3 का whole square equal to 36 निकल के आगए तो y plus में 3 कितना आगए प्लस में 6 निकल के आगए तो एक बार y plus में 3 प्लस का 6 के बराबर और एक बार y plus में 3 जो है माइनस 6 के बराबर ठीक है तो यहाँ पर y कितना आगए 6 में 3 और यहाँ से y जो आपका 3 निकल के आगया और यहाँ पर चेक करें y आगए minus 6, minus 3 Naioekे दो 9 और 3 आमेज रीज है आपके आंसर निदे अड़िए के स्थिक का थो वेल्व ओर पs नहीं दिख्षिट ठीक है वेटर फेंग्यू that है हो जाएगा पर हुआ खराए हुआ सारा पानी भी खतम गाल है कि तीन वोतल को फानी लाए है थैंक्यू कृतिका थैंक्यू सोमच चलो next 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 5 5 5 5 क्या कहता है यह न 7.1 में सारे कोशन इंपोइंट है ठीक है यह लास्के मेरे कहाल दे 7 8 9 10 11 12 वो सारे पॉइंट है वोई वाला कोशन नहीं है if q is equidistance from the point p and r ठीक है तो ठीक है एक q point है 0,1 ठीक है और दो point है उससे equidistance पर है एक p दे रखा है 5,3 और एक r दे रखा है हमें x,6 ठीक है equidistance मतलब p q जो है square equal to आपका q r का square के बराबर यह मैंने कादा बराबर कर दे न तो लगाव डिस्टेंस वामला 5 minus 0 का whole square plus minus 3 minus 1 का whole square बराबर आदे आपका x minus 0 के whole square के और प्लस में 6 minus 1 का whole square 25 प्लस में 4.16 equal to x square प्लस में 25 यह खटाम हो गया तो x square कितना आगया 16 और हम बोल सकते हैं x कितना आगया x आगया plus minus का 4 तो x की जो value है वो plus minus का 4 निकल के आगई अब यहां पर बोल गए qr निकालना है तो तुम qr प्यार वहर अपना निकालते हैं और फिर बाद में प्यार भी निकालना है next find a relation between x and y such that the point this is equidistance from this तो हमार पास point दिरका 3,6 और एक और point है minus 3,4 तो इससे equidistance है x,y तो मालों यह a है यह b है और c है हम पता है a c जो है वो b c के बराबर है square कर दो root खतम हो गया तो x minus 3 का whole square plus y minus 6 का whole square is equal to x plus 3 का whole square plus y minus 4 का whole square प्लस में निकल के आगया ठीक है बराबर में a का square plus में b का square plus में 2 a b और प्लस में 6 x आ गया ठीक है फिर minus में 8 y और फिर minus का plus में 12 y निकल के आ गया ठीक है और फिर plus का 16 ठीक है और फिर minus का 36 एक्वल जीरो तो 12 x minus का plus का 4y minus 20 equal to 0 4 कर लो तो 3 x plus में y minus 5 equal to 0 हो गया तो y आजए आपका 5 minus 3 x तो x और y की तो दिशन आ गया y कितना आ गया y आ गया 5 minus 3 x ठीक है ठीक है अरे क्या बाद चल रही है है हाँ एक सो अच्से बच्ची शूरू से जूड़े है साबाश चलो नेक्स्ट एक्जामपल अभी आ गया आएगा इसको रहन देते हैं सेम वह ही है पी के वह निकालने ठीक है बाप रहे है चलो यह in what ratio does the point divide the line segment this and this करे लिए ठीक है क्या करना है जब इतना करे लिए तो अब क्या भागना ठीक है in what ratio does the point divide the line segment this and this तो हमार पास का एक point A दे रहा है minus 6,10 और एक point देरे का B P का मानस का एट इसको एक point मानलोग P की डिवाइड कर रहा है minus 4,6 point है तो K ratio 1 में डिवाइड कर रहा है मानलोग ठीक है formula क्या होता है x is equal to m2 x1 plus में m1 x2 upon पे m1 plus m2 यह होता है x minus का 4 बरावर में m2 कितना है cross कर रहा हूं 1 into minus का 6 plus में k multiply by 3 upon by k plus 1 minus का 4 multiply k plus 1 is equal to minus का 6 plus में 3k तो minus का 4k minus 4 equal to minus का 6 plus में 3k तो अल्योड और पल्योड तो minus का 4 plus में 6 equal to 3k plus में 4k तो 2 is equal to 7k आ गया और k आ गया 2 upon 7 और k होता है m1 upon m2 तो आपका आ गया 2 ratio 7 तो 2 ratio 7 में जो है यह डिवाइड कर रहा है किसमें 2 ratio 7 पे डिवाइड कर रहा है किसमें 2 ratio 7 तो 2 ratio 7 पे डिवाइड कर रहा है ठीक है यह बहुत बढ़िया rdx का आंसर आ गया है ठीक है अरे पढ़ लो यार तुम सब रात कू जगे वो भैस करने के लिए नहीं इस पॉइंट इस दिस दिस आर्द वर्टेक्स अ पैललो ग्राम तुम्हार पस क्या पैललो ग्राम है ठीक है तो a दिर्ख है 6,1 b दिर्ख है 8,2 c दिर्ख है 9,4 और d दिर्ख है p,3 कर अब पीकल निकालो दान सुनना अब फोजिट, एक्स एक्स वाले सेम होते हैं मतलब इसका एक्स इसका एक्स जोड़ोंगे इसका एक्स एक्स के बरावर 9 और 6 कितने होते है 15 एक्स एक्स दोनों को जोड़के दोनों का बरावर होता है ठीक है हाँ छह माग्स का एगा येस बहुत इंपॉर्टेंट चेप्टर ये नेक्स भाई लास्ट एक्ससाइजे 7.2 देखो दो लड़की है एक का नाम है निहारिका एक का नाम है प्रीथ दो लड़की है एक हमाँ पार निहारिका है निहारिका ठीक है और एक प्रीथ है दो लड़की है जंड़ा लेकर भाद रहे हैं घाटन सुनना पर सब्सक्रेटम एक नियारी का आप 1 upon 4th of AD 100 हो गया आपका 25 Y आपका 25 आ गया और 2 लाइन भाग रही है एक्स आपका 2 आ गया तो कोडिने क्या बन गया निहारी का के तो निहारी कोडिने क्या बन गया है 2,25 सेम ऐसे ही सेम ऐसे ही प्रीट जो है वो 1 upon 5th distance बाग चुकिए AD का और 8th line पर दोड़ रही है इसका मतलब वाई जो है कितना हो गया 1 upon 5th distance बाग चुकिए AD का स्वाव हो गया आपका 20 आ गया और आपका 8th line ने भाग रही है तो प्रीट के कोडिने आ गया 8,20 चुकिए के लिए आता है हाँ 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 लॉंग स्ट्रीम सबसे बड़ी स्ट्रीम होगे क्या हमारी है अब क्या बोला गया है कह रहा है कि what is the distance between both the flag अब दोनों के हाथ में जंड है तो दोनों के डिस्टंस क्या होगा तो निका दो NP तो 8 माइनस में 2 का whole square और प्ल में जो की आगे अपने पास अ आट में दो के 6e का 136 22 में Congrats 60 Ming root 61 root 61 is the right answer root 61 is the right answer next क्या बोला इसने next बोलता है next बोलता है कि एक लड़की और आगे रश्मी मैं भी जंडा लेके भागूगी मैं भागूगी मैं भागूगी उसको बीच में आना तो क्या कहा पुट करना पड़ेगा कोडिनेंट्स और रश्मी के कॉडिनेट की भाग करें तो क्या होगा प्लैश्मी प्लैश्मya प्लैश्मya 25,25 में 20.2, ठीक है, 5,22.5, फिफ्ट लाइन पे, ठीक है, चलो, next find the ratio in which the line अभी कियाता ratio allocation ये खुछ से कर सकते हो next 3 पर आजा find the ratio which the line segment joining this and this it divided by x axis तो एक point A आपने पास है ये important है 1,5 और एक point B दे रखा है वो दे रखा में कितना minus 4,5 दे रखा है अब इसके बीच में x axis को divide कर रहा है 1 x axis तो मालनो point जो है वो x में है तो x,0 होगा और ratio मालनो k ratio 1 इस तरीके से y क्या होगा y हो गया हमार पास m2 y1 plus में m1 y2 upon पे m1 plus m2 y0 है m2 y1 m2 y1 तो 1 x 5,m1 y2,1 x 5 upon k plus 1 0 होगया तो यहाँ पर आजाओ, minus का 5 k काईस में प्लस 5 k 0 के बराबर हो गया, 5 k equal to 5 हो गया और k जो आपका 1 निकल के आगया, 1 का मतलो के है, 1 ratio 1 निकल के आगया, midpoint था मतलो यह, यह midpoint था, हमें x भी निकालना है, x भी निकालना है, x भी निकालना है, x क्या आगा, x आगया, में पास, midpoint है तो x1 प्लस में x2 आगया, तो 1, क्या निकालना मैं, minus 3 upon 2, minus का 3 upon 2 निकल के आगया, चेक करो, minus का 3 upon 2 आया, का यह, हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिलकुल आदस, बिलकुल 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 बिलकुल, ठीक है, next, if this are the vertex of a parallelogram in order, x और y क्या होगा, तो असान कोशन है अभी कर रहा था, तो 1,2 मालो से, ठीक है, यह 4,5 हो गया, ठीक है, यह x,6 हो गया, और यह हो गया 3,5, तो अभी तुम्हें बताता है, मैंने क्या बताता है, कि opposite sum बराबर होता है, मतलब 1 प्लस में x, बराबर होगा 3 प्लस में 4, ठीक है, तो x आ गया, 7 मैंने 7, x आपका 6 निकल के आ गया, और 8 मैंने 5 इकल 3, और y आपका 3 निकल के आ गया, तो x 6 है, और y 3 है, x 6 है, और y आपका 3 निकल के आ गया, ठीक है, ने 14 हम नहीं करेंगा, ठीक है, दिक्षित, 7 तक ठीक है, 14 हम नहीं करेंगा, बहुत जादा हो जाएगा, यह ओलिडी 4 बच चुके है, ठीक है? चलो, next Find the coordinate of point A, where A B is the diameter of circle A B जो है, circle का diameter है A B Center दे रहा में 2, minus का 3 और B दे रहा 1, 4 A निकालना है, A को मैंने A, B मालना है तो 2 कैसे आगया, A प्लस में 1 अपॉन 2 करके तो 4 इक्वल टू A प्लस 1 तो 4 मैंनस 1 इक्वल टू A, और A कितना आगया, 3 निकल के आगया दूसरा B प्लस 4 अपॉन पे 2, जो है, आपका minus 6 3 करा निकल के आगया, तो B प्लस 4 कितना आगया, minus का 6 आगया और B प्लस 4, B इक्वल टू कितना आगया, minus 6, minus 4 तो B जो है, आपका minus का 10 निकल के आगया तो A आपका 3 है, और B आपका minus का 10 तो 3 कॉमा minus का 10 जो है, आपका निकल के आगया, ठेक है तैंक यू सो मच, अनुश्का, तैंक यू सो मच, 14B, 14B करना है, इत्ता डेडिकेशन, चलो बढ़े, ठेक है, A, B, R, this and this, ठेक है, ध्यान सुनना, A दे रखा है, माइनस का 2 कॉमा, माइनस का 2, ठेक है, और B दे रखा है, जिसको नीद आ रही हो, सो हो सकता है, यह नहीं कि सरम आपके साथी बत्ति बुजा के सोएंगे, अपनी ऐसा नहीं है, ठीक है, अब सुनो जान से, A, P, A, B को नीचे लिया हो, 3, 7 हो गया, तो, A, P, 3 है, A, B, 7 है, तो, 3 रिश्य फूर आ गया, हमें, P के कोड़नेट निकालने है, निकाल लो, खत्म, आसान सा, एक चितना आ गया, M2, X1 प्लस में, M1, X2 प्लस में, M1, X2 प्लस में, M1 बस M2, तो, M2, X1 प्लस में, M1, X2 प्लस में, M1, X2 प्लस में, M1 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 प्लस में आपके हैं हैं उके वाही कितना गता हो M2y1 M2y1 4 in to minus 2 M1y2 7 आगे तो कितना आगे माइनस का 8 माइनस में 12 पॉँण पे 7 minus 20 upon 7 is the right answer तो minus का 2 upon 7 और minus का 20 upon 7 यह आपका point निकल के आ गया यह आपका point निकल के आ गया ठीक है ठीक है एक और बज़ गया था सर्फ 5 बज़े बैठ गया था अच्छा चलो चले आगे चले नहीं नहीं बीटा रहन दो तो रेक्षो एक टीक स्वीटा नहीं बीटा नहीं नहीं इतनी महाज से माप वाफ हमारे कमा रहे ना ऐसे नहीं ठीक है बस तुम लोग हो बई है सुबह आठ वह याला करसर नहीं होगा चलो कि लास्ट कोशन है फाइंद सेंटर ओफ सर्कल पासीं तोर पॉइंट दिद दिद दिस अब यारे तो ऑप्शनल करें नहीं तो इंटर कई कोशन मैं लोगा जब मैं पर अबी इस से नहीं किरम कोशन अपना ड breadth गपशन चैप्टरवेशन भी खतम 14gn14 तो मुष्किल लग ओर चार बच गये तुम्हेस हुए उठना भी है काम कर तो PDF दे देता हूं kपीडिएफ दे देता हूं 14 तुम लोगा खुष्से कर लेना प्रफ दे देता हूँ फॉर्टीन तुम लोगो से कर लिए र्यूंस तो यहां पर हम लोगो ने जुए है अब नहीं कर रहे है तो यहां पर हम लोग ने पूरा सब्सक्राइब कर लिए तो थैंक यू सो मच क्लाश आठ वैसे नहीं साथ से स्टार्ट हुआ था और तक्रिवन एप्रोक्स नो घंटे का सेशन रहे और हमारे पास जो जितने बच्छे स्टार्टिंग से ऑसम भाई इतना नहीं हो सकता ठीक है आप कमाल हो यह जो मेहनत है वो क्लास एंड होने के बाद सारे बच्छे कमेंड जरूर कर देना कि शेशन कहीं टाइक बिएंग्स not a can यहाई मैं टो सारे बच्छे कमेंड जरूर करेंगे और जो सेशन नहीं होगा सुबए वह पोस्पोर्ण कर दूमा वह बारा ही ए एक количеर से स्टार्ट करेंगे दोपैर में क्योंकि नीन भी आपको लोगो नीन लेना बहुत जरूरी है तो थैंक यू सो मच एक चैप्टर है बस आपका चैप्टर फॉर्टीन यह आप कर लेना और यह भी हो जाता बस यह जो है आपका एक तो आज मेरा फास्ट है रेकाद अशी का औ और उपड़ से सेशन आपको दो गॉंटे लेट हुआ था फिर भी सेशन हो गया बहुत अच्छे से तो थैंक यू सो मच आप सभी की वैसे हुआ है कमेंट दरू करके जाना थैंक यू सो मच मिलते है कल अच्छे से सोजाई अभी अराम से ठीक है और कल जो है इसकी प्रैक् आजने थैंक यू सो मच वाचिक हरे करिष्णा हरे करिष्णा